चलिए आज एक विषय पर चर्चा करते हैं। आप कई तमाम सब्जेक्ट पढ़ते रहते हैं, कई टॉपिक्स पढ़ते रहते हैं, और आज अभी यूरोप में फार्मर्स का जब प्रोटेस्ट चल रहा था तब, और अभी भारत में जब किसानों का आंदोलन है तब, ये चर्चाएँ अक्सर उजागर होती रहती हैं कि सरकार वैसे तो दावा करती है कि हम समाजवादी विचार से चलते हैं, हम समाजवादी हैं, हम सबका साथ चाहते हैं, सबका विकास चाहते हैं, फिर ऐसा क्यों होता है कि सरकारें पूंजीवाद का ही समर्थन करती हैं? तो ये डिस्कशंस हमेशा बनी रहती हैं, समाजवाद जैसे कि सोशलिज्म, पूंजीवाद जैसे कि कैपिटलिज्म। इसमें ये चर्चा समझनी जरूरी है कि सोशलिज्म और अब कैपिटलिज्म नहीं, उसको छोड़िए, सोशलिज्म कैसे है उसमें कैपिटलिज्म कवर होगा। एक विचार ये चलता रहता है कि क्या वर्ल्ड लेवल पर हमें कैपिटलिस्ट सिस्टम ऑफ पॉलिटिक्स चाहिए या सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट सिस्टम ऑफ पॉलिटिक्स चाहिए। ये डिबेट हमेशा चलती रहती है। सारी बातें जब मैं आगे आगे एग्जाम्पल्स दे करके समझाऊंगा, जैसे नवजोत सिंह सिद्धू का पंजाब के चुनावों के समय में ये कहना कि कोई भी पार्टी जो सही मायने में पंजाब का फ़ायदा कराना चाहती है तो उसे सैंड माफिया ख़त्म करके, कॉरपोरेशंस बना करके, सैंड कॉरपोरेशंस के वाया मार्केट में उतारनी चाहिए। कॉरपोरेशन शब्द से उनका क्या मतलब था, आपको सोशलिज्म और कम्युनिज्म का जब डिफरेंस समझाऊंगा तो आपको समझ आएगा। जब ये कहा जाता है कि किसानों की समस्याओं का सही हल कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बना करके ही निकलेगा, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बना करके हल कैसे निकलेगा, वो क्या कहना चाहते हैं, जब अभी सोशलिज्म और कम्युनिज्म समझाऊंगा तो आपको ये समझ में आएगा। जब जगह जगह पर आप ये पोस्टर देखते हैं कि लोगों को फ्री दे करके, फ्री दे करके, फ्री दे करके आप उन्हें ये आदत डाल देंगे कि वो अनस्किल्ड हो जाएंगे और वो एक फ्री चीज़ों के ट्रैप में आ जाएंगे, जैसा कि सोशलिस्ट सोसाइटीज़ ने किया था एक समय में, इनोवेशंस को ख़त्म कर दिया था, हम भी वैसा ही करने जा रहे हैं। तो आपको समझ आएगा कि इस तर्क के पीछे कोई सच्चाई है भी कि नहीं। फ्री शब्द से मतलब क्या, सोशलिज्म और कम्युनिज्म में अगर कुछ फ्री है तो वो क्या है और उस फ्री की कीमत क्या है। मैं सोशलिज्म और कम्युनिज्म एकदम एकेडमिकली बट एकदम सरल ढंग से आपको एक्सप्लेन करूंगा। शर्त सिर्फ इतनी होगी कि आप में सीखने की ललक कितनी है। दिमाग खोल करके सीखिएगा, सब समझ में आएगा। चलिए, तो socialism versus communalism, sorry communism, ना ये कम्युनलिज्म है, रट ले, ये कम्युनलिज्म नहीं है, यानी कि हम यहाँ पर सांप्रदायिकता की बात नहीं कर रहे हैं, ना कैपिटलिज्म की बात हो रही है जो कि पूंजीवाद है, ये कम्युनिज्म है। तो सोशलिज्म की हिंदी समाजवाद, कम्युनिज्म की हिंदी साम्यवाद। तो ये हिंदी में समाजवाद, और ये साम्यवाद, ये समाजवाद और साम्यवाद कैसे एक दूसरे से जुड़े हैं और कैसे एक दूसरे से अलग हैं, मैं दोनों समझा दूँगा, आप समझिए। सबसे पहली चीज कि ये क्या है, ये क्या है? ये दोनों ही एक फिलॉसफी है, ये दोनों ही एक आइडियोलॉजी है, एक विचारधारा है, एक दर्शन है, ये एक आइडियोलॉजी है, एक फिलॉसफी है। किस दिशा में काम करने के लिए? इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी, इस विचारधारा से चलती है फिर। तो ये इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में एक फिलॉसफी और आइडियोलॉजी है, ये पॉलिटी के कॉन्टेक्स्ट में एक फिलॉसफी है या आइडियोलॉजी है, ये सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में एक फिलॉसफी या आइडियोलॉजी है। फिलॉसफी और आइडियोलॉजी से बहुत फ़र्क पड़ता है मेरे बच्चे, समझना चाहते हो कैसे? आ जाओ। सोसाइटी को यहाँ पर उसके छोटे यूनिट में कन्वर्ट कर देते हैं, फैमिली। सोसाइटी का छोटा यूनिट होता है फैमिली, उसमें बदल देते हैं। पहला स्विच ऑफ कर दो बेटा, स्विच नंबर वन। हाँ, अब हम आइडियोलॉजी और फिलॉसफी का क्या अंतर पढ़ते हैं देखते हैं। देखिए, एक पेरेंट्स हैं, पेरेंट नंबर वन, उनका मानना है कि जो उनके बच्चे हैं, उनके जो चिल्ड्रंस हैं, उनके साथ फ्रेंडली नहीं रहना है, उनके साथ बहुत ही सख्त बिहेवियर अपनाना है, उनको थोड़ा सख्ती में रखना है, उनको सख्ती में रहना है, यानी कि उनके साथ स्ट्रिक्ट रहना है बहुत। ये उन पेरेंट्स की आइडियोलॉजी है, उनकी विचारधारा है। बच्चों पे वैसा ही परिव-, यानी कि बच्चों पे या उस परिवार पे, फैमिली नंबर वन पे वैसा ही इम्पैक्ट आएगा। लेकिन पेरेंट नंबर टू का मानना यह है कि बच्चे बड़े हो रहे हैं, उनकी बातों को जानना, सुनना, समझना जरूरी है, घर में संवाद करना जरूरी है, घर में बात करनी जरूरी है, घर में डिस्कशंस हों, डेलिबरेशंस हों, ये ज़रूरी है। कुछ मर्यादाएँ पालन करेंगे जिसकी उल्लंघना कोई ना करे, पर उसके बाद मैक्सिमम स्पेस देना जरूरी है सबको कि सब अपनी बात रख सकें। तो इस घर में बातें सर्वसम्मति से फैसले लेकर के होती हैं, सही गलत पर चर्चा होती है। यहाँ पर ये फैमिली पेरेंट्स टू के द्वारा फॉलो की जाने वाली इस आइडियोलॉजी और फिलॉसफी से चल रही है, तो ये फैमिली अलग होगी। फैमिली वन, फैमिली टू दोनों डिफरेंट हैं। जानते हो क्यों? क्योंकि उन दोनों फैमिलीज में जो लीडिंग पोजीशन पर थे, यानी कि पेरेंट्स, उनकी विचारधारा अलग थी। विचारधाराएँ ऐसे समाज को बदलती हैं और अलग-अलग विचारधाराओं पर खड़े समाज भी अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग नतीजे निकलते हैं। ओके, That is the power of the विचारधारा। दो फैमिलीज़ के रिजल्ट्स अलग क्यों हुए? क्योंकि दोनों परिवारों की विचारधाराएँ अलग थी। इसी तरह से कोई भी एक कंट्री है, कोई भी एक नेशन है, उसकी इकोनॉमी, पॉलिटी, सोसाइटी उस नेशन के द्वारा या उस सोसाइटी के द्वारा जो फिलॉसफी अपनाई गई है, जो आइडियोलॉजी अपनाई गई है, उस पर बेस्ड होती है। पॉलिटी बेस्ड होगी उसी फिलॉसफी आइडियोलॉजी पे, इकोनॉमी उसी पर बेस्ड होगी, सोसाइटी उसी पर बेस्ड होगी। इसलिए एक कंट्री, एक नेशन, नेशन नंबर वन के नेशन नंबर टू से आउटकम्स अलग हो सकते हैं। दोनों की राजनीति अलग होगी, दोनों की अर्थव्यवस्था का तरीका अलग होगा, दोनों का समाज का प्रबंधन अलग होगा, क्योंकि दोनों अलग विचारधाराओं पर खड़े हैं। ऐसे विचारधाराएँ रोल प्ले करती हैं। तो ऐसे में नाइनटीन्थ सेंचुरी के दौरान, in the middle of the nineteen century, आप इसको कुछ इस तरह से लीजिए, 1840, 50, 60, 70, 80, ये वाला दौर है ये। तो नाइनटीन सेंचुरी का मिडल ही हुआ ये। इस समय के दौरान जर्मन के कुछ फिलोसोफर्स प्रोमिनेंस में आए। उन फिलोसोफर में से एक फिलोसोफर हैं कार्ल मार्क्स, एक फिलोसोफर हैं कार्ल मार्क्स और एक फिलोसोफर हैं फ्रेडरिक एंजल। दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कार्ल मार्क्स, इन दोनों ने आपस में मिलकर ही कई फिलोसफीज दी, कई आइडियाज़ दिए। मार्क्स और एंजल इकट्ठे ही जाने जाते हैं। ओके, उन आइडियाज़ में से एक आइडिया बहुत प्रोमिनेंट था जो इन दोनों ने दिया। वो आइडिया क्या था? 1848 में इन्होंने एक चीज़ पब्लिश करी जिसका नाम था communist manifesto, the communist manifesto. एक मैनिफेस्टो लॉन्च किया जो कि कम्युनिस्ट विचारधारा पर खड़ा मैनिफेस्टो था। ओके, ये 1848 के समय की घटना है। इन दोनों ने ऐसा किया। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो क्या था, उसमें क्या होना चाहिए था और आज की डेट में क्या है, वो हम समझाएँगे। पहले ये दो व्यक्तियों के बारे में हमने जान लिया। ओके, कार्ल मार्क्स जो भी कहते रहे, जो भी करते रहे, आज उस विचारधारा को हम मार्क्सिज्म भी कहते हैं क्योंकि मार्क्स ने दिया है। उसे फॉलो करने वाले को हम मार्क्सिस्ट भी कहते हैं। तो वो मार्क्सिज्म को हिंदी में मार्क्सवाद कहा जाता है और मार्क्सिस्ट मार्क्सवादी हैं। तो मार्क्सवाद, मार्क्सवादी, मार्क्सिज्म या मार्क्सिस्ट, इस तरह की बातें आती रहती हैं। क्या दिया था इन्होंने इस कम्युनिज्म के रूप में जब इन्होंने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो दिया था? उसके लिए कुछ समझना ज़रूरी है। वो क्या?
देखो एटीन्थ से नाइनटीन्थ सेंचुरी का यूरोप कुछ अलग यूरोप था उसके पहले वाले टाइम से। हम यहाँ पर अब एटीन्थ से नाइनटीन्थ सेंचुरी यूरोप की बात कर रहे हैं, यानी कि सीधे मायने में अगर मैं डेट्स लिखूं 1740 से 1861 की बात कर रहे हो आप। क्यों बात की मैंने सिर्फ इसी समय की? ये समय जुड़ा है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से। और मैंने क्यों की इस औद्योगिक क्रांति की बात, इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की? इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने बहुत हेवीली यूरोपियन इकोनॉमी, पॉलिटी और सोसाइटी को बदल दिया था। European economy, European polity, European society में बहुत रेडिकल चेंजेस आए थे due to this industrial revolution. Due to this industrial revolution. उन रेडिकल चेंजेस में एक जो चेंज आया था वो चेंज क्या था, एक मेजर चेंज क्या था? वो चेंज ये था कि ये जो फैक्ट्रीज थी या ये जो इंडस्ट्रीज थी, इन फैक्ट्रीज या इंडस्ट्रीज में दो स्टेक होल्डर हुआ करते थे, जो दो लोग इससे जुड़े होते थे। पहला वो व्यक्ति जो कैपिटल को कंट्रोल करता था, जिसने कैपिटल को कंट्रोल किया या जो कैपिटल को ओन करता था, पूंजी का स्वामी है जो, दैट इज द कैपिटलिस्ट, या आज की डेट में आप इसे कह सकते हैं entrepreneur, that is the entrepreneur. Okay, the promoter, मालिक या एम्प्लॉयर, एंटरप्रेन्योर या कुछ भी कहिए, one and the same thing हो जाएगी इस डिस्कशन के लिए। मतलब पहला तो व्यक्ति वो होता था जो पूंजी का स्वामी होता था, कैपिटल को ओन करता था, इंडस्ट्री में ये तो होते ही हैं। और दूसरे वो होते थे जो लेबर को ओन करते थे, जिनके पास लेबर होती थी। सो लेबर के स्वामी, वो अपनी लेबर दे रहे हैं, वो उसके स्वामी हैं, तो ये लेबर क्लास हो जाती थी, द वर्कर्स। तो हमारे पास दो तरह के सेगमेंट क्रिएट हो जाते थे एक इंडस्ट्री के अंदर, एक द कैपिटलिस्ट, एक the workers. With the passage of time हमने ये नोटिस किया कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से यूरोपियन इकोनॉमी में ऐसा बदलाव आया है कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं उसके जो दो स्टेक होल्डर हैं, उन स्टेक होल्डर्स में एक बदलाव आना शुरू हुआ। वो क्या? जो कैपिटलिस्ट है यानी कि जो प्रमोटर है, जो मालिक है, वो एनर्मस वेल्थ इनर्मस वेल्थ एक्रू करते जा रहा है या एक्युमुलेट करते जा रहा है। इनर्मस वेल्थ एक्यूमुलेशन हो रहा है, यानी कि वो पूंजी में बहुत बड़ा बनता जा रहा है, वो इनर्मसली वो अल्ट्रा रिच होता जा रहा है। लेकिन ये वो किसी की कीमत पे कर रहा है। ये रिचनेस, ये वेल्थ जो उसने एक्युमुलेट की है, ये डिस्ट्रीब्यूट होनी थी किसी के साथ, तो उसने किसी का स्टेटस बदल दिया। वो क्या, यहाँ पर जब मैंने कहा कि कैपिटलिस्ट कैपिटल को ओन कर रहा है और लेबर अपनी लेबर को ओन कर रहा है, यानी कि वर्कर, एक्चुअली में होने ये लगा कि वर्कर अपनी लेबर को ओन करना बंद कर गया, क्योंकि वर्कर की लेबर को ओन करने लगा ये कैपिटलिस्ट, उसकी लेबर को ये कैपिटलिस्ट ओन करने लगा, ये उसकी लेबर का भी स्वामी हो गया, और बदले में ये उसे उसके द्वारा लगाए गए जितने भी आवर्स होते थे, जितने भी घंटे उसने काम पर लगाए, जो उसने अपनी जो फिजिकल लेबर दी, उस लेबर के बदले में उसे बहुत ही डिग्रेडेड वेजेस पे करते थे। मतलब ये उस व्यक्ति को उसकी स्किल्स की जो कीमत होनी चाहिए, क्योंकि जब आप किसी चीज़ की लेबर करते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ एक श्रम नहीं करते, आप कौशल से भरा हुआ श्रम करते हैं। आप जब अपनी लेबर ऑफर कर रहे हैं बीइंग अ वर्कर, तो आपने सिर्फ और सिर्फ अपनी फिजिकल लेबर नहीं ऑफर की, आपने अपने स्किल्स भी ऑफर किए। लेकिन हुआ ये, होने ये लगा कि वर्कर को मात्र उसकी फिजिकल लेबर के लिए वेजेस दिए जाने लगे, जो कि खुद बहुत ही डिग्रेडेड वेजेस होते थे, जो बहुत ही पथेटिक स्टेट में वर्कर को सर्वाइव करा सकते थे, that's all. लेकिन उसकी जो ओवरऑल वैल्यू ऑफ लेबर बनती थी, जिसमें स्किल्स इंक्लूडेड थे, उसको उसके इस अधिकार से वंचित किया जाने लगा, ऐसा जैसे कि उसे किसी ने खरीद लिया है, जैसे उसकी लेबर का स्वामी भी कोई और बन गया है, और उसी से कमाया जाने वाला वो पैसा किसी के पास इकट्ठा होने लगा, और वो है the capitalist. तो ये होने लगे the ultra poor, the ultra poor. तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने यूरोप में अर्थव्यवस्था और समाज में एक ऐसा परिवर्तन लाया कि हमें यहाँ पर क्लियर कट दो क्लासेस दिखनी शुरू हुई। First the capitalist class, the capitalist class and the second the working class, the working class. तो क्लास एग्जिस्टेंस में है, एक कैपिटलिस्ट क्लास है, एक वर्किंग क्लास है। कैपिटलिस्ट क्लास जो कि अल्ट्रा रिच है और सारे के सारे प्रिविलेजेस इसी के पास हैं। All the privileges, all the economic, political, social privileges इसी के पास हैं। लेकिन वर्किंग क्लास जो कि अल्ट्रा पुअर है और वो हर तरह की डिप्रीवेशन, हर चीज से वंचित है, नो प्रिविलेजेस बट डिप्राइव्ड। इसकी वजह से ये अल्ट्रा रिच और अल्ट्रा पुअर की ये जो दो क्लासेस क्रिएट हुई, this capitalist and working class, जो कि एक प्रिविलेजेस एक डिप्राइव्ड है, समाज इस तरह से बनना शुरू हुआ। और ये जो प्रिविलेज्ड हैं, ये जो अल्ट्रा रिच है, ये जो कैपिटलिस्ट हैं, जिन्हें कि आप मर्चेंट, जिन्हें कि आप ट्रेडर, जिन्हें कि आप सिंपली बिजनेसमैन कह के पुकार सकते हैं, ये सभी बिजनेसमैन, ये बिजनेस, ये मर्चेंट, ये ट्रेडर, ये बिजनेसमैन, ये सारी कैपिटलिस्ट क्लास को कलेक्टिवली एक शब्द से डिनोट किया जाने लगा और वो शब्द था bourgeois. That is B O U R G O I S I E, that bourgeois. और ये जो वर्किंग क्लास है, the worker, जो कि अल्ट्रा पुअर कर दिए गए हैं, जो डिप्राइव्ड हैं, जिसमें आप mainly agricultural labourer, agricultural labourer और इंडस्ट्रियल वर्कर, इंडस्ट्रियल वर्कर, ये दोनों इकट्ठे करते हैं, ये मिलके कहलाने लगे the प्रोलेटेरिएट्स। The proletariats. दो क्लासेस एग्जिस्टेंस में आई, बर्जुआज एंड प्रोलेटेरिएट्स। समाज इन दो वर्गों में बट गया, दो भागों में बट गया। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने ऐसे माहौल पैदा कर दिया। कुछ ऐसा था यूरोप का 1800, 1810, 20, 30, 40, 60, 70, 1880, 1890, 1900 का ये पूरा समाज। ओके, कैसी परिस्थितियाँ हो गई होंगी प्रोलेटेरिएट्स के लिए? 365 डेज वर्क था, कोई लीव नहीं थी। 365 days work, no leaves, that was the condition. ये वर्क कंडीशन थी। सेकंड, 16 आवर्स तक पर डे वर्क कराया जाता था। 16 आवर्स पर डे वर्क हुआ करता था। और आमदनी कितनी थी? मियर सर्वाइवल वेजेस, सिर्फ एनिमल एग्जिस्टेंस लायक वेजेस दिया करते थे।
स्पेस को बचाने के लिए कैपिटलिस्ट कम जगह में बहुत ही टाइटली स्पेस्ड मशीनरी लगाते थे और उन मशीनरी के बीच में से निकल सकें छोटे शरीर वाले नाजुक नाजुक हाथों से काम करने वाले बच्चे, तो स्पेशली प्रेफर करते थे चाइल्ड लेबर। बेनिफिट, बेनिफिट ये कि हाफ पे पे भी काम करते थे ये। दूसरा बेनिफिट, ऑर्गेनाइज नहीं होते थे क्योंकि समझ कम होती थी तो संगठन नहीं बना पाते थे, यूनियंस नहीं बना पाते थे। ठीक इसी तरह से वुमेन, महिलाओं को भी काम पे लेकर के आओ तो व्यक्ति भी काम पे होगा, बच्चे भी काम पे होंगे, औरत भी काम पे होगी, सारा फैमिली यूनिट काम पे आ जाए। ये एक तरह की दासता ही थी। और वुमेन का भी बेनिफिट है, उसको भी हाफ पे देते थे। तो बच्चों से चाइल्ड लेबर कराई जाती थी बहुत ही एक्सप्लॉइटेटिव मैनर में। फैक्ट्रीज में मशीनों के किसी भी तरह के डेंजर को रिड्यूस करने के लिए खर्चा नहीं किया जाता था। बहुत ही हजार्डस कंडीशन में जॉब होती थी, बहुत ही हजार्डस कंडीशंस में। और शहरों में इतनी महँगी ज़मीन थी जहाँ पे फैक्ट्रियाँ लगा लगी होती थी, ऐसे में ये सारे लोग मजबूर होते थे स्लम्स में जीने के लिए। शहरों में तेज़ी से स्लम्स पैदा हुए। स्लम्स यानी कि पूरी तरह से अनहाइजीनिक कंडीशंस, आप उनमें जीने के लिए मजबूर हैं। किसी तरह की कोई व्यवस्था नहीं है। किस लिए? एजुकेशन के लिए, क्योंकि पढ़ेंगे लिखेंगे सवाल करेंगे, समय नहीं देना, ना ही रिसोर्सेज देने। एजुकेशन नहीं है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ नहीं है क्योंकि पैसा ही नहीं है तो हेल्थ कहाँ से सपोर्ट कर सकते हैं। किसी भी तरह का लेजर टाइम नहीं है, कल्चरल प्रैक्टिसेस ही नहीं हो पाएंगी, लोगों में सम्मान या डिग्निटी नहीं बचेगी तो अत्याचार के खिलाफ विरोध भी कहाँ से करेंगे। No education, no health, no leisure, no future security, no future security. और ये सब क्यों किया गया? ये सब इसलिए किया गया क्योंकि इसके पीछे एक विचारधारा है जिससे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चला। और वो विचारधारा क्या थी? इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की विचारधारा में एक कोर बात ये थी कि ऑल द टाइम प्रोडक्शन का स्केल बना रहे और बढ़ता रहे। सो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का जो मेन खेल था वो मास प्रोडक्शन था। That is the thing, the mass production. अब आप मास प्रोडक्शन कर रहे हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि वो कंज्यूम भी हो। इसके लिए ये ज़रूरी होता था कि दुनिया भर की मार्केट्स को कैप्चर किया जाए।
सो मार्केट्स कैप्चर करना है। एक समय तक इसके लिए तरीका अपनाया गया कि उन मुल्कों पे जाकर के सीधी बादशाहत अपनाओ, कॉलोनियलिज्म। आप उन्हें अपनी कॉलोनी बना लीजिए, फिर वो हमारी बताई शर्तें मानने के लिए मजबूर होंगे। हम जिस मैनर में वहाँ से लेबर लेकर के आएँगे वो आएगी, चाहे हम उन्हें कोई पैसा भी नहीं देंगे। हम उनके बाज़ारों में जिन कीमतों में अपना प्रोडक्ट बेचना चाहेंगे वो ख़रीदेंगे, क्योंकि हम उनके लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट और लोकल इंडस्ट्री कॉटेज इंडस्ट्रीज़ को ख़त्म कर चुके होंगे। हम वहाँ से जितने भी वहाँ के ट्रेडर हैं, लोकल सप्लायर हैं, उनको या तो अपने साथ जोड़ेंगे हमें हमारे इंटरेस्ट सर्व करने के लिए, या उन्हें उखाड़ देंगे, अपने लोग इस प्लांट करेंगे। तो पूरी तरह से एक मुल्क को अपनी कॉलोनी बना लेना, उसकी लेबर, उसके रिसोर्सेज और उसकी मार्केट अपनी कंट्री की इकोनॉमी के लिए यूटिलाइज करना, यूरोपियंस ने एक समय तक ये किया, कॉलोनियलिज्म। लेकिन जब समय बदल गया, ये चीज़ें नहीं रहनी, धीरे धीरे आपको हटना है, तो मार्केट कैप्चर कैसे किया जाए फिर उसका एक तरीका क्या रह सकता है? मार्केट कैप्चर करने का तरीका यह है कि आप अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी पर फोकस करिए, जिसके लिए ज़रूरी है कि आप लगातार इनोवेशंस करते रहें। Do some innovations, so innovate करिए, मतलब कि आपको अधिक खर्चा करना है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, आर एंड डी। इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप कम लागत से मास प्रोडक्शन करें, यानी कि आपको लगातार टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करते रहना है। इसके लिए ज़रूरी है कि आपका प्रोडक्ट ज़्यादा लोगों में बिके, इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप लगातार एडवर्टाइजमेंट्स पे खर्चा करते रहें। आपको ज़रूरी है कि आप सरकारों को लॉबी करें ताकि आपके प्रोडक्ट्स को अप्रूवल मिले, इसलिए आपको लॉबिंग का प्रोसेस अपनाते रहना, यानी कि न्यूज़पेपर्स और अदर ऑर्गेनाइजेशंस को मैनिपुलेट करते रहना है कि वो सरकारों पे दबाव इस तरह के बनाए रखें ताकि एग्रीमेंट्स ऐसे हों जो आपके हक में हों। तो इनोवेशंस में लगातार खर्चा करते रहना, टेक्नोलॉजी का विकास करना, एडवर्टीजमेंट्स पे खर्चा करना, लॉबिंग करना और अपने लेवल पर लगातार प्रोडक्शन को बेहतर बनाना, ये सारी चीज़ें भारी कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्रिएट करती हैं, पूंजी की। ये चीज़ें कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्रिएट करती हैं, द पूंजी। आपने दस हज़ार, आपने दस लाख रुपया खर्चा एक कार ली, वो एक्सपेंडिचर है। आपने दस लाख रुपए खर्च के कार लेकर के उस पर येलो प्लेट लगा के येलो स्टिकर लगाया, उसे टैक्सी बना दिया, वो पूंजी है। तो एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट में खर्चा हो, फ़र्क होता है। जो खर्चा है वो खर्चा कर दिया एक्सपेंडिचर, ये जो किराए पे गाड़ी लगा दी आपने वो दस लाख रुपया पूंजी है, क्योंकि पूंजी क्या होती है, वो पैसा जो पैसा बना के दे। हम पूंजी किसे कहते हैं? वो पैसा जो पैसा बना कर देता है, the capital, the capital. तो ऐसे में पूंजी की ज़रूरत बनी रहती थी इन लोगों को जो उद्योग लगा रहे हैं।
वो कैसे पूरी हो सकती है? उसका एक तरीका अपनाया गया, लागत को कम करो, मुनाफों को बढ़ाओ। ठीक है, सो कॉस्ट रिडक्शन की जाए एंड प्रॉफिट्स मैक्सिमाइज किए जाएं। तो profits maximisation and cost reduction, ये तरीका अपनाया गया। How will you reduce the cost? इसके लिए जो चीज़ें, जो भी फैक्टर्स रोल प्ले करते हैं प्रोडक्शन के लिए, उन फैक्टर्स को मैनिपुलेट किया जाए। सो, यहाँ पर एग्जिस्टेंस में आते हैं, आपने पढ़ा भी होगा, and those are the factors, factors of production, जिनकी मदद से ही कुछ प्रोड्यूस होता है, अदरवाइज नहीं हो सकता। वो फैक्टर्स क्या है? लैंड। लैंड के बिना कोई चीज़ प्रोड्यूस नहीं हो सकती, ना लेक्चर, ना खेतों में फसलें, ना कोई हैंड टूल्स किसी फैक्ट्री में। लैंड। लेबर, लेबर के बिना तो कुछ हो ही नहीं पाएगा। कैपिटल यानी कि पूंजी, land, labour, capital and entrepreneurship, that is information. Entrepreneurship यानी कि उस चीज़ की नॉलेज, स्किल्स, इंफॉर्मेशन, जानकारी, मार्केट की जानकारी। लैंड, लेबर, कैपिटल, कैपिटल में वो सब कुछ आ जाएगा। आप जो चीज़ें यूज़ करेंगे पूंजी के रूप में, चाहे कोई मशीनें लगा रहे हैं, फिक्स्ड कैपिटल्स, या कोई रॉ मटेरियल्स आ रहा है, बीट एवरीथिंग। ये चार फैक्टर, एक दो तीन चार, चार फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। आप इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शंस को किसी तरह से मैनिपुलेट करिए ताकि लागत कम हो जाए, ताकि मुनाफे बढ़ जाएं। तो उदाहरण के तौर पर आप किसी चीज़ को बेच रहे हैं तो वो चीज़ सौ रुपये की बिक रही है, कंपटीशन बहुत इंटेंस है, ऐसे में आप उस चीज़ को एक सौ दस रुपये की नहीं कर सकते मुनाफा बढ़ाने के लिए, क्योंकि बाकी भी उसको सौ रुपये में बेच रहे हैं तो वो आपकी चीज़ नहीं बिकेगी। तो दूसरा तरीका क्या है? मुनाफा बनाना है। अभी आप उसे सौ रुपये की बेच रहे हैं और आपकी जो कॉस्ट आ रही है वो नब्बे रुपीज़ आ रही है, नाइन्टी रुपीज़। दस रुपया आपका प्रॉफिट है, रुपीज़ टेन प्रॉफिट है, लेकिन ये बदल सकता है। अगर आप किसी तरह से इस लागत को रुपीज़ सिक्सटी पे ले आएँ तो सेलिंग प्राइस रुपीज़ हंड्रेड रखते हुए भी आपका प्रॉफिट रुपीज़ फोर्टी हो जाएगा, प्रॉफिट रुपीज़ फोर्टी। तो फिर जब बहुत ज़्यादा चांसेस ना हो मार्केट को मैनिपुलेट करने के, सेलिंग प्राइस चेंज करने के, तो प्रोडक्शन कॉस्ट को मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है। और वो कैसे की गई? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को मैनिपुलेट करके। और वो कैसे की गई? अगर आप किसी भी तरह से ये जो लेबर है इसे एक्सप्लॉइट कर लें, labour exploitation you can do. और दूसरी चीज exploitation of the capital, exploitation of the capital. मुल्कों पर जाकर के राज करिए, उन मुल्कों का जो रेवेन्यू है वो अपने उद्योग के लिए इस्तेमाल करिए। उन मुल्कों से जाकर के बहुत सस्ते सस्ते दामों पर टैक्स एग्जम्पशंस मांग करके वहाँ पर व्यापार करिए। किसी भी मायने में आप वहाँ से पूंजी जुटाइए। जैसे भारत से जितना धन निकास हुआ यूरोप गया, कहते हैं कि उसी के दम पर वहाँ रेवोल्यूशन आया इंडस्ट्रियल। ओके, सो नेचुरल रिसोर्सेज यानी कि raw material, so the raw material and the labour, you can manipulate these two things. So raw materials अपने देश के किसानों से आप सस्ता उठाइए या उनका दमन करिए कैसे भी करके, दूसरी दुनिया के लोगों पर जाकर के राज करिए, उनके नेचुरल रिसोर्सेज आप एक्सेस करिए, रॉ मटेरियल की कीमतों को घटाइए, दूसरी तरफ लेबर को एक्सप्लॉइट करिए। इसीलिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में ये जो विचारधारा काम कर रही थी कि मास प्रोडक्शन का स्केल बना रहना चाहिए तभी इंडस्ट्री सर्वाइव होगी, और मास प्रोडक्शन आप कर रहे हैं तो वो खपत भी होनी चाहिए, इसके लिए कीमतें सही निर्धारित करनी है, प्रोडक्ट की क्वालिटी भी मेंटेन रखनी है। इसके लिए ज़रूरी है कि हमेशा निवेश होता रहे। हमेशा निवेश तभी होता रहेगा अगर पूंजी बचेगी। तो पूंजी कैसे बचाई जाए, मतलब मुनाफा कैसे बढ़ाया जाए। सो कम लागत से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बनाना ये पूंजीवाद है। आई बात समझ में? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पर बल देना, इस चीज़ पर फोकस किया गया। और इस चक्कर में कौन एक्सप्लॉइट हुआ? लेबर। वर्कर के अधिकारों का हनन कर दिया गया, कॉम्प्रोमाइज हुए, उनका एक्सप्लॉइटेशन हुआ, व्यक्ति का व्यक्ति के हाथों एक्सप्लॉइटेशन हुआ, एग्रीकल्चर लेबरर एक्सप्लॉइट हुई, उद्योगपतियों के हाथों किसान एक्सप्लॉइट हुआ, इंडस्ट्रीज में वर्कर एक्सप्लॉइट हुआ, एक मुल्क से दूसरा मुल्क एक्सप्लॉइट हुआ। सब कुछ करके आपने अपनी पूंजी का निर्माण निरंतर जारी रखा। कैपिटल इस मैनर में फॉर्म किया गया। That is पूंजीवाद, कैपिटलिज्म। और जब ये सब हो रहा था, यूनाइटेड किंगडम में कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आ रहा था। उन व्यक्तियों के कुछ नाम हैं, ये 1850 से पहले के विचार देने वाले लोग, मतलब 1800 से 1850 के बीच में ये लोग विचार दे रहे थे। ये व्यक्ति कौन थे? हेनरी डी सेंट साइमन, आप इन्हें साइमन के रूप में याद रखिए, Henry Simon. Second Robert Owen. Third Charles, world history में आपने सारे पढ़ने हैं, चार्ल्स फॉरियर। ये साइमन, ये ओवन, ये फॉरियर, ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं दिस, ये इंडस्ट्रियलिस्ट हैं खुद, रॉबर्ट ओवन की अपनी फैक्ट्री थी, इंडस्ट्री था। ये कह रहे हैं this is not the way, this capitalism it is ultimate exploitative. ये तो एक्सप्लॉइट कर रहा है, लेबर को एक्सप्लॉइट कर रहा है, ये इस तरह के कंपटीशन को, इंटेंस कंपटीशन को बढ़ावा दे रहा है कि व्यक्ति के हाथों व्यक्ति का ऑपरेशन, सप्रेशन, एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है भाई, नो। तो इन्होंने एक विचारधारा दी। उन्होंने विचारधारा क्या दी? वो ये कह रहे हैं कि प्रोडक्शन के लिए प्रोडक्शन करनी है, ये सच है। प्रोडक्शन के लिए नेसेसरली लोगों का इंटेंस कंपटीशन में जाना जरूरी नहीं है। They will compete, it is not necessary. हमें उनमें कंपटीशन को इस तरह से बढ़ावा नहीं देना है। प्रोडक्शन को हमें कॉपरेशन से अचीव करना है। तो Robert Owen, Simon and Fourier ने कंपटीशन की बजाय कॉपरेशन को सपोर्ट किया। उन्होंने कहा कि वर्कर एंड कैपिटलिस्ट एक दूसरे को कॉपरेट करे, व्यक्ति व्यक्ति को कॉपरेट करे, सहयोग करे, कॉपरेशन करे, तभी जाकर के सबको लाभ मिलेगा उस प्रोडक्शन का, सबका जीवन बेहतर होगा और वही प्रोडक्शन सस्टेनेबल होगी, हमेशा सर्वाइव करेगी। अदरवाइज अगर इस तरह से खाई बढ़ती चली गई रिच और पुअर की, तो क्रांतियां हो जाएंगी, समस्याएं हो जाएंगी, दिक्कतें हो जाएंगी। फिर आप क्या करेंगे? लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, लॉलेसनेस हो जाएगी। और तेज़ी से अगर हम लोगों को गरीब करते चले गए तो हमारी प्रोडक्शन भी अल्टीमेटली फिर कौन कंज्यूम करेगा, क्योंकि हम बाज़ारों को ख़त्म करते चले जाएंगे। गरीब जनता आखिर क्या ही कंज्यूम कर लेगी। If you want to make the production cycle sustainable, तुमको लोगों के हाथों में पैसा पहुंचाना है, सबके जीवन स्तर को बेहतर बनाना है। और ये तब होगा जब व्यक्ति से व्यक्ति की प्रतिस्पर्धा नेगेटिव ना हो, हम व्यक्ति से व्यक्ति का सहयोग बढ़ाएं। ये कॉपरेशन में होगा। ओके, तो उन्होंने कॉपरेशन, कोलैबोरेशन की कॉन्सेप्ट दिए एज कंपेयर टू कंपटीशन। बेटा अब्दुल लाइट्स, ये शुरुआत में हुआ, लेकिन नतीजे कहाँ आ रहे थे? कैपिटलिस्ट जिसके दिमाग पे, सिर पे पूंजीवाद चढ़ा हुआ है, वो अपनी वेल्थ को शेयर करने के लिए कहाँ तैयार था? वो कहाँ तैयार था लेबर को कुछ राइट्स देने के लिए, कुछ प्रिविलेजेस देने के लिए। रॉबर्ट ओवन ने अपनी फैक्ट्री में हफ्ते की एक छुट्टी रखनी शुरू की बच्चों के लिए। आपको पता होना चाहिए, पढ़ना है आपने बहुत अच्छे से पढ़ना है। जैन एंड माथुर की किताब से वर्ल्ड हिस्ट्री जब करेंगे, चलो उसको छोड़ो, एनसीईआरटी से जब करेंगे तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। स्कूल बनवाया बच्चों के लिए, व्यवस्था की, पढ़ाई की, इलाज की व्यवस्था की, रिटायरमेंट के बाद एक पेंशन मिले इसकी व्यवस्था की, ऐसी बातें रखी सारी। छुट्टी मिलेगी, पेंशन मिलेगी, बच्चों को शिक्षा मिलेगी, हफ्ते में छः दिन काम करना है और आठ से दस घंटे की दिहाड़ी होगी, सोलह घंटे नहीं होगी, और वुमेन और मेन को equal pay for equal work मिलेगा।
ऐसा ओवन ने बोला, अपनी फैक्ट्री में किया भी, लेकिन बाकी कैपिटलिस्ट इस आइडिया को कहाँ सब्सक्राइब कर रहे थे? वो कह रहे no this will not work, we will never share our wealth. हमने हार्ड अर्न की है, क्योंकि वेल्थ सिर्फ इंडस्ट्रियल प्रोसेस से जुड़ी बात नहीं है ना यहाँ पे। The money was very important factor. ये आपकी पॉलिटिक्स में पोजीशन डिसाइड कराती थी, और पॉलिटिक्स में जिसकी पोजीशन स्ट्रांग है, सोसाइटी के रिसोर्सेज और सोसाइटी के सारे रिलेशंस को वो कंट्रोल करता है, सोशल इंस्टीट्यूशंस को भी कंट्रोल करता है। मतलब उसके हक में फैसले होते हैं, उसकी इच्छा से फैसले होते हैं, उसके लिए फैसले होते हैं। तो कैसे वेल्थ पर अपना अधिकार छोड़ दें? क्योंकि जब सारे वेल्दी होने लगेंगे, अगर समाज में सबको समान अधिकार मिलेंगे, जैसे इगैलिटेरियनिज्म कहते हैं, तो फिर कोई सुनेगा क्यों हमारी? कोई हमारे हुक्म क्यों बजाएगा? अधीन क्यों रहेगा? ये बात सिर्फ वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की नहीं है, ये बात तो उन अधिकारों की है जो हमें आज प्राप्त हैं, और वो इसलिए प्राप्त हैं क्योंकि समाज इस समय दरिद्रता में है, गुर्बत छाई हुई है ना, पैथेटिक स्टेट में है ना, इसलिए समाज हमारी कृपा पे है। लेकिन समाज यदि योग्य हो गया, मजबूत हो गया, फिर वो अपने योग्यता से चीज़ें हासिल करना चाहेगा, हमारी कृपा से नहीं, और ऐसे में हमारी पोजीशन गिरती चली जाएगी। So it is not simply the share of the wealth, it is simply, it is to share your privileges, your position, your legacy, your heritage, everything with them. We will not, हम नहीं करेंगे। कुछ स्कॉलर ये देखते रहे, वो ये कहते रहे रॉबर्ट ओवन से, सेंट साइमन से और चार्ल्स फरियर से कि कब तक तुम ये ख्याली खिचड़ियाँ यानी कि यूटोपियन सोसाइटी का सपना सजा के बैठे रहोगे। ये एक इमेजिन्ड सोसाइटी, ख्याली दुनिया जो तुमने अपने दिमाग में इमेजिन कर ली है कि हम क-, मनाएँगे कैपिटलिस्ट को, हम उसको कहेंगे कोऑपरेशन करो, कोलैबोरेशन करो। नहीं, कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल ने कहा ना, this is not the practical theory, this is not the practical, practical solution. Solution इस तरह से नहीं आना। यानी कि कार्ल मार्क्स और एंजल ने एक बदलाव लाया समाज में। वो बदलाव क्या था? इन सब की थ्योरी कहीं ना कहीं जिस रिलीजन से ये बिलोंग करते थे उस रिलीजन का जो एक आइडियलिज्म था, अच्छे गुण, अच्छे तत्व, उनसे प्रभावित थी इनकी थ्योरी। जैसे कि क्रिश्चियनिटी के तहत जो अच्छे गुण, अच्छे लक्षण, अच्छे विचार बताए गए हैं, इनकी थ्योरियाँ उनसे प्रभावित थी। ये कैपिटलिस्ट को उस बेस पर इमोशनली इंचेंट करना चाहते थे कि कॉपरेशन ही बताई गई है, कॉपरेशन ही करनी है, कोलैबोरेशन से चलना है। कार्ल मार्क्स ने कहा ये कोई मैथमेटिकल सोल्यूशन हुआ, ये कोई ढंग हुआ, ये कोई सब्सटेंशियल हल हुआ। हल स्पिरिचुअल डोमेन से नहीं होना, हल आइडियलिज्म से नहीं होना, हल मटेरियलिज्म के साथ होगा। तो कार्ल मार्क्स और एंजल की थ्योरी मटेरियलिस्ट डोमेन में बात करती है, वो कहते हैं it is the fight for the material, तो solution is lying in the materialist domain. Material solution चाहिए, किसी की आत्मा को जगा करके उससे कुछ नहीं चाहिए अपन को। सिस्टम बनाने का जिसमें सबको सब मिलने का, आत्मा नहीं जगाने का, नियम बनाने का। रॉबर्ट ओवन, सेंट साइमन और चार्ल्स फॉरियर क्या कह रहे थे? वो प्रेरित कर रहे थे कैपिटलिस्टों को कि देखो हम कर रहे हैं, हम अवेकन्ड हो गए हैं, हम एनलाइटेड हो गए हैं, तुम भी हो जाओ। कार्ल मा-, कार्ल मार्क्स कहते कब तक देखूँ एनलाइटनमेंट, कब तक बैठा रहूँ तुम्हारी अवेकनिंग के लिए, नहीं चलने का। तुम हद के सोए हुए हो, अवेकन्ड ही नहीं हो, फिर भी तुमको वही मानने का, इसलिए ऐसा सिस्टम बनाएँगे। रिसोर्सेज का बंटवारा ही ऐसी लाइन पे करेंगे, मतलब मटीरियलिस्टिकली डील करेंगे अब इशू से, मटीरियलिस्ट दायरे में काम करेंगे, इसका एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन लाएँगे। मतलब जो इस समय, जो इस समय इकोनॉमी, पॉलिटिक्स, सोसाइटी का स्ट्रक्चर है, उसको स्ट्रक्चरल ओवरहॉलिंग कर देंगे। स्ट्रक्चरल ओवरहॉलिंग चाहिए, स्ट्रक्चर ही बदल देंगे, ढांचा बदल देंगे, अर्थ का, राजतंत्र का, समाज का ढांचा बदल देंगे। उस बदले हुए ढांचे में जिसको जिस कमरे में फिट करेंगे, जिस कंपार्टमेंट में डालेंगे, वो मजबूर होगा, उसको वही फिर करना होगा, चाहे अवेकन्ड हो या ना हो। That's all. उन्होंने प्रैक्टिकल से एक बात बोली, बोले ऐसे चलने का। लोगों ने पूछा क्या करने का, इसके लिए क्या होने का। कार्ल मार्क्स ने बोला कि पीछे चलो, पता करो क्या होने का, कैसे होता है सब कुछ। तो कार्ल मार्क्स ने कहा देखो पूरा इतिहास, the history is full of class struggles. Karl Marx ने कहा इतिहास पूरा क्लास स्ट्रगल से भरा पड़ा है, संघर्षों से। एक क्लास को दूसरी क्लास से संघर्ष करना ही पड़ा है। और ऐसे में मैं कन्विंस्ड हूं इस बात से कि अल्टीमेटली वर्कर ही विजेता बन करके उभरेंगे और सारे रिसोर्सेज उनके कंट्रोल में होंगे, ऐसा मैं कन्विंस्ड हूँ। तुम बताओ तुम कन्विंस्ड हो कि नहीं? मतलब कार्ल मार्क्स ने एक ऐसी नई विचारधारा दे दी कि रिसोर्सेज का कंट्रोल इंपॉर्टेंट है, तभी ये चीज़ इफेक्टिव बनाई जा सकती है कि किसको कितने राइट्स हैं। मतलब रिसोर्सेज का कंट्रोल माने मटीरियलिज्म, किसी की चेतना और आत्मा को कंट्रोल नहीं करने का, रिसोर्स कंट्रोल करने का। रॉबर्ट ओवन क्या कह रहे हैं, मैं उसकी चेतना कंट्रोल करूँगा, आत्मा को झकझोड़ूंगा। कार्ल मार्क्स कह रहे हैं नहीं, आत्मा से नहीं लेने का कुछ, आत्मा गई तेल लेने, रिसोर्स को कंट्रोल करने का। जो रिसोर्स कंट्रोल करेगा वही डिसाइड करेगा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होने का।
एक्सचेंज ऑफ गुड्स कैसा होने का। So it is not about utopian thing, it is not about the good good things, it is not about the imagined society, it is very practical thing. These are the resources. ये जंगल है, जंगल का स्वामी वो है, फैसले उसके जंगल का स्वामी तुम हो, फैसले तुम्हारे तय कर लो क्या करना है। जंगल का स्वामी उसको बना करके उसको जागृत करते रहोगे कि अच्छा अच्छा सोच हमारा, अच्छा अच्छा कर, इतना कॉवर्ड सोसाइटी मैं इमेजिन नहीं करता। वो अच्छा बने ना बने वो उसका भाग्य, तुम अपना भविष्य अच्छा करो, उसके लिए तुम्हें कर्मण्यता करनी होगी, कर्म करना होगा, और उसके लिए तो संघर्ष करने पड़ते हैं। ये तो इतिहास बताता, मैं क्या गलत कह रहा हूँ। आओ आओ और रिसोर्स कंट्रोल करें, आओ अपना भाग्य अपने हाथ में ले लें, आओ भविष्य तय कर लें। That's why उनकी कॉन्सेप्ट मटेरियलिस्ट था, that's why उन्होंने प्रैक्टिकल सोल्यूशन दिया। The solution is to control the resources first. Okay, so उन्होंने ये उदाहरण बताया, कहते कैसे। तो आपसे कोई पूछे कि मॉडर्न सोशलिज्म या मॉडर्न कम्युनिज्म की शुरुआत कब हुई, तो उसका आंसर यहां से करना है। उसका आंसर है 1789 से 1848 तक चला फ्रेंच रेवोल्यूशन। फ्रेंच रेवोल्यूशन वो कहते हैं यहां से मॉडर्न सोशलिज्म, मॉडर्न कम्युनिज्म की शुरुआत हुई। कैसे, वो बताते हैं कैसे, आओ समझाते हैं। वो ये कहते हैं कि मैं तुम्हें प्रूव करके देता हूं कि क्लास स्ट्रगल्स कैसे काम करती हैं और तुम्हारे पास कैसे, कैसे शक्ति और सत्ता आती है बिना सामने वाले को एनलाइटन किए भी। कैसे? वो कहते हैं कि पूरा का पूरा मिडेवल यूरोप, पूरा का पूरा मिडेवल यूरोप कैसा था, यानी कि मिडेवल यूरोप को तो कुछ यहां से इमेजिन करें, लगभग लगभग 500 एडी से लगभग लगभग 1600, अ, 1789 तक ही कर ले, ठीक है, 1700, 1800 कर लो, सौखा हो जाएगा तुम्हारे लिए। फ्रेंच रेवोल्यूशन की डेट तो मैंने बताई दी है, पर इजी करने के लिए थोड़ा 1800 कर लो। वो कह रहे हैं 500 एडी से लेकर के 1800 एडी तक मिडेवल यूरोप, मध्यकालीन यूरोप कैसा काम कर रहा था, कौन कंट्रोल कर रहा था? Nobles, aristocracy class, aristocrats, the nobles. Nobles were controlling the resources of the land. Resources किसके कंट्रोल में थे? नोबल्स। कोई भी एक नोबल, the aristocrat. तो कैसे काम चलता था? एक नोबल होता था, जैसे नोबल नंबर 1, उस नोबल के तहत एक बड़ा सा लैंड आता था। इस लैंड को उसका क्या कहते थे? The manorial complex, the manor. ये उसका मैनोर होता था, इसमें उसका खुद का किला होता था और इसमें कई सारे हेलीकॉप्टर से देखो तो बहुत सारी जमीन ही जमीन, खेत ही खेत, खेत ही खेत, खेत ही खेत, और इसमें उसका पैलेस, जैसे कोई अलग शहर ही बनाया हो खानसार जैसा। तो एक नोबल और उसके तहत था एक लैंड। सिर्फ लैंड नहीं आता था उसके तहत, ना ना ना, आपको कुछ समझाने जा रहा हूं।
लैंड का स्वामी वो, लैंड में आने वाले सारे रिसोर्सेज जैसे चूना पत्थर, मार्बल, लोहा, कोयला, फसल, झील, झरना, पहाड़, मिट्टी, सबका स्वामी वो। उस लैंड में बसने वाले सारे लोग, the people, उनका भी स्वामी वो। मतलब व्यक्तियों का भी स्वामी, संसाधनों का भी स्वामी, भूमि का भी स्वामी, नियम कानून और सत्ता का भी स्वामी, सबका स्वामी वो, the Nobel. इसलिए इसका नाम डला the Lord. इसलिए यूरोपियन कल्चर में आज दिन तक एक वर्ड फेमस है, the Lord. एक हाउस ऑफ लॉर्ड भी है यूरोपियन, यूके की पार्लियामेंट का, ओके, the upper house. निचला है the house of Commons. Word देखो, लॉर्ड और कॉमन, कौन होते हैं लॉर्ड, कौन होते हैं कॉमन? अपने यहाँ पे कौन है? वर्ड एक ही है, MP, upper house, lower house. लेकिन वहाँ से आते हैं अपने कुछ इंडियन जिनके नाम के साथ लगता है लॉर्ड स्वराज पॉल। आप डर जाते हो तो लॉर्ड कौन है भाई, कौन से लॉर्ड है भाई? लॉर्ड वहाँ की पार्लियामेंट के मेंबर है सिंपली, वो लॉर्ड कहते हैं उसे। इतनी सी कहानी। तो ये लोगों, लोग खेत, खे, खेती पे हल हजारों सालों से लोग चला रहे थे, खेत लोगों के थे, फसल वो उगा रहे थे, लेकिन सारी फसल पर हक लॉर्ड का। और उसमें से लॉर्ड इन्हें कुछ अनाज, कुछ टुकड़ा दे देता था, इसलिए ऐसे उसके सामने खड़े रहते थे कि ऊपर, ऊपर गॉड है, गॉड ऊपर है, जिसकी कृपा से भूमि है, जल है, वायु है और फसलें हैं। लेकिन उस गॉड के पास बाद नीचे ये लॉर्ड है जिसकी कृपा से हमारे मुंह में अनाज है। इसलिए गॉड के बाद एक लॉर्ड, ये बीच में ही आ गया कहीं से, पता नहीं कहां से, एक गॉड कई लॉर्ड, your lordship. तो ये लॉर्ड मतलब फसल वो उगा रहा है, लेबर वो दे रहा है, उग के सीधी लॉर्ड के जेब में जा रही है, लॉर्ड उसमें से इन्हें कुछ दे दे रहा है। ये सारे क्या हैं? एक तरह से the slaves, लेकिन इनके लिए एक टेक्निकल वर्ड यूज किया, कहते हैं you are serving me, you all are my serve, तो इसके लिए वर्ड है the Surf. तो दो classes, the nobility and the serfs. Medieval Europe किन दो क्लासेस से जाना गया है? The nobility and the serfs mainly. और फ्रेंच रेवोल्यूशन आते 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 इसी नोबिलिटी, इन्हीं नोबल्स का पत्ता काट दिया, सुपड़ा कर दिया साफ। किसने? ये 500 एडी से 1800 एडी के बीच में एक घटना हुई 1400 एडी के आसपास।
यूरोप में विज्ञान की क्रांति सी फैल गई, चारों तरफ एक नव जागृति सी आ गई। नए नए विचार, कहते भाई साइंस क्या है, टेक्नोलॉजी क्या है, व्यक्ति के सामर्थ्य की सीमाएं क्या है, व्यक्ति में महत्व है, व्यक्ति के सामर्थ्य को उजागर किया जाए तो क्या नहीं हासिल कर सकता, ईश्वर की कृपा की तरफ क्या देखते रहना, ईश्वर के करने से क्या बदलेगा, अगर समाज बदलना है, अगर अर्थव्यवस्था बदलनी है, अगर अपने हालात बदलने हैं, हमें पुरुषार्थ करना होगा। Humanism, human potential, human, I am invincible, ऐसा कहने लगे, मजबूत हो गए, रीजनिंग से बात करने लगे। किसी ने आके इनको कहा ईश्वर कहता है कि ऐसा करो, कहते प्रूफ कर, प्रमाणित, प्रमाण दे। कहता प्रमाण तो नहीं है, कहते साइड हो, हम प्रमाण में विश्वास रखते हैं, हम विज्ञान की बात करते हैं, वो चीज़ जो प्रमाणित ना हो हम उस पर विश्वास नहीं करते हैं। गो, हम रीजनिंग से चलते हैं, हम रैशनल से चलते हैं, हम लॉजिक से चलते हैं। The renaissance, इसे कहते हैं द यूरोपियन रेनेसेंस, यूरोपीय नवजागृति का काल, नवजागरण का काल। जाग गया सारा समाज, अंधकार से बाहर आ गया। तो यहां पर फिर पैदा हुई कौन सी क्लासेस? 1400 से 1500 कह रहा हूं, the European businesses, the business family, यानी कि the merchants and traders, the merchants and traders dominate होने लगे, पैसा कमाने लगे, बहुत धन आने लगा इनके पास। लेकिन मिडेवल यूरोप समाज कैसे बटा हुआ था? मिडल, मिडेवल यूरोप को बांटा गया था किसी तरह से, कैसे बांटा गया था? मिडेवल यूरोप को तीन अंगों में बांट दिया गया था, पूरे समाज को, ये पूरा समाज, समाज, समाज ऐसे करके, ये एक ही डब्बा है पूरा, एक ही समाज है, लेकिन इसको तीन भागों में बांट दिया। एक समाज, दूसरा समाज, तीसरा समाज, और इनको नाम दे दिए estates. Three estates, estate one, E one, E two, E three. किसी ने पूछा ये तीन एस्टेट कौन है? एक estate the clergy, the clergy, धर्म से जुड़े लोग, पादरी, पादरियों का समाज, the clergy. एक स्टेट नोबिलिटी, एक estate the commons, the commons, clergy, nobility, the commons. पूरा यूरोप मध्यकालीन में इन तीन भागों में बटा था, समाज तीन अंगों में बटा था, the clergy, the nobility, the commons, estate one, estate two, estate three. और ऐसे में फ्रांस में बर्बन डायनेस्टी के शासक की अगुवाई में एक मीटिंग हुई। इसे मीटिंग कहते थे स्टेट्स की मीटिंग। तीनों स्टेट्स आते थे, उसे कहते थे स्टेट्स जनरल की मीटिंग। उस स्टेट्स जनरल की मीटिंग में इस थर्ड स्टेट ने, यानी कि द स्टेट ऑफ कॉमनर्स ने बगावत कर दी, अधिकारों की लड़ाई लड़ दी। इसी को कहते हैं the French Revolution, the onset of the French Revolution. The opposition और the competition promoted by और you can say staked by the commoners, the third estate. लेकिन आपने बड़ी आसानी से समझ लिया, थर्ड एस्टेट इतना सौखा नहीं था। ये थर्ड एस्टेट बहुत बड़ा था, इसी में सबसे ज्यादा लोग थे। तो थर्ड एस्टेट में भी अंदर एक साइलेंट सी लेयर थी जो घोषित तो नहीं थी पर थी। जैसे थर्ड एस्टेट में ये जो ऊपर ऊपर वाले हैं, doctors, engineers, lawyers, professors, merchant, trader, professionals and व्यापारी, और उसके बाद ये नीचे वाले artisans, worker, labourer, drivers, cook. अब है तो एक ही डब्बे में कॉमनर, बट उनमें भी फर्दर लेयर है। एक लेयर व्यापारी हैं, तो व्यापारी मिडेवल यूरोप में स्टेट थ्री का हिस्सा थे, मर्चेंट ट्रेडर्स। तीनों स्टेट की मीटिंग हुई और यूरोप का भाग्य तय करना था, यानी कि फ्रांस का भाग्य तय करना था। स्टेट्स जनरल की उस मीटिंग में थर्ड स्टेट यानी कि कॉमन्स के स्टेट ने धावा बोल दिया कि ऐसे काम नहीं चलेगा। ऐसे में राज सत्ता गई। बहुत कुछ हुआ इस दौरान। मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर आया, उसके बाद आप सब जानते हैं नेपोलियन बोनापार्ट आया, उसने पूरे यूरोप को गोलबंद कर लिया था। बहुत कुछ हुआ, इसलिए तो इतना लंबा चला है फ्रेंच रेवोल्यूशन ना, इतना लंबा चला ना भाई। इस दौरान बहुत कोई आए। ये 1789 में हुआ ना, 1790, 92, 93 के दौरान मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर आया, और वो तो एक गजब चीज करता था। जो व्यक्ति उसको लगता था अपराधी या कुछ, उसका गुलेटिन कर देता था। गुलेटिन एक खास तरह की मशीन है जिसमें लकड़ी में सिर देकर पड़े रहो, ऊपर से एक आती थी बड़ी सी मशीन, खड़ाच खत्म। He was famous for that. वो अभी उतरा है तो उसी समय में फिर एक और व्यक्ति एंटर हुआ था, नेपोलियन। वो फिर धीरे धीरे चढ़ा, उसने अच्छा खासा कंट्रोल किया, लेकिन उसको भी जाना तय था। लेकिन इसी फ्रेंच रिवोल्यूशन में लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी का सिद्धांत आया। लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, इसी में एक कॉन्स्टिट्यूशन जैसी कोई बात आई, इसी में राइट टू प्रॉपर्टी का जिक्र आया, इसी में राइट्स की बात की गई। वो सारी बातें कर रहा है स्टेट थ्री, the commoners कहते हैं हमें ये सब चाहिए। स्टेट थ्री ने धूम मचाई, कॉमनर्स ने क्रांति करी एक तरह की, फ्रेंच रेवोल्यूशन, और क्रांति का मजा स्टेट थ्री में से कौन लूट गए? Merchant and trader. तो कार्ल मार्क्स कहता है जरा आँखें खोलो और देखो कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले तक भी समाज में दो क्लासेस थी, एक the Nobel, एक द सर्फ। नोबलों की सत्ता खत्म की संघर्ष की मदद से, क्रांति की मदद से किसने? The merchant and traders. यही मर्चेंट ट्रेडर आगे आने वाले समय में कहलाए द बर्जुआस। कहते कुछ फर्क नहीं आया है, तुम लोग भ्रम में हो।
नोबल रिप्लेस हो गए हैं बर्जुआस से, सर्फ रिप्लेस हो गए हैं प्रोलेटेरिएट से। फर्क कोई नहीं आया, समाज आज भी वहीं खड़ा है। अभी प्रक्रिया खत्म नहीं हुई है, तुमने अभी से शस्त्र गिरा दिए, तुमको लगा फ्रेंच रेवोल्यूशन ठंडा हो गया, खत्म हो गए। समाज जो बदलाव मांग रहा है वो बदलाव अभी आया नहीं, लेके आओ, उस चल रहे क्रम को पूरा करो। वो तब बिंदु, उस पर फुल स्टॉप तब लगेगा जब फाइनली सारे रिसोर्स वर्कर के कंट्रोल में आने हैं। तो वो कह रहे हैं कि फ्रेंच रेवोल्यूशन ने जो शुरू किया कि कॉमनर्स के हाथ में सब आए, वो कॉमनर्स के नाम पे कोई और ले गया। तुम्हारे ही भाई बंधु जो तुमसे तगड़े थे, मर्चेंट एंड ट्रेडर, और अब वो खुद नोबल जैसे हो गए हैं और तुमको सर्फ बना दिया है। मतलब सिद्धांत तो अभी भी लागू नहीं हुआ। फिर सिद्धांत तो था व्यक्ति को शक्ति देना, सिद्धांत तो था आम नागरिक को सशक्त करना, सिद्धांत तो था एक इगैलिटेरियन समाज बनाना जिसमें अंतिम छोर पर खड़ा अंतिम व्यक्ति भी शक्ति रखता हो राष्ट्र को प्रभावित करने की। वो तो हुआ ही नहीं। ये तो ऐसा हुआ कि सब तुम सब गए हो हल्ला मचाते हुए और उसका फायदा कोई उठा गया तुम्हारे ही बीच में से, और आज वही लोग तुम्हारा अतिक्रमण कर रहे हैं, तुम्हें एनक्रोच कर रहे हैं, और तुम्हें लगता है कि रेवोल्यूशन हो गया यूरोप में। अभी तो होना बाकी है। आओ उसका शेष भाग निपटा दें, उसको विराम दें, खत्म करें। तो इसलिए कार्ल मार्क्स इस ग्राउंड पे कन्विंस कर रहे हैं लोगों को कि तुम भ्रम में हो कि संघर्ष हुए नहीं। जब से समाज अस्तित्व में आए हैं तब से तब, तब से अब तक सारे फैसले संघर्षों से हुए हैं, क्योंकि समाज में भेद रहा है, समाज में भेद रहा है, क्लासेस रही हैं। जब तक सोसाइटी क्लासलेस नहीं हो जाती, जब तक सारी क्लासेस खत्म नहीं हो जाती, तब तक ये संघर्ष चलेंगे। आओ संघर्ष खत्म कर दें हमेशा के लिए, आओ सारी क्लासेस खत्म कर दें। और क्लासेस कैसे खत्म होंगी? हम एक ऐसी व्यवस्था बनाने वाले हैं आज के बाद कि व्यक्ति का पूंजी पर कोई निजी अधिकार रहेगा ही नहीं। जब व्यक्ति के पास कोई निजी पूंजी ही नहीं रहेगी तो फिर एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से पूंजी के आधार पर कोई अंतर भी नहीं रहेगा। जब व्यक्ति से व्यक्ति का कोई अंतर ही नहीं होगा पूंजी के आधार पर, पूंजी का अस्तित्व ही खत्म करेंगे, मनी एलिमिनेट ही कर देंगे जब, तो मनी एक्युमुलेट करने की इच्छाएं ही मर जाएंगी। जब ये हो जाएगा तो क्लासेस मर जाएंगी, सोसाइटी क्लास से फ्री हो जाएगी। और ऐसे समाज में सिर्फ कुछ व्यक्ति ही अपने, अपने सुप्रीम पॉलिटिकल, कल्चरल और सोशल एस्पिरेशन को अचीव नहीं करेंगे। जैसे नोबल सोसाइटी में सिर्फ नोबल्स को अधिकार था, बर्जुआज में सिर्फ बर्जुआज को अधिकार कि उन्हीं के बच्चे पढ़े, वही वैज्ञानिक बने, वही डॉक्टर बने। मैं एक ऐसी सोसाइटी बनाना चाहता हूँ जिसमें ये अधिकार सबको ही मिल जाए। All are free to decide their full human potential. आओ क्लासलेस कर दें सब कुछ, आओ ये अधिकार कुछ सीमित वर्गों से निकाल के सब में बांट दें, आओ सबको अधिकारी बना दें उस प्रगति का।
आओ क्लासेस ही खत्म करते हैं। क्लासेस बनाने का आधार है संसाधन का कंट्रोल किसी समुदाय के द्वारा। आओ ऐसा कंट्रोल ही खत्म करते हैं। संसाधन का कंट्रोल कोई एक व्यक्ति या कोई एक समुदाय या कोई एक राजघराना या परिवार नहीं, सारा समाज करेगा, the community. आओ कम्युनिज्म बता बस स्थापित करते हैं, आओ समाजवादी सोच की स्थापना करें। तो यहां से वो ये कन्विंस कर रहे हैं 1840-50 के अराउंड अपने समाज को कि सामने वाले की गुडविल को जगाने से, सामने वाले को चेतन करने से, उसे अवेकन करने से, उसे ग्रंथों की अच्छी अच्छी लाइनें और बाणियां पढ़वाने से कोई पक्का हल नहीं निकलेगा। ढांचे में कुरीतियां हैं, ढांचा बदलना पड़ेगा। समस्या यहां है कि तुम्हारे पास संसाधन नहीं है। जो संसाधन का स्वामी है तुम हमेशा उसकी कृपा पे खड़े रहोगे। कृपा पे खड़े मत रहो, भाग्य बदलने की परिस्थिति में आओ, संसाधनों के स्वामी बनो, आओ संसाधन ले ले। संसाधन छोड़ेंगे नहीं वो इतनी आसानी से। तुम उन्हें दान देने के लिए या त्याग करने के लिए मोटिवेट नहीं कर सकते, वो नहीं त्यागेंगे। संसाधन तो लेने पड़ेंगे, और जब कुछ लेने जाओगे जो उसकी पोजीशन में, फ्रिक्शन तो होगी, घर्षण तो होना है, ये तय है। और तुम क्यों कहते हो कि संघर्ष नहीं करना, शांति चाहिए, समाज में कोई द्वेष नहीं। संघर्ष तो इतिहास की एक कुंजी है जो उसने तुम्हें दिया है। समाज तो आज दिन तक संघर्षों से ही परिभाषित है, संघर्ष तो होने हैं। क्यों तुमने पीछे संघर्ष नहीं किया था? इन्हीं संघर्षों के नतीजे क्या आज नोबल हैं? नोबल खत्म हुए, लेकिन तुमने कहीं नई नोबल खड़े कर दिए, उनका नाम आज बर्जुआ है। सर्फ खत्म हुए लेकिन तुम पैदा हो गए, तो क्या उस प्रक्रिया का खात्मा नहीं करना? क्या नतीजे तक नहीं पहुंचना? लोगों कन्विंस हो गए, लोग कहते हैं यस। स्ट्रगल का नाम भी बता दें साहेब, कहते स्ट्रगल का एक ही नाम होता है, क्रांति, the revolution. क्रांति करनी होगी, रेवोल्यूशन करना होगा, छीनने पड़ेंगे संसाधन उनसे, जब तक नहीं तब तक वो छोड़ेंगे नहीं। That is the revolution. तो इसका नाम है the revolutionary communism. मैं आपको बता दूं कि इस पृथ्वी पर रेवोल्यूशनरी कम्युनिज्म की स्थापना के रूप में जो पहला राज्य और राष्ट्र स्थापित हुआ है वो 1917 में व्लादिमीर लेनिन की अध्यक्षता में बोल्शेविक क्रांति के बाद रशियन रेवोल्यूशनरी कम्युनिस्ट स्टेट की स्थापना हुई है। आई बात समझ में? It was the revolutionary communism. This word is very important, इसे दिमाग में फिट कर लेना, revolutionary communism, this is important, क्योंकि आगे जाकर के जब मैं अभी सोशलिज्म और कम्युनिज्म का भेद बताऊंगा तब आपको ये शब्द जानने बहुत जरूरी है। इतनी बात क्लियर हुई?
इस रेवोल्यूशनरी कम्युनिज्म की विचारधारा उस समय में रखी कार्ल मार्क्स ने और फ्रेडरिक एंजल ने, दोनों मिलकर के इसके पक्ष में आए और प्रोलेटेरिएट से यह कहा कि अपने हक तुम्हें इन बर्जुआस से लेने हैं, तो प्रोलेटेरिएट्स को बर्जुआस के अगेंस्ट क्रांति करनी ही होगी। और इसलिए आपने देखा फ्रेंच रेवोल्यूशन, रशियन रेवोल्यूशन क्या है 1917 का, 1905 से 1917 तक चला रशियन रेवोल्यूशन क्या है? It was the revolution of proletariats against the bourgeois, against the bourgeois. King Tsar Nicholas II was on the throne and he was ultimately supporting, pampering, providing patronage and conserving the landlords, the merchants, the traders, the professionals, that is the bourgeois. Bourgeois ultimately controlling the king और हर फैसला अपने हक में करवा रहे थे। और इन्हीं बर्जुआस के विरोध में प्रोलेटेरिएट्स को संगठित किया कार्ल मार्क्स ने। यानी कि कार्ल मार्क्स की विचारधारा ने, भाई कार्ल मार्क्स थोड़ी ना आए थे क्रांति करने, उन्होंने तो विचार दे दिया। उनके विचारों को लेनिन ने पढ़ा, अपने लोगों को पढ़ाया, कहते सुन लो क्या है, लोग तैयार हो गए, कहते डन है, कर देंगे काम। कहते क्या मांगती है? कहते क्रांति मांगती। क्रांति क्या मांगती है? शोधन। शोधन क्या माँगता है? रक्त बहता है तो बहे। तो वायलेंट, वायलेंट रेवोल्यूशन। यहां पर यह भी समझना जरूरी है कि ये कोई ऐसे पाठ पहाड़े नहीं हैं कि हमें हिंसा नहीं करनी। वो कहते हैं संघर्ष में हिंसा तो निहित है, वो तो होनी ही है, लेकिन इसे हिंसा क्यों कहना? ये वायलेंस कैसे हुआ? जो किसी डिस्टॉर्शंस को खत्म करे वो तो उपचार होता है। डॉक्टर जब आपके शरीर में कैंचियां और कई तरह के उपकरण घुसेड़ करके आपके रोगों को काट करके फेंकता है, वो तो उपचार है, आप उसे हिंसा कहेंगे? समाज यदि कई विकृतियों से घिर गया है, बीमारियों से ग्रसित है, सामाजिक ढांचा पूर्ण रूप से बिगड़ चुका है, उसका उपचार किया जाना जरूरी है। इसके लिए जितनी भी कैंसर नुमा पद्धतियां और प्रणालियां हैं, काट काट के फेंकनी पड़ेंगी, उखाड़ उखाड़ के फेंकनी पड़ेगी। अस्तित्व की लड़ाई है, लड़नी तो पड़ेगी। जो जीतेगा, जो अस्तित्व में रहेगा, जो होंद में रहेगा, वजूद में रहेगा, वो निर्धारित करेगा कि भविष्य कैसा होने वाला है। और मुझे लगता है कि पृथ्वी को समाजवादी, साम्यवादी भविष्य चाहिए, पूंजीवादी नहीं। आप बताइए जीतेगा कौन? तो लोगों ने आह्वान किया कि जीतेंगे तो हम ही। That's all. The sickle representing the agricultural labourer and the hammer representing the industrial worker. The sickle and the hammer, the symbol of all the communist socialist states.
कहते जीतेगा तो यही द प्रोलेटेरिएट्स, और हारना होगा बर्जुआस को। लड़ाई जीत हार की नहीं है, संसाधनों के नियंत्रण की है, संसाधनों के वितरण की है, संसा-, संसाधनों के बंटवारे की है। सो सोशलिज्म या कम्युनिज्म एक बात में कॉमन है, ये factors of production, distribution and exchange of the goods. So factors of production, distribution and exchange, यानी कि supply of money, control of money, that's all. ये उसे पब्लिक कंट्रोल में लाने की बात करते हैं, प्राइवेट कंट्रोल से बाहर निकाल के। सो Socialism and Communism किस चीज़ की बात करता है कि means of production, means of distributions and means of exchanges. Simple means of production मतलब किसी भी रूप में संसाधन का कंट्रोल, संसाधन का विकास, संसाधन का वितरण, संसाधन का नियंत्रण, रिसोर्सेज का डेवलपमेंट, रिसोर्सेज का control, distribution, nourishment, enrichment, everything. Who will control that? Who will own that? The people, that is the public, not the private person. यानी कि संपत्ति पर अधिकार पब्लिक का होगा, इंडिविजुअल का नहीं। संपत्ति पर अधिकार पब्लिक का होगा, इंडिविजुअल का नहीं। समाजवाद, साम्यवाद इसकी बात करता है। Okay, that is the whole some concept. अभी तो ये आरंभ हुआ है, अभी तो मैं यहाँ तक लाया हूँ आपको, तभी आपको आगे समझ आना है अभी कि होने क्या वाला है, हम करने क्या वाले हैं। इतने में किसी को कोई डाउट आया है तो पहले वो मुझे बताए, अगर किसी को डाउट आया तो पहले वो सुलझाऊँगा मैं। सोशलिज्म को थोड़ा विस्तार से समझते हैं, डेफिनेशन वाइज समझते हैं, ठीक है। हमने एक लाइन लिखी थी यहाँ पर, लाइन क्या थी जो अभी हमने यहाँ पर डिलीट कर दी है, वो क्या थी?
So from, from each according to his ability, to each according to his needs.
That is the important line, from each according to his ability to each according to his need. From each according to his ability, यहाँ पे खाली छोड़ दीजिए space, to each according to his needs. इसको हम फिल करेंगे अभी। फाइनली हमने जब कैपिटलिज्म के सारे नेगेटिव्स देख लिए तो तब ये माना गया कि मेन इशू है कि रिसोर्सेज किसके कंट्रोल में है, रिसोर्सेज का कंट्रोल किसके पास है, संसाधन किसके पास है। मतलब रिसोर्सेज सीधी सीधी कहानी, आप इसे नेचुरल रिसोर्स मान सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मान सकते हैं। सिंपल रिसोर्स का पर्पस है यहाँ पर कि जो वेल्थ क्रिएशन, वेल्थ क्रिएशन के सोर्सेज हैं वो किनके कंट्रोल में है। कैपिटलिज्म में ये पाया गया कि जो वेल्थ क्रिएशन के सोर्सेज हैं, the sources of wealth creation, ये इंडिविजुअल्स के पास हैं, यानी कि private play, private individuals. Private individuals का मतलब यहाँ पर क्या होता है? देखिए, जब हम सोसाइटी की तरह जीते हैं तो ये तो हो गई एक सोसाइटी। इसके लिए आप वर्ड यूज़ करिए तो सोसाइटी या कम्युनिटी, लेकिन ऐसे में से जब आप किसी एक इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं अलग से, you are saying that कि we are not going to discuss about the public या सोसाइटी और community, we are going to discuss about the private individual. Private individual. Capitalism के अंदर रिसोर्सेज का जो कंट्रोल है, यानी कि वेल्थ क्रिएशन के जो सोर्सेज हैं उसका कंट्रोल इंडिविजुअल्स के पास होता है, प्राइवेट इंडिविजुअल्स के पास होता है। एग्जाम्पल के तौर पर natural resources, natural resources private individual control करता है। जैसे कि सिंपल एग्जाम्पल के तौर पर लीजिए फार्म्स, खेतीबाड़ी यानी कि एग्रीकल्चर, इंडिविजुअल कंट्रोल करते हैं। दूसरी तरफ इंडस्ट्रीज इंडिविजुअल कंट्रोल करते हैं, फैक्ट्रीज के ऑनर इंडिविजुअल्स होते हैं। तीसरी तरफ कैपिटल, पूंजी, पैसा, फाइनेंसेस इंडिविजुअल कंट्रोल करते हैं। आई बात समझ में? ये सब कुछ किसी न किसी व्यक्ति के पास होता है। ज़मीनें लोगों की होती हैं, व्यक्तियों की, इंडिविजुअल्स की, इंडिविजुअल ऑनरशिप होती है। तो इसको हम कह देते हैं प्राइवेट इंडिविजुअल्स के कंट्रोल में चीज़ें हैं, यानी कि प्राइवेट ऑनरशिप है, having private ownership, private ownership of farms, private ownership of industries, private ownership of finance यानी कि कैपिटल, पूंजी पर कोई पूंजीपति का कंट्रोल है। ये सब चीज़ों पर प्राइवेट ऑनरशिप है। कैपिटलिज्म में इस चीज़ को सपोर्ट किया जाता है और यही चीज़ हमने अब तक देखा कि इनइक्वालिटीज़ इस्टेब्लिश करती है, असमानता इसी वजह से आती है, क्योंकि जिसका खेती-बाड़ी पर, जिसका उद्योग जगत पर, जिसका पूंजी पर कंट्रोल है, वो अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल बनाता रहता है, पूंजी का निर्माण करता रहता है, और बाकी सभी प्लेयर्स <clears throat> जो उसका साथ बटाते हैं पूंजी निर्माण करने में, जैसे फैक्ट्री में सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्री ऑनर ही वेल्दी होता जाता है। फैक्ट्री वर्कर के स्टेटस में कोई खास फ़र्क नहीं आता। लेकिन फैक्ट्री से निकलने वाले हर प्रोडक्ट में वर्कर्स की ही मेन भूमिका होती है। तो जितने भी लोग उस व्यक्ति का साथ बटा रहे हैं वेल्थ क्रिएशन में, उन लोगों का वेल्थ क्रिएशन में शेयर कोई नहीं है। क्योंकि वेल्थ क्रिएशन जो क्रिएटेड वेल्थ है, उसे कोई एक्यूमुलेट कर ले रहा है, उसे कोई अपने लिए रख ले रहा है, वो उसे किसी के साथ, उस वेल्थ के बेनिफिट्स किसी के साथ शेयर नहीं कर रहा है। तो इसलिए जब प्राइवेट इंडिविजुअल्स के कंट्रोल में वेल्थ क्रिएशन के सोर्सेज होते हैं, समाज में इनइक्वालिटीज आती हैं, समाज में अमीर गरीब की खाई बढ़ती चली जाती है, समाज में एक बड़ा वर्ग मार्जिनलाइज हो जाता है। लेकिन इसके बिल्कुल उलट ये प्रपोज किया गया कि हम कैपिटलिज्म की बजाय सोशलिज्म पर प्रेफर, सोशलिज्म को रेफर, प्रेफर करें। इसमें क्या होगा कि जो कंट्रोल है वेल्थ क्रिएशन का, वो प्राइवेट इंडिविजुअल की बजाय सोसाइटी या कम्युनिटी के पास होगा। सो, पूरी कम्युनिटी पूरी कम्युनिटी वेल्थ क्रिएशन के सोर्सेस को कंट्रोल करेगी, या पूरी की पूरी सोसाइटी कहिए, या सिंपल इसके लिए वर्ड यूज करिए public. Public will control the wealth creation sources, public will control everything. तो इसमें क्या होता है, इसमें सोसाइटी या कम्युनिटी या public will control the farms. तो खेतों पर पब्लिक का कंट्रोल होता है। और कैसे होता है, ये सारे लोग मिलकर के अपनी एक सोसाइटी बनाएंगे, that is cooperative society. या तो कोऑपरेटिव सोसाइटी बना लेंगे और वो सारे खेत उस कोऑपरेटिव सोसाइटी के होंगे, या फिर ये सारे मिलकर के एक कॉरपोरेशन बना लेंगे, कॉरपोरेशन, और वो सारे खेत उस कॉरपोरेशन के अंडर होंगे। मतलब कोई ना कोई सोसाइटी या कम्युनिटी अपनी ऑर्गेनाइजेशन बना लेगी, सारे खेत, सारी इंडस्ट्री, सारी पूंजी उस ऑर्गेनाइजेशन के पास चली जाएगी, जिसके तहत सबके पास कंट्रोल है उसका। इसको बिल्कुल ऐसा समझो कि बचपन में आप कई तरह की गेम्स खेला करते थे। पहला तरीका, क्रिकेट की गेम है, ग्यारह प्लेयर्स हैं, इलेवन प्लेयर्स, किट बैग, पूरी की पूरी जो किट है वो कोई एक ही प्लेयर लेके आता है, क्योंकि उसके पेरेंट्स सपोर्ट करते हैं उसको, उसके पास पैसा है, वो कब बैटिंग करेगा, कौन बॉलिंग करेगा, मैच कब होगा, वो काफ़ी हद तक डिसाइड करने लग जाता था, क्योंकि बैट बॉल और सारी किट वो लेके आता था। वो नाराज़ हो जाए तो भाग जाता था, कहता मेरी किट है मैं चाह रहा हूँ। उसी समय मैच ओवर हो जाता था। जब वो गुस्सा हो गया मैच ख़त्म। लेकिन आप बड़ा तंग हो जाते थे, फिर आप इसका कोई सोल्यूशन ढूंढते थे, और सोल्यूशन ये होता था कि इसके एक प्लेयर से किट बैग वाला काम नहीं चलेगा यार। तो आप कहते थे कि हम ग्यारह के ग्यारह प्लेयर मिलकर के पैसा पूल इन करते हैं, हम पैसा मिलाते हैं, और पैसा मिला करके हम अपनी पूरी टीम की किट लाते हैं।
तो अब नाम चेंज हो गया, वो किट टीम की है। पहले इंडिविजुअल की किट थी, यानी कि वो खेत, वो इंडस्ट्री, वो कैपिटल उस इंडिविजुअल का था, बाकियों को लेवल प्लेइंग ग्राउंड नहीं मिलती थी, बराबर अधिकार नहीं मिलते थे, उसकी चलती थी। जबकि क्रिकेट एक टीम स्पोर्ट है, मैच सबके खेलने से जीता जाता था, सबकी वजह से पॉसिबल होता था। अब टीम ने डिसाइड किया कि हम अपनी टीम के नाम पर एक किट लेकर के आते हैं, पैसा सारे थोड़ा थोड़ा डालते हैं और इस किट पर पूरी टीम का अधिकार होगा। इसलिए डिसाइड कर लिया जाता था कि संडे को उस आदमी के घर पे रहेगी, मंडे को उसके घर पे, ट्यूसडे को उसके घर पे, या एक हफ्ता ये अपने घर पे रखेगा, एक हफ्ता वो अपने घर पे रखेगा। और अगर आप कहीं घूमने जाने वाले होते थे तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो किट दूसरे के घर छोड़ जाते थे कि मैं थोड़े दिन रहूँगा नहीं, इसलिए किट टीम को मिलती रहे, इसलिए किट मैं छोड़ के जा रहा हूँ, क्योंकि रिसोर्स टीम का था। ऐसे में उसका लाभ सबको मिला। इसी तरह से जब इंडिविजुअल या प्राइवेट इंडिविजुअल के हाथों ऑनरशिप निकल जाती है इन चीज़ों की, तो ये सारे रिसोर्सेज सोसाइटी या कम्युनिटी के पास आ जाते हैं। सोसाइटी या कम्युनिटी इन सारे रिसोर्सेज को अपने द्वारा कोई ना कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी या कोई ना कोई कॉरपोरेशन बना करके मैनेज करती है, ऑर्गेनाइज करती है ये सारे रिसोर्सेज। इतनी बात समझ में आई? तो सीधा सीधा हमें ये समझ आया कि कैपिटलिज्म से सोशलिज्म में एक ट्रांजिशन है। ट्रांजिशन किस चीज़ की हो रही है? Transition of ownership. There is a transition, transition of ownership. और ऑनरशिप किससे किसको ट्रांजिशन हो रही है? प्राइवेट इंडिविजुअल से कम्युनिटी या सोसाइटी को, पब्लिक को। मालिकाना हक का परिवर्तन हुआ, मालिकाना हक किसी व्यक्ति विशेष के हाथों से निकल गया, सारे समुदाय या समाज के पास चला गया, मालिकाना हक जनता के पास चला गया। कोई पार्क है मोहल्ले की या कुछ भी है, उस पर किसी एक परिवार का राज चलता था, उनके कंट्रोल से उसे निकाला और सारे मोहल्ले को सौंप दी कि सारा मोहल्ला सबके बच्चे इसका इस्तेमाल करें। कई बारी कोई मोहल्ले की आंटी या कोई अंकल पार्क पे बड़ा कब्जा जमाना चाहते हैं तो अपने ही बच्चों को खेलना चाहते हैं, दूसरा कोई आए तो बातें बहुत सुनाते हैं, परेशान करते हैं। धीरे धीरे मोहल्ले वाले अपना संगठन बनाते हैं और कहते हैं कि इनका कंट्रोल हटाओ पार्क से, पार्क सबकी सांझी है। तो आप फिर उन लोगों को क्या कहते हैं, ये कोई प्राइवेट लॉन नहीं आपका, ये पब्लिक स्पेस है। आप ना चाहते हुए भी सोशलिज्म के वर्ड यूज़ करते हो। आप कहते हो यहाँ सबके बच्चे खेलेंगे, ये पब्लिक प्रॉपर्टी, आपका कोई प्राइवेट लॉन नहीं है। आप अपने प्राइवेट लॉन में जाके ऐसी बातें करो।
लेकिन वहाँ पे फिर भी प्राइवेट लोन का ऑप्शन था। Socialism और Communism में तो ये विचार है कि बस प्राइवेट तो ख़त्म ही, ऐसा कुछ है ही नहीं, जो है बस पब्लिक है। तो ट्रांजिशन ऑफ ऑनरशिप हो गया, इंडिविजुअल से प्राइवेट इंडिविजुअल से ऑनरशिप निकल करके चली गई पब्लिक के पास, यानी कि कम्युनिटी और सोसाइटी के पास। ये एक बड़ी चीज होती है। इसको सिंगल लाइन में आप कह सकते हैं कि ये सभी, ये सभी वेल्थ प्रोड्यूस करने के, वेल्थ डिस्ट्रीब्यूट करने के, वेल्थ एक्सचेंज करने के जरिए हैं, means. These are the means, है ना। पैसा कैसे बनता है? जैसे आपके हाथ में मैं कार दे दूँ, एक कार इनोवा, उस कार पे आपने येलो नंबर प्लेट लगा के, येलो पट्टियाँ लगा के जलंधर से दिल्ली चलाते हो, उस कार से आपने क्या प्रोड्यूस कर लिया, क्या बना लिया? पैसा। You are making money from that car. तो मैंने आपके हाथ में क्या दे दिया? एक जरिया पैसा बनाने का। तो what, what should I call it? Means of production. इसे मैं क्या कहूँगा? Means of production. मैंने पैसा बनाने की एक चीज़ आपके हाथ में दे दी। अच्छा, दूसरी बात, कार नहीं दी मैंने आपको, दुकान दे दी, और दुकान से या तो किराया लेते हो या दुकान में बैठ करके जूस बनाते हो, लेकिन दुकान से पैसा बना रहे हो। तो दुकान क्या हो गई, शॉप क्या हो गई? मीन्स ऑफ प्रोडक्शन, पूंजी बनाने का, पैसा बनाने का स्थान, आधार। मैंने आपको दस एकड़ जगह जमीन दे दी, दुकान भी नहीं दी, गाड़ी भी नहीं दी, जमीन दे दी। जमीन से क्या बना रहे हो? पैसा। मैंने आपको फैक्ट्री दे दी, फैक्ट्री से क्या बना रहे हो? पैसा। कुछ नहीं दिया मैंने आपको, ये सब कुछ नहीं दिया इस बार। मैंने आपको सिर्फ एक मशीन दे दी, और वो मशीन है लेज़र कटिंग मशीन, और आप पूरे जलंधर के दुकानदारों की नंबर प्लेटें लेज़र कट कर रहे हो। उस मशीन से क्या बना रहे हो? पैसा। कुछ नहीं दिया, ना पैसा, ना दुकान, ना गाड़ी, ना जमीन। मैंने आपको एक खाना बनाने वाली वो खास रेसिपी दे दी जिसके दम पे मेरा ढाबा चलता था। रेसिपी दे दी, रेसिपी के दम पे आप क्या बना रहे हो? पैसा। ये सब चीज़ें, वो टेक्निकल नो how, वो नॉलेज, वो एसेट्स जैसे कि मशीनें, वो प्रॉपर्टीज, वो फैक्ट्री, वो सारे स्किल्ड वर्कर, ये everything is means of production. तो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन किसी के हाथों निकल के किसी के हाथ चले जाते हैं।
पहले means of production capitalist society में प्राइवेट ओनरशिप के अंदर थे, इंडिविजुअल्स के पास थे। अब मींस ऑफ प्रोडक्शन किसके पास हैं? Public. Community owned means of production, society owned means of production या publicly owned means of production. जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूं, पंजाब में आप अक्सर एक बात सुनते रहते हैं, और वो बात क्या है? आपको कहा जाता है कि ये, ये तो, अ, बादलों की बसेस हैं। कौन सी? इंडो कैनेडियन, है ना, कि ये तो उनकी बसेस है। अच्छा ठीक है, मतलब ऑर्बिट, ऑर्बिट वाली बसें ज़्यादातर आप कहते हैं तो उनकी बसेस हैं। मतलब आप ये रिकॉग्नाइज कर रहे हो कि बसेस पे ऑनरशिप प्राइवेट है, प्राइवेट इंडिविजुअल की ऑनरशिप। अच्छा, दूसरी तरफ आप कहते हो ये एयरपोर्ट जो जाती हैं ये सरकारी बसेस हैं। आपने सरकारी कह दिया वैसे क्योंकि आप टेक्निकली उतना नहीं जानते थे, कहना आप ये जान चाहते थे कि ये तो जनता की बसेस हैं, जनता की बसेस हैं। तो देखो बस वही है, दो बसेस खड़ी हैं बस स्टैंड पे, एक को देखे आपने कहा कि ये तो भाई फलाने फलाने पॉलिटिशियनों की बसेस हैं, और दूसरी को देख करके आपने कहा कि भाई ये तो हमारी सरकारी बस है, इस पे चढ़ेंगे, हमारी सरकारी बस हमारी। तो जो पब्लिक की है, सरकार की बस है, किसकी है अल्टीमेटली? आपकी है, आपकी है। तो बस अल्टीमेटली क्या है? मीन्स ऑफ प्रोडक्शन। बस से बनेगा पैसा। तो इसलिए हो सकता है इस बस का पैसा, इसका टिकट का किराया चार हजार हो, इसका टिकट का किराया चार हजार हो, लेकिन हो सकता है इसका टिकट का किराया सिर्फ ग्यारह सौ या हजार रुपया हो, क्योंकि जनता की बसेस है, जनता ने अपने ही लिए चलाई है, तो जनता अपने ही आपको तो ज़्यादा लूटना नहीं चाहेगी। तो बस की मेंटेनेंस, धुलाई धुलुई, भाड़ा किराया निकल जाए, उतना ग्यारह सौ रुपया बहुत है। जैसे मान लो कि हम ही लोगों ने मिलके किट बैग खरीद लिया, तो हम ये भी तो ड्यूटी लगाएंगे कि इस किट बैग को धोना भी है दो हफ्ते बाद, तो किसी की धोने की ड्यूटी भी लगाएंगे, इसको मेंटेन करना है, फट फुट जाएगी तो ठीक भी तो करनी है, तो उतना का हम लोग फीस भी रखेंगे कि हर महीने हम लोग बीस बीस रुपया फीस डालेंगे जिससे किट मेंटेन हो। ऐसे ही हमने बसेस चलाई, हमने पहले तो हमने बसेस चलाई, फिर उन बसेस को मेंटेन रखें इसलिए एक किराया रखा, और हम ही लोगों ने फैसला लिया औरतों के लिए बस फ्री है, औरतों के लिए बस फ्री, लेकिन प्राइवेट बस तो औरतों के लिए फ्री नहीं है, सरकारी बस फ्री है। तो बस एक जरिया है पैसा बनाने का, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन। लेकिन बस कैसे बिहेव कर रही है ये डिपेंड कर रहा है कि बस का मालिकाना हक किसके पास है, प्राइवेट इंडिविजुअल के पास है या पब्लिक के पास है, गवर्नमेंट के पास है। इतनी बात समझ में आई। दूसरी तरफ एक मीन्स ऑफ प्रोडक्शन आप इसको मान लीजिए हॉस्पिटल, वो प्राइवेट है कि पब्लिक है? पब्लिक हॉस्पिटल अर्थात सरकारी। अब के बाद मैं वर्ड पब्लिक ही यूज करूँगा। ठीक इसी तरह से आप मान लीजिए हिमाचल टूरिज्म, अगर हिमाचल जाते हैं तो होटल्स मिलेंगे दो तरह के, प्राइवेट ऑनर के होटल्स और हिमाचल टूरिज्म के होटल। तो आप कहाँ कहेंगे हिमाचल टूरिज्म के होटल में रुकना है, बिल्कुल वाजिब रेट है। तो इस तरह से मीन्स ऑफ प्रोडक्शन तो वही है, उसका मालिकाना हक अलग-अलग है। कभी प्राइवेट इंडिविजुअल उसे ओन कर रहा है, कभी पब्लिक ओन कर रही है, यानी कि सरकार ओन कर रही है। कैपिटलिज्म से सोशलिज्म में जो परिवर्तन आता है वो मेनली इसी के अराउंड आता है कि means of means of production, means of distribution, means of exchange of what, of goods, means of production of goods and services, means of distribution of goods and services, means of exchange of goods and services private से निकल के पब्लिक में चले जाते हैं। ओके, अब आप कहेंगे sir means of production of goods and services, भाई मेरे पैसा कैसे बनाओगे? कोई गुड या कोई सर्विस ही प्रोड्यूस करोगे? मुँह दिखा के पैसा बनता है, मुँह दिखा के भी पैसा बनता है ना, सेलिब्रिटी हो पर वो भी एक सर्विस दे रहे हो ना, आप में स्टार पावर है ना, आप में स्टार पावर है ना भाई। तो इसलिए किसी ने अपने शो पे आपको बुलाया क्योंकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाहिए अपने शो पे, क्योंकि उसको एडवर्टाइजर मिले हुए हैं। ऐसे में आपकी स्टार पावर उसने यूज़ की है। तो ऐसे में अब टेक्निकल वर्ड एक और यूज़ कर रहा हूँ मैं, मैं अब तक समझा रहा था पैसा बनाना, पैसा बनाने वाली जगह है। असल में टेक्निकल लाइन है मीन्स ऑफ जरिया, मीन्स मैंने जरिया, means of production of goods and services. तो बस एक means of production of what, services. बस क्या आपको देती है? सेवा। और farms, means of production of goods, farms, farms क्या आपको देते हैं? किन्नू। किन्नू क्या है? गुड्स। किन्नू खाते हैं। ओके, तो means of production of goods and, आप जो बताओ मैं प्रूव कर देता हूँ। आप जो आपने बोला कि सर वो जो है किराए की दुकान, तो किराए की आपको दुकान दे दी ना किसी ने, तो दुकान के पे बैठ के क्या काम कर रहे हो? या तो उस दुकान में मैं कोचिंग दे रहा हूँ तो वो दुकान मेरे लिए means of production of services है, और आप उस दुकान पे बैठ करके जूस निकाल रहे हो तो आपके लिए वो means of production of goods है। Means of production of goods, means of production of services. जैसे कि तेल के खदानें, oil mining areas, oil reserves, ये means of production of goods हैं। अब बताओ इसका मालिकाना हक जिसके पास, जैसे अभी अभी आप यहाँ बैठे हो, अभी अभी आप यहाँ बैठे हो, हालत हो सकता है खस्ता हो, लेकिन अभी आपकी हालत बदल सकती है। जैसे उदाहरण के तौर पर अभी अभी मैं आपको वेरका का मालिकाना हक दे दूँ, जेब में चवन्नी नहीं दी मैंने, वेरका दे दिया आपको, वेरका का मिल्क प्लांट। तो आप वहाँ जाते ही पूछेंगे प्रतिदिन वेरका कितना दूध पैदा करता है, गुड्स। वो कहेंगे हुजूर इतना, और उससे कितनी आमदनी होती है इतना, तो आप कहेंगे thank you, वो सब मेरा, आज से वो मेरा। भाई पैसा तो कोई पैदा नहीं ना कर सकता, पैसा बनाता है कोई? पैसा वस्तुओं से और सेवाओं से बनता है। गुड्स या सर्विसेज का जब मार्केट में क्रय विक्रय होता है, सेल परचेज एक्सचेंज होता है, उससे पैसा बनता है। तो हमने पहले लाइन वो वाली इस्तेमाल की कि पैसा बनाने वाले साधन आपके हाथ में आ जाएँगे, सोर्सेज। फिर हमने और तकनीकी रूप में आपको समझाया कि भाई पैसा तो फाइनली किन्हीं गुड्स या सर्विसेज से ही बनता है, मतलब अल्टीमेटली वो साधन आए, क्योंकि कहीं लिखा लाइन यही वाली लिखी होगी, means of production of goods and services. Okay, तो अब समझ आ गया आपको, that's all. मैं आपको ऐसी कोई मशीन नहीं दे सकता जिसमें पैसा बनता है, क्योंकि वो पैसा बोगस होगा ना, वो तो कैंडी फ्लॉस में जो पैसे होते हैं वो वाले होंगे नकली। मैं आपको क्या दे सकता हूँ, कोई शॉप, कोई अड्डा, कोई मशीन, कोई टैलेंट, कोई स्किल्स या कुछ, उसकी मदद से फिर आप पैसा बनाते हो, उन गुड्स या सर्विसेज को एक्सचेंज करते हो मार्केट में और फिर बनाते हो पैसा। सिंपल। ओके, तो इस तरह से कैपिटलिस्ट से सोशलिस्ट सोसाइटी में जब चेंज होती है सोसाइटी, जब सोसाइटी रीऑर्गेनाइज होती है फ्रॉम कैपिटलिस्ट टू सोशलिस्ट, तो means of production of goods and services private से पब्लिक के कंट्रोल में चले जाते हैं, प्राइवेट इंडिविजुअल से सोसाइटी के कंट्रोल में चले जाते हैं, कम्युनिटी के कंट्रोल में चले जाते हैं। ये बात स्थापित हुई? वेरी गुड यार, वेरी गुड, यही बताना चाह रहे तब से। तो अब फ्रेडरिक एंजल, कार्ल मार्क्स ने यही सुझाया कि सारी समस्याओं की जड़ यह है कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है ये फ्यू हैंड्स में कंसंट्रेटेड है। They are concentrated in few hands, कुछ ही लोगों पास सीमित हैं मीन्स ऑफ प्रोडक्शन। हजारों हजारों एकड़ के जिम्मेदार, हाँ? सोचने वाली बात है, एक बूढ़ा सा आदमी और लाख एकड़ जमीन उसकी, ऐसे खुट्टी लेके बैठा हुआ है आँगन में, सोने के चिमचे में खा रहा है। कहते इतना मीन्स ऑफ प्रोडक्शन इसके पल्ले बांधा हुआ है और लोगों से करा रहा बंधुआ मजदूरी। मीन्स ऑफ प्रोडक्शन इसके हाथ से लेके लोगों में दे दो, ताकि ये सोने के चम्मच में ना खाए, स्टील के चम्मच में खाए, और बाकी जमीन पे जुबान से ना खाएं, स्टील के चम्मच में खाएं। तो एक्सट्रीम रिचनेस से एक्सट्रीम पुअर वाली स्टेट खत्म ही कर दो, सबको लगभग लगभग इगैलिटेरियन कर दो, लगभग लगभग समान ले आओ भाई, इज्जतदार जिंदगी दे दो। वो तो तभी होगा जब लाखों एकड़ की जमीन इसके नाक के नीचे से निकाल के लोगों में बांटेंगे। और भारत ने आजादी के बाद जमींदारी एबोलिशन कानून पास करके खुद का समाजवादी होने का प्रमाण दिया कि भारत समाजवादी सिद्धांतों की पालना करता है। इसलिए after, after the enforcement of the Indian constitution, India ने जमींदारी एबोलिशन कानून पास किया, प्लस लैंड सीलिंग कानून लागू किया कि इतनी जमीन से ज्यादा एक व्यक्ति जमीन नहीं रख सकता। ओके, और जो उससे ज्यादा जमीन रखी जाएगी वो जमीन सरकार के पास आ जाएगी और फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे लोगों में। तो तीन स्टेप अपनाए, पहले जमींदारी खत्म करी, फिर इतनी जमीन से अधिक आप जमीन नहीं रख सकते, और फिर जो एक्स-, एक्स्ट्रा जमीन है वो किसके पास आ जाएगी? स्टेट यानी कि पब्लिक सोसाइटी के पास, मतलब दे देनी है उनको हमने, ताकि गरीबी, पिछड़ापन, भुखमरी, असमानता दूर की जाए। ठीक है, पॉवर्टी, बैकवर्डनेस, हंगर, इनइक्वालिटीज दूर की जाए। ये समाजवादी चेहरा था हमारा, भारत ने ये किया। तो ये बिल्कुल वैसा समझने की कोशिश करनी है। तो कार्ल मार्क्स ने बोला कि भाई बस इतना है कि फ्यू हैंड्स में जो कंसंट्रेटेड है means of production of goods and services निकालो, उसको दे दो चुप करके कम्युनिटी को, सोसाइटी को, यानी कि पब्लिक को दे दो मालिकाना हक। कहते ठीक, इट इस, इसको क्या है, सोसाइटी रीऑर्गेनाइज्ड। रीऑर्गेनाइज्ड जैसे अभी ये क्लास कैसे ऑर्गेनाइज्ड है, मैं खड़ा हूं, आप सुन रहे हैं, मैं पोडियम पे हूं, आप चेयर्स पे हैं। This is the way the class is organised. इसको रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं, आप खड़े हो जाओ, मैं बैठ जाता हूं, है ना। तो इसी तरह से समाज का रीऑर्गेनाइजेशन, पहले सोसाइटी वाज ऑर्गेनाइज्ड टूवर्ड्स और around the private ownership of the resources. अब society organised towards and around the public ownership of the resources और the public ownership of the means of production. इसको कहते हैं समाज का पुनर्गठन, रीऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, इस तरह से सोसाइटी उन्होंने कहा रीऑर्गेनाइज करनी पड़ेगी। कहते ठीक है, इससे क्या होगा? कहते करो तो सही, देखना फिर क्या होता है। सोसाइटी इस तरह से रीऑर्गेनाइज करके जितनी भी असमानताएं हैं वो दूर होंगी।
इतनी बात समझ में आई? अच्छा, और इसके लिए उन्होंने तरीका क्या सुझाया था? उन्होंने बोला रेवोल्यूशन करना पड़ेगा, रेवोल्यूशनरी तरीका, क्योंकि जिनके पास ऑलरेडी वेल्थ कंसंट्रेटेड है उनके बहुत भारी निजी हित यानी कि वेस्टेड इंटरेस्ट उनमें समाये हुए हैं, और ऐसे में अपने उन वेस्टेड इंटरेस्ट को पोषित करने के लिए उन्होंने सोसाइटी में वैसा ही सारा का सारा सिस्टम खड़ा किया हुआ है। सिस्टम बोले तो व-, मतलब सारा एडमिनिस्ट्रेशन वैसे ही वर्क कर रहा है, सारा एडमिनिस्ट्रेशन उनकी इस सोच को सपोर्ट कर रहा है, प्रशासन सारा वैसे ही ऑर्गेनाइज्ड है। सेकंड, सारे लॉज वैसे ही काम कर रहे हैं, कानून उन्हीं को समर्थन कर रहे हैं, सारा एडमिनिस्ट्रेशन उनको सपोर्ट कर रहा है, सारे लॉज उनको सपोर्ट कर रहे हैं, स्टेट की सारी फोर्स जो है पावर, पावर उन्हीं के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने में लगी रहेगी। ऐसे में it is not merely the transfer of ownership from one to another, no, ये मात्र मालिकाना हक किसी एक से दूसरे के पास जाना नहीं है। It is the complete reorganize, reorganisation of society, polity, economy of the country. It is the complete reorganisation और complete overhauling of the society, polity, economy of the country. आई बात समझ में? संपूर्ण परिवर्तन करना पड़ेगा, तो इसलिए आपको एक कंप्लीट ट्रांजिशन अचीव करना है कैपिटलिस्ट सोसाइटी से सोशलिस्ट सोसाइटी की ओर, और इसके लिए उखाड़ फेंकना पड़ेगा। There will be friction, there will be struggle. आपको प्रशासन आपके आड़े, आपके रास्ते आएगा, आपको उससे संघर्ष करना होगा। एडमिनिस्ट्रेशन आपको रोकेगी, आपको उसके अपोज करना पड़ेगा। आप कानून आपके रास्ते आएँगे, आपको उन कानूनों को डिफाई करना है, नहीं मानना, अवहेलना नहीं करना। सत्ता शक्ति आपके रास्ते आएगी, आपको शक्ति से उसका जवाब देना है। तो ये सब करना है आपको, आपको क्रांति करनी है, रेवोल्यूशन। मतलब इसका मतलब अभी तक एक चीज जो है वो क्या है, अभी तक कोई एक चीज है ए, ए, ए बोले तो society A, polity A, economy A, अभी तक ए चीज एग्जिस्ट कर रही है, इसका पूरा उलट लाना है, रेडिकल चेंज कहते हैं इसको, पूरा चेंज, रेडिकल, थोड़ा नहीं पूरा। आपको लाना है जेड, पूरा जेड लाना है, Z society, Z economy, Z polity बनानी है। सो, इसलिए रेवोल्यूशन का एक बड़ा अंग क्या होता है, रेवोल्यूशन का एक बड़ा अंग होता है रेडिकल चेंज, कंप्लीट चेंज, पूरा चेंज, थोड़ा बहुत चेंज नहीं, पूरा चेंज। और रेवोल्यूशन का दूसरा अंग क्या होता है, क्विक, बहुत लंबे समय तक सुधार कर करके, रिफॉर्म्स कर करके, इंप्रूवमेंट्स कर करके नको, तुरंत, क्विक, क्विक एंड रेडिकल। लोगों को दो बात पूछी, बोले सौ साल है देने के लिए, ऐसा धीरे धीरे उनकी आत्मा चेतना कानून बदल बदल के लाने का। लोग बोल रहे हैं नहीं इतना तो मर जाएँगे तब तक, आगे की पीढ़ियाँ और अनपढ़ रह जाएँगी हमारी, और गरीब पिछड़े रह जाएँगे तो और बड़े बड़े दास बन जाएँगे, तो हम तो कभी आवाज ही नहीं उठा पाएँगे। और आज आप हैं मार्क्स, कल हो ना हो। कहता तो फिर कहते तुरंत, कहते तुरंत, गुड बॉय। दूसरा एलिमेंट क्या है, थोड़ा बहुत बदल के चलेगा, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत वो लोग बदल जाएँ कि तुमको एक बोटी दे रहे हैं, कल से दो बोटी फेंकेंगे, ऐसा चलेगा? तुमको थोड़ा थोड़ा पढ़ने को देंगे, थोड़ा थोड़ा खाने को ज्यादा देंगे, चलेगा? कहते नो बॉस, ऐसा काहे को, ऐसा नहीं चलने का, हम तय करेंगे हमको कितना मिलने का, क्या पढ़ने का। कहता तो मतलब, कहता पूरा चेंज। कहता तो फिर इसको बोलते हैं रेवोल्यूशन, तैयार हो? कहते हाँ। कहता तुमने मांगा मैंने नहीं दिया, तुमने बोला तुरंत, तुमने बोला पूरा, इसके लिए एक हेडिंग है रेवोल्यूशन, क्रांति। आर you ready? कहते यस। कहते अब मुझसे पूछो कि शांतिमय ढंग से होगा कि संघर्ष होगा, लड़ाई होगी? कहते हाँ पूछ रहे हैं सर बताओ। कहते फिर तुम देख लो कि कितने सालों से उनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, प्रशासन सुनेगा शांति से करने देगा, तुम जाओगे डंडे उठाएँगे, हथियार उठेंगे, कानून सारे तुम्हारे खिलाफ, बल तुम्हारे खिलाफ। तो कहते सर फिर तो संघर्ष होने का, वायलेंट। सो कहते फिर वायलेंट रेवोल्यूशन होगा, go and do it and have your rights, अपना अधिकार ले लो, जाओ। That is the thing. तो जार निकोलास को, जार निकोलास टू को रशिया की गद्दी से उतारा, घसीटा, खत्म किया और रेवोल्यूशनरी मार्क्सिस्ट यानी कि कम्युनिस्ट स्टेट एस्टेब्लिश किया 1917 में व्लादिमीर लेनिन ने, with the help of Bolshevik revolution. तो बोल्शेविक्स ने 1917 में रेवोल्यूशनरी कम्युनिज्म की पालना करते हुए रशिया को पहला रेवोल्यूशनरी कम्युनिस्ट स्टेट बनाया, द सोशलिस्ट रशिया, जो 1921-22 से यूएसएसआर कहलाया, Union of Soviet Socialist Republic, USSR. Okay, that was Lenin जिसने ये किया। कंट्रोल प्रोलेटेरिएट्स के हाथ में आया, बार्जुआस खत्म हो गए।
Is that clear? तो सोशलिज्म से, कैपिटलिज्म से सोशलिज्म में ही जाने में ये चीजें काम, काम आती हैं। ऐसे आप एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में बदलाव हुआ आपका, इतनी बात समझ में आई? Socialism Communism का भी फर्क समझेंगे, पर पहले मोटा मोटी ये समझ में आया क्या हो रहा है? तो अब मैं आपसे आज के बाद पूछता हूँ, अब उस रशिया में आपसे पूछता हूँ, आप सारे आंसर देंगे, मैं कुछ रटवाऊँगा नहीं, मुझे जवाब दीजिए। फार्म्स किसके होंगे, किसी आदमी के होंगे या समाज के होंगे? समाज के फार्म्स होंगे। ओके, चलो आपने बहुत अच्छा आंसर दे दिया कि समाज फार्म्स को कंट्रोल करेगा। ओके ठीक है, तो फार्म्स के फार्म्स जो हैं वो समाज के होंगे, सोसाइटी के होंगे। अच्छा, सोसाइटी तो बहुत बड़ी होती है, सोसाइटी तो बहुत बिग होती है, हर समय हम सब नहीं उपलब्ध रह पाएँगे उन फार्म्स को देखने के लिए, काम करने के लिए। तो कैसे फार्म्स को who will manage then, who will manage then? तो आप लोग क्या करेंगे, समझो इस बात को। आप लोगों की लड़ाई कोई फार्म्स को कब्जा किया, कोई फैक्ट्री कब्जा की, इतनी छोटी लड़ाई नहीं थी। आप लोगों ने एक सिस्टम को एक नए सिस्टम से रिप्लेस किया है, तो आप लोगों ने एक नया सिस्टम खड़ा किया है। ये सिस्टम कौन सा है? सोशलिस्ट सिस्टम है। और इस सिस्टम से नई गवर्नमेंट एग्जिस्टेंस में आई, that is new government. और उस गवर्नमेंट की आया नया सिस्टम ऑफ गवर्नेंस, नया तरह का प्रशासन, नया तरह का शासन। शासन प्रशासन बदल गया, वो कौन सा हो गया? समाजवादी तंत्र, सोशलिस्ट सिस्टम। तो वैसे ही गवर्नमेंट गवर्नेंस। तो ऐसे में सबसे पहले आप सबका पब्लिक का फोकस क्या रहने का, पब्लिक का फोकस रहने का सिस्टम बनाने का। सिस्टम को नाम दिया सोशलिस्ट। उसके तहत आप सब क्या करेंगे, एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट बनाने का। और सोशलिस्ट गवर्नमेंट को आप बना देंगे custodian of all the resources. तो ऐसे में आपका है एक अपना, आपका है एक अपना नेशन। डन है Amrit, you have your nation, the Russian nation. Amrit ने बनाया रशियन नेशन, ओके। उस नेशन में अमृत ने बनाया सोशलिस्ट सिस्टम। उस नेशन में अमृत ने सोशलिस्ट सिस्टम बेस्ड बनाई government and the model of governance. तो ऐसे में उस नेशन में र-, अमृत ने उस गवर्नमेंट को सारे रिसोर्सेज का, यानी कि ऑल मीन्स ऑफ प्रोडक्शन का कस्टडियन तय, तय कर दिया, कस्टडियन तय कर दिया। तो ऐसे में वो सारे रिसोर्सेज नेशन के हो गए इनडायरेक्टली। तो सारे रिसोर्सेज के बारे में कह सकते हैं नेशनलाइज्ड हो गए।
So all resources were nationalised, nothing was privatised. कुछ भी प्राइवेट नहीं बचा, सबका राष्ट्रीयकरण हो गया, सब नेशनलाइज्ड हो गया तुरंत। आई बात समझ में? क्लियर हुआ? अब ये जो नेशनलाइज्ड सिस्टम ऑफ रिसोर्सेज है, इसमें बैंक नेशनलाइज्ड, इंश्योरेंस नेशनलाइज्ड, खेत नेशनलाइज्ड, फैक्ट्रीज नेशनलाइज्ड, सब नेशनलाइज्ड, सबका राष्ट्रीयकरण कर दिया। मतलब सब सरकार को, सरकार के हवाले। Who is the custodian of everything? सरकार। अब कस्टडियन से वर्ड निकाल देते हैं, who is the controller? Control कौन कर रहा है? सरकार। तो सब पे मालिकाना हक एक तरह से इनडायरेक्टली किसका आ गया? सरकार का। सब किसके हो गए? सब महकमे, सब कामकाज, सब किसका? सरकार का। सरकार के वाया इनडायरेक्टली किसका? जनता का, पब्लिक। इस सरकार किसने बनाई? पब्लिक ने। और सरकार किस विचारधारा पे चल रही है? समाजवाद। तो सरकार को ये सब पब्लिक ने बोला करने को, तो पब्लिक के बिहाफ पे ही सरकार ये सब कर रही है। जैसा बिल्कुल उदाहरण के तौर पे ये पूरी क्लास है, ये पूरी क्लास ने मिल करके एक गाड़ी खरीदी और सारी क्लास ने मिलकर के गाड़ी खरीद करके मेरे को बोला कि सर आप जो हैं हम लोगों के द्वारा बनाई एक सरकार है, हम लोगों के लिए आप इस गाड़ी को बेस्ट मैनर में यूज करो। तो मैं आप लोगों के लिए उस गाड़ी को यूज कर रहा हूं और रोज उस गाड़ी से द-, तीन हजार कमा करके ला करके आप लोगों को दे रहा हूं। तो वो गाड़ी मैं ओन कर रहा हूं या आप ओन कर रहे हैं? पब्लिक। तो गाड़ी क्या हो गई? Publicly owned. मैं तो बीच में क्या हूं? एक ऑर्गेनाइजेशन हूं, आपके द्वारा दी गई व्यवस्था हूं। क्योंकि कोई ना कोई तो फार्म्स को, फैक्ट्रीज को, माइंस को कोई तो मैनेज करेगा। We need some sort of organisation, we need some sort of institutions. वो ऑर्गेनाइजेशंस, वो इंस्टीट्यूशंस, वो लॉज कहां से आएंगे? For that we need some sort of system. What kind of system? The economic, social and political system. And that system is a socialist system. So we have developed a socialist state, a socialist nation. हमने एक समाजवादी समाज बना के एक समाजवादी राज्य बना लिया, the socialist state of Russia. Okay, तो राज्य समाजवादी हो गया। इतनी बात समझ में आ गई? ऐसे में उस गाड़ी जो मुझे जिम्मेवारी, सिर्फ बीइंग सरकार आपने मुझे वो गाड़ी मैनेज करने को कहा है, उस गाड़ी से तीन हजार रुपया जो आता है वो मैं क्या करता हूँ, आप मुझे सिर्फ उस गाड़ी को मैनेज करने के लिए जो मिल बांट करके सब तय किया है, मेरी फोर हंड्रेड रुपीज़ आपने सैलरी तय की है पर डे, रोज तीन हजार मेरे को मिल रही है सिर्फ सैलरी।
मेरी नहीं है वो, मेरी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है, मैं प्रॉफिट्स नहीं ले रहा हूँ उसके। I am having access to the salary only. तो मैं फिर क्या हुआ, जनता का ही नौकर हुआ ना, सेवा हुआ, सेवक हुआ ना। I am a public servant only, I am सरकार ओनली। छब्बीस सौ रुपया जो बच रहा है गाड़ी का किधर जाने का, आप लोगों ने मुझे बोला है कि चुप करके छब्बीस सौ रुपया जो नेशन का, यानी कि जो इंडियन रशियन स्टेट का खजाना है, ट्रेजरी, ट्रेजरी में डाल दे जाके। ट्रेजरी किसकी है? जनता की। छब्बीस सौ रुपया उसमें डाल दे। मैंने बोला ठीक है, मैंने छब्बीस सौ रुपया ट्रेजरी में डाल दिया। छब्बीस सौ रुपये का ट्रेजरी में डालने के बाद क्या हुआ? स्कूल में, हॉस्पिटल में, फैक्ट्री में वो छब्बीस सौ रुपया जाके लग गया। और उस स्कूल में आप सबके बच्चे आके पढ़ेंगे एकदम चिल। उस हॉस्पिटल में सबको बराबर इलाज मिलेगा एकदम चिल। फैक्ट्री में नौकरी सबको मिलेगी एकदम चिल। सब हो गए चिल चिल। समाज ने अपने देश के रिसोर्सेज बोले तो गाड़ी अपने ही लाभ के लिए इस्तेमाल कर लिया। That's all. कोई प्राइवेट नहीं, कोई कुछ नहीं। लेकिन पहले क्या होता था, गाड़ी एक प्राइवेट आदमी की, गाड़ी एक प्राइवेट आदमी नहीं, एक आदमी को उसने कब्जा करके अपनी गाड़ी का ड्राइवर बनाया, उसको क्या देगा, दस बीस रुपया दिहाड़ी, बस जिंदगी जीने लायक, सांस लेने लायक कुछ, कि दस बीस रुपए में कुछ उबला चावल खा लेना रोज का। ऐसे में वो गाड़ी चला के रोज कमाता है तीस हजार रुपया, मतलब ले दे करके उस आदमी को बचता है उनतीस सौ अस्सी रुपए। उनतीस सौ अस्सी रुपए उसके खुद के प्राइवेट, प्राइवेट सब बांटेगा अपने घर वालों में जाके, कहेगा जाओ चिल मार लो। तो चिल कौन मार रहे हैं? सिर्फ उसके फैमिली के तीन मेंबर, बाकी सब लोग मुंह देख रहे हैं उसका। लेकिन अब बिल्कुल सिनेरियो चेंज, वो आदमी हटा लिया, गाड़ी ले ली समाज ने, समाज ने अपने नाम पे काम पे लगा दी गाड़ी, उसके ऊपर प्लेट लगा दिया, it is public property, और वो गाड़ी चल रही है, कमा तीन हजार ही ली है, और सारा पैसा वापस आया। समाज ने अपने लिए सारी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस खड़ी कर ली, स्कूल, कॉलेज, हर सड़कें, बिजली, हॉस्पिटल, सब कुछ, और उसमें सब जा रहे हैं, अपना विकास कर रहे हैं। सबको पढ़ाई मिलेगी, सबको विकास, सबको इलाज, सब प्रगति करेंगे। ऐसा आइडिया रहता है सोशलिज्म में, ऐसा आइडिया रहता है कि ऐसा होगा। ओके, इस तरह से कितना बड़ा फर्क दिखा means of production private individual के हाथों निकल के पब्लिक हाथ में जाने से। कैसे तीन हजार रुपए एक फैमिली से निकल के सारे देश समाज के पास आ गया।
कैसे सरकार सिर्फ एक कस्टडियन है, ना कि मालिक है रिसोर्सेज की। जबकि मालिक होता तो मुनाफा खुद रखता। सरकार सिर्फ एक कस्टडियन है, ऑर्गेनाइजर है, मैनेजमेंट बॉडी है, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर रही है, रूल एंड रेगुलेशन आपकी इच्छा के मुताबिक बना रही है और आपके देश के रिसोर्सेज आप ही के कही कहे मुताबिक मैनेज कर रही है। सब कुछ आप ही हैं, you are सर्वे सर्वा। That is socialism, समाजवाद। इस तरह से पूरी तरह से एक सोसाइटी पिछले दिन तक कैपिटलिस्ट सोसाइटी थी, आज सोसाइटी पॉलिटी इकोनॉमी सब कैपिटलिस्ट, आज सोसाइटी पॉलिटी इकोनॉमी सब सोशलिस्ट। इतनी बात समझ में आई? ये होता है बुनियादी अंतर कैपिटलिज्म और सोशलिज्म के बीच। ऐसे ट्रांजिशन हो जाता है। मंडे को कैपिटलिस्ट सोसाइटी और संडे को, ट्यूसडे को एकदम सोशलिस्ट हो गई, सब बदल गया। मंडे को उस दुकान में आकर के बैठते थे एक प्राइवेट मालिक, ट्यूसडे को वहां पर अब कोई प्राइवेट मालिक नहीं है, वहां आके बैठा है कर्मचारी, और कर्मचारी को पूछा कौन है, उसने अपना बैच दिखा दिया कि मैं इस कॉरपोरेशन का इस एग्जाम दे करके बना हुआ ये कर्मचारी हूँ, मेरी तीन सौ रुपया तनख्वाह है, ये दुकान सरकारी है, मैं सरकार के लिए सामान बेच रहा हूँ, सारी कमाई खजाने में जाती है और खजाने से सब कुछ उन संस्थाओं में जाता है जो देश के लोगों ने चुनी है कि हमारे लिए बननी चाहिए। लेकिन पहले मकान दुकान के मालिक बैठ रहे हैं और दुकान के मालिक ने बोला सारी कमाई सारा मुनाफा मेरी जेब में जाता है, that's all. तो दुकान में सिर्फ हमने मालिकाना हक बदल दिया, माहौल बदल गया, सिस्टम बदल गया। स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाने वाले बच्चों के लिए पढ़ाइयाँ, बसें एकदम फ्री, बसें फ्री। लेकिन प्राइवेट इंडिविजुअल की जब बसें थी वो कहता था एक आदमी को फ्री नहीं मिलेगा, कुछ फ्री नहीं है, लेकिन यहाँ पे फ्री। कॉलेज क्योंकि सोशल सर्विस से जुड़ा है, हॉस्पिटल सोशल सर्विस से जुड़ा है, इसलिए एकदम मिनिमलिस्ट पैसे पर इलाज, just to maintain the college university. लेकिन प्राइवेट जब था तो वो आमदनी के बड़े अड्डे थे, बड़े अड्डे। वर्ल्ड नाम के साथ, स्कूल के नाम के साथ वर्ल्ड, इंटरनेशनल, नेशनल, आकाश पाताल लोक, पता नहीं क्या। फीस कितना, दस हजार महीना, बारह हजार महीना, किससे पढ़वा रहे हो, इधर लाओ देखें जरा। That is the system. लेकिन इधर पढ़ाई टॉपम टॉप, काम टॉपम टॉप, लेकिन फीस एकदम मिनिमलिस्ट, सिर्फ खर्चा मात्र थोड़ा बहुत इंस्टीट्यूट मेंटेन हो जाए उतना ही फीस, लेकिन टॉपम टॉप पढ़ाई मिल रही है आपको। सारे पढ़ रहे हैं, सारे प्रगति कर रहे हैं। इतना सा ही फर्क आ गया मालिकाना हक में बदलाव आने से।
आई बात समझ में? अब एक गली में चार परिवार हैं और चारों परिवार में जितना जितना टैलेंट है, जो जो उनकी एबिलिटी है, उस हिसाब से उन्होंने खेत में, फैक्ट्री में, बैंक में, रेलवे में अप्लाई किया है, उस उस हिसाब से उनको काम मिल गया है, अपना अपना सैलरी ला रहे हैं और बुनियादी सेवाएँ सब अपनी फैमिली को दे पा रहे हैं। सबको छुट्टियाँ मिल रही हैं, बच्चों को घुमाने जाने के लिए लीव एंड फेयर कंसेशन मिल रहा है, एंटरटेनमेंट का भत्ता मिल रहा है, सबको अच्छा अच्छा सब मिल रहा है। आई बात समझ में? सबकी नौकरी सिक्योर है, इंश्योर्ड है, एकदम ओके रिपोर्ट है, क्योंकि रेलवे, बैंक, फैक्ट्रियाँ, खेत अब सब पब्लिक ओन्ड, पब्लिकली ओन्ड हैं और किसकी कस्टडी में दे रखे हैं? सरकार की। Everything is nationalised. आइए अप्लाई कीजिए और लीजिए। किसी के परिवार, किसी के बच्चों के लिए अब पहले क्या था, बाप का बेटा, बेटे का बेटा, बेटे का बेटा गद्दी पे बैठेगा। ब्याज का काम है, फाइनेंस का, बाप का बेटा, बेटे का बेटा, बेटे का बेटा। फैक्ट्री, बाप का बेटा, बेटे का बेटा, बेटे का बेटा। बेटी भी नहीं घुसाते, सोचो कितने पेट्रियार्कल हैं। खेत, बाप का बेटा, बेटे का बेटा, बेटे का बेटा, सब जगह बाप बेटा बेटा बेटा। लेकिन अब, अब बाप नहीं, जनता। फैक्ट्री जनता, सब कुछ जनता, और जनता के कंट्रोल में है अब सब। और ऐसे में आपके बाप के बारे में इंश्योर करना जरूरी नहीं है वहाँ पे आपको नौकरी देने से पहले। चुप करके आइए, एग्जाम है, दीजिए, लीजिए, जाइए, एंजॉय, जाइए, काम लीजिए, काम करिए। देश का है, देशवासियों को मिल गया, ऐसा। जाइए जलंधर किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर जाके बोलिए मुझे एमडी का सीट दे दीजिए, जाइए बोलिए, बोले उठा के इतनी दूर फेंकना कभी वापस ना आए सड़क पे। लेकिन चैलेंज करता हूँ अभी, अभी चैलेंज कर रहा हूँ मैं, देश के सभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बैंक्स के एमडी कौन है? आप सबके माता पिता, आम परिवार के लोग, जाओ पता करो कैसे they are nationalised banks. आई बात समझ में? That is the thing. सभी कॉर्पोरेशन निकालो, सभी कॉर्पोरेशंस निकालो, वेरका निकालो, मार्कफेड निकालो, सभी कॉर्पोरेशंस, कोऑपरेटिव सोसाइटी निकालो, पूरा पता करो ऊपर एमडी पोजीशन पे कौन बैठे हैं। आप सबके पर रिटायर होते हैं उस पोस्ट से, ऐसे आप बोलते हैं एमडी रिटायर्ड है, फिर कोई और बैठेगा वहाँ पे आप। लेकिन बताओ कभी आपने एक ऐसा बोला हो कि वो फलानी फैक्ट्री से मेरे पापा एमडी रिटायर हैं, मतलब ही नहीं, लेना देना कोई नहीं। बहुत ज्यादा तो chief executive officer, manager, general manager, that's all, खत्म कहानी। और उसकी भी तनख्वाह में और मालिक की तनख्वाह में जमीन आसमान का फर्क है। समझ रहे हो ना ये system? This is the difference कि प्रोपराइटरशिप किसके पास चली गई, प्राइवेट प्रोपराइटर से निकल के पब्लिक के पास।
सब बदल जाता है इससे, एकदम चेंज हो जाता है सब। अब व्यक्ति से व्यक्ति एक्सप्लॉइट नहीं हो रहा है। अब प्यून प्यून की जॉब जॉब पे जो ड्यूटी है, प्रोटोकॉल है, वो निभा रहा है। उसके हायर वाला उसे एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता कि शाम को मेरे घर आ जाना और जूते चमका देना। वो कहेगा why why should I do that, मेरे पाँच बजे तक मेरा वर्किंग आवर्स हैं। तो जब सरकारी बैंकों में क्लर्क पौने पाँच बजे उठ के जाने लगते ना, आपके कोई नून तो लगे ही होंगे बैंकों में, उनसे पूछा करना कि प्रोबेशनरी ऑफिसर्स कभी उन्हें रोक पाते हैं? कभी नहीं। पाँच बजे टिफिन उठा लेते हैं, कहते जा रहे हैं, वो कहते मतलब जा रहे हो फाइल, कहते वो कल, हाँ कल, कल फाइल देख लेना, कल देख लेना। वो छः छः बजे तक बैठे रहते हैं। लेकिन प्रोबेशनरी ऑफिसर अपना पौने पाँच बजे बस ओके, पौने पाँच बजे ऐसे फाइल बंद। वो क्लर्क, इन प्रोबेशनरी ऑफिसर ऐसे नहीं कह सकता आज सात बजे तक अगर नहीं बैठे कल हिसाब किताब ले जाना आके, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन प्राइवेट जॉब में क्या होता है, इधर हिसाब किताब कर दो, इसका हिसाब किताब कर दो, ये डायलॉग फेमस होता है ना। लेकिन वहाँ पे आप उसे भी नहीं कह सकते कि ऐसा है, आपके मैडम जो है आज वहाँ पार्लर गई हैं, उन्हें पिक करके वहाँ छोड़ दो और बच्चों को स्कूल से ले आओ। आप कहेंगे what is this nonsense, आप भी सरकारी मुलाजिम हैं, मैं भी सरकारी मुलाजिम हूँ, we both are servant to the masses ना, गवर्नमेंट है ना। You are my senior not my boss, you are my senior. तो the word is senior not boss. Here there are no boss, bosses नहीं होते यहाँ पे, सीनियर्स होते हैं, जूनियर्स होते हैं, वो पोजीशन वाइज सीनियर जूनियर। तो सीनियर कुछ कह रहा है ये करो, तो और वो आपके प्रोटोकॉल में नहीं है, आपको नहीं करना, आप कहेंगे I will not do that, वो कह रहा है स्टिल करो, आप कहेंगे okay give me in writing, if it is institutional command writing में दे दो। लिख नहीं सकता वो, क्योंकि वो खुद अधिकारी नहीं है ना आपको ऐसी कमांड देने का। लेकिन उसने आपको ये कहा है, आपकी जॉब का वर्क है और आप नहीं कर रहे हो, तब वो जरूर लिखेगा आपके बारे में कि इसको ये काम दिया था, तब वो आपको ही कहे, आप कह रहे हैं मैंने नहीं करना, तो वो आपको तब ये कहेगा कि मैं लिख के दे रहा हूं, इसको एक्नॉलेज कर दे, फिर साइन कर दे कि तूने नहीं करना। आप कहेंगे मैंने साइन भी नहीं करना, फिर वो कहेगा कोई बात नहीं, मैं ऊपर से एक्नॉलेज करा देता हूं। तो ना तो आपको आपके एरिया से बाहर काम करने को कह सकता है, ना आप उसे मना कर सकते हो अपने एरिया में जो काम है उसे करने से। तो इसको कहते हैं system of hierarchy, system of command based work. सबकी अथॉरिटी तय है, सबकी अटॉर्नी तय है, सबको कमांड्स क्लियर कर दी गई हैं, सबकी ट्रेनिंग तय है और सबको बता दिया किस किस क्षेत्र में रह के। उसके बाद आउट ऑफ वे जाके वो फेवर करते हैं एक दूसरे को, अलग बात है, लेकिन बाकी सब क्लियर है।
गलत एफआईआर नहीं लिखने का उसने तो नहीं लिखने का, वो नहीं लिखेगा, वो कहेगा सर मैंने नहीं। फिर उसको कहेंगे इसको छोड़ यार, तू एफआईआर लिख यार। हाँ उसने नहीं लिखी, क्या हो जाएगा उसका, दोस्तियां करना छोड़ देंगे उसके, क्योंकि बॉस नहीं कोई। लेकिन पहले क्या सिस्टम, जमींदारी, बेगारी का सिस्टम, बंधुआ मजदूरी, क्या कहेंगे, चल जूता साफ कर, गुलामी कर रहे हैं। तो ऐसे में लोग क्या कहते हैं, तुम्हारे गुलाम नहीं है, समझ आई, सरकारी नौकरी है, किसी गुलामी नहीं है ये। ये लाइनें बहुत फेमस हुई हैं समाज के अंदर। तो इसलिए लोग कहते कहते इज्जत की खाएंगे, कम खाएंगे, पर सरकारी नौकरी में खाएंगे यार, इज्जत की खाएंगे, कम खाएंगे। अब वो खुद अपनी बेइज्जतियां कराते हैं पाँच सौ हज़ार लोगों से ले लेके, फिर बाद में गालियां सुनते हैं, वो अलग बात है, मत कराएं। तो उनकी बेइज्जती करने की हिम्मत नहीं है किसी की। अगर, अगर आपको ये देखना है तो मैंने तो क्लर्क बोला बैंक का, उसको छोड़ दीजिए। बैंक में सब स्टाफ होता है एक, सब स्टाफ ऑफिस वर्क करने के लिए, जाके पता कर लीजिए उसे ही कुछ बोल पा रहा है कोई कि नहीं, पता कर लो जाके, जाके बैंक में देख लेना। फिर सब स्टाफ पूरा अपना वहीं बैठा है कुर्सी पे, उसका काम नहीं है ना। क्लरिकल मेडल का मैडम का काम है फॉर्म वॉर्म भरना। उसको एक आ, लेडी ने आके कहा कि बेटे पुत फॉर्म भर दे, वो कह रहा हाँ जी फॉर्म भरा जाएगा आपका, मैडम इनका फॉर्म भरो। वो कह रही यार दिनेश तू देख लेना यार भर दे। तो मैडम मेरा तो काम नहीं है वो, आप देखो। वो कह रही यार कभी नहीं मानता तू, ऐसा कह सकती लेकिन ये नहीं कह सकती बताऊं तुझे, करूं फोन अभी तेरे सर को, और तेरे हिसाब किताब, ये कहानी। लेकिन इधर प्राइवेट जॉब में एक ड्राइवर रखा है घर में, ड्राइवर ना रख लिया भाई, बंधुआ मजदूर ही रख लिया। ड्राइवर गाड़ियां भी धो रहा है, ड्राइवर सारे लिफाफे उठा रहे हैं, ड्राइवर बच्चों को रिझा भी रहे हैं, खिला भी रहे हैं, ड्राइवर लड़ाइयां भी सुलझा रहे हैं घर की, ड्राइवर ही सब रातों रातों हॉस्पिटल भी ड्राइवर ही रुक रहे हैं। ऐसे में आदमी कहता है यार ऐसी प्राइवेट ड्राइवरी से अच्छा सरकारी ड्राइवर बन जाओ कहीं। This a thing. और सरकारी ड्राइवर लोको पायलट है कि नहीं, ट्रेन चलाने वाले पायलट नीचे उतर गए रेलगाड़ी से, कहते थोड़ा चाय नाश्ता, गाड़ी छोड़ दी, इग्निशन ऑफ नहीं किया है, दौड़ा दी ऊंची बस्ती तक पठानकोट से लेके, <laughs> कहते चलने दो। ऐसा सिस्टम। लेकिन उस पर भी जांच के आदेश दिए गए हैं, जांच होगी, उसका पक्ष पूछा जाएगा। लेकिन प्राइवेट होता तो जांच जूंच के आदेश कहाँ होते हैं, खत्म। तो बॉसगिरी नहीं है, माने सोशलिज्म, मालिकाना हक सब। तो जो जिस जिस पोजीशन पे है, याद रखो, जो जिस जिस पोजीशन पे है वो उतना उतना मालिक है रिसोर्स का। तो here all are bosses.
If no one is boss then all are the bosses, और the second scenario is no one have that bossगिरी, all are junior and seniors, that's all. आई बात समझ में? This is the transition from capitalism to socialism. तो ये मोटे मोटे बदलाव इतने समझ आ गए? कैपिटलिज्म से सोशलिज्म की तरफ जाने का ये बदलाव समझ आया? भारत ने 1969 में 14 बैंक नेशनलाइज किए थे, उसके पहले मेजॉरली बैंक्स प्राइवेट थे, we have nationalise them. आई बात समझ में? मतलब हमने सरकारी बैंक खोले तो नहीं, नेशनलाइज किए हैं हमने। बैंक तो सारे प्राइवेट लोगों ने खोले थे पहले, पीएनबी, बैंक ऑफ इंडिया सब पहले ही खुले हुए हैं। हमने इनका राष्ट्रीयकरण कर दिया था, नेशनलाइज कर दिया था। और उसी नेशनलाइजेशन के वजह से हुआ कि जिन ग्रामीण इलाकों में कोई मुनाफा नहीं है, मैं आपको चैलेंज करता हूं आज भी आप देश के हर ग्रामीण इलाके में बैंक पाएंगे और वो सरकारी होगा। लेकिन जहां से भी अच्छी खासी कमाई होती है उस रोड पर आपको चार-चार प्राइवेट बैंक मिल जाएंगे। क्योंकि प्राइवेट बैंक क्योंकि उसके लिए मुनाफा जरूरी है तो वो वहां नहीं जा पाएगा। लेकिन समाजवादी राष्ट्र है अगर, तो उसके लिए सेवा जरूरी है और लोगों को बैंकिंग सेवा देनी है, तो जहां मुनाफे नहीं भी हो रहे, नुकसान में ब्रांच चल रही है, वहां भी ब्रांच खोलनी है, क्योंकि motive is to serve the people. तो वहां पे कर्मचारी बैठे हुए होंगे, कहेंगे नुक्स ब्रांच घाटे में चल रही है, हर महीने बीस हजार का घाटा चल रहा है, वो तो सरकार है जिसने ब्रांच चलाई हुई है, कुछ है नहीं इस ब्रांच में, लेकिन फिर भी ब्रांच है। क्यों है? क्योंकि लोगों को फाइनेंशियली इंक्लूड करना है। It is the concept of financial inclusion. लोगों को फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस देना जरूरी है, इसलिए वहां तक सरकार पहुंची हुई है, क्योंकि हमने अपने लिए ये व्यवस्था की है। वरना प्राइवेट प्लेयर तो नहीं आएगा, थोड़ा समय लॉस हुआ निकल जाएगा। ओके, सो इसलिए बहुत सी organisation there are, they are in losses, still they are working. Why? The motive here is to provide social justice, not to make profits. सामाजिक न्याय करना उनका उद्देश्य है, मुनाफे कमाना नहीं। जैसे हमारे तकरीबन स्कूल, तकरीबन सरकारी स्कूल तो घाटों में ही है एक तरह से, लेकिन उनका उद्देश्य मुनाफे कमाना नहीं है, सामाजिक न्याय करना है। सामाजिक न्याय मतलब सभी शिशुओं को, बालकों को, बालिकाओं को शिक्षा का अधिकार सुनिश्चित करना। To ensure the right to education to everyone, it is the responsibility of the Indian nation. That's why schools are there. And the government of India bearing the losses for that, or the state governments in fact. Because here profit and losses matter नहीं कर रहे हैं, समान समाज, एगैलिटेरियन सोसाइटी, वो जो पिछड़े हैं, गरीब हैं, डिप्राइव्ड हैं, अगर उन्हें मुनाफा नहीं कमा रहा स्कूल ये कह के छोड़ दिया जाता तो वो कभी जीवन में आगे ना आ पाते। उदाहरण ए पी जे अब्दुल कलाम है, जाइए उनकी लाइफ स्टोरी पढ़िए तो आपको पता चलेगा कि शिक्षा व्यक्ति को कैसे बदल सकती है। बस एक अवसर मिलना चाहिए।
और वो राष्ट्रपति पद तक तो पहुँचे तो बड़े अलग अलग बात है, वो छोटा विज्ञान के क्षेत्र में उन्होंने क्या दिया पता करो। The contribution made by him in the field of science and technology that you need to study. Okay, सिर्फ इतना ही हुआ कि एक व्यवस्था है शिक्षा की कल्याणकारी, that is the thing. हो सकता है स्कूल बड़ा घाटे में हो, लेकिन अगर कैपिटलिज्म होता भूल जाओ, फिर भूल जाओ, फिर स्कूल कॉलेज पहुँचते, कोई ना कोई वेस्टेड इंटरेस्ट होता, या तो मिशनरी विचारधारा में कन्वर्ट, कन्वर्ट करने का विचारधारा होता, लेकिन इधर सरकारी, सरकारी स्कूलों में जाते हो कन्वर्ट करते हैं, आपको कुछ कहते हैं, ऐसा समझाते पढ़ाते कि ये बन जाओ, वो कहते हैं बंदे बन जाओ चुप करके, ठीक है, पढ़ लिखे बंदे बनो, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, ये वो समझाते हैं ऐसा। तो मोटा मोटा अब इतना समझना चाह रहा हूं आप सबसे, ब्लड के अंदर फ्लो होने लगा है कि कैपिटलिज्म से सोशलिज्म जब होते हैं तो क्या होता है, किस चिड़िया का नाम है ये, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन वाली लाइन अब दिमाग में फिट हो गई है कि उसका कंट्रोल इधर से उधर जाने में ऐसा क्या ही हो जाएगा। और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन में मीन्स जरिया of production of what, goods and services, और गुड्स एंड सर्विसेज से ही बनता है पैसा, तो मतलब मनी मेकिंग कंट्रोल किसके हाथ में है, प्राइवेट या जनता? ये बड़ा सवाल था। हो गई सोसाइटी रीऑर्गेनाइज। अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें ये समझने की ज़रूरत है फाइनली कि हमने ये तो कह दिया कि सोशलिज्म और कम्युनिज्म में जो ऑनरशिप है, ऑनरशिप ऑफ द रिसोर्सेस, या सिंपल कहानी ownership of the means of production, means of production of goods and services, यानी कि the pathways of making money या means of making money, means of making money या मीन्स ऑफ क्रिएटिंग वेल्थ, इनकी ऑनरशिप या इनका कंट्रोल सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म में किसके पास है? It is with the public, public, not with the private individual. Private individual के पास ये नहीं होता, पब्लिक के पास होता है ऑनरशिप या कंट्रोल ऑफ द रिसोर्सेज या of the means of production, यानी कि मीन्स ऑफ मेकिंग मनी या क्रिएटिंग वेल्थ। ओके, यानी कि वो सभी गुड्स एंड सर्विसेज जिनकी मदद से पैसा बनता है, उन गुड्स एंड सर्विसेज पे कंट्रोल या उनकी ऑनरशिप सोशलिज्म और कम्युनिज्म में पब्लिक के पास होती है, प्राइवेट इंडिविजुअल्स के पास नहीं होती है। ये हमने अब तक समझ लिया।
ऐसे में हमारे दिमाग में कुछ सवाल आ रहे हैं और वो सवाल ये आ रहे हैं कि फंक्शन कैसे करता है सोशलिज्म और कम्युनिज्म, इसका फंक्शन पॉसिबल कैसे होता है। तो आओ इसका फंक्शन समझाते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से। फंक्शन कैसे करता है? सपोज करिए कि आप एक नेशन है, मैं इस नेशन के तौर पर एग्जाम्पल ले लेता हूँ रशिया का। कैसे काम करेगा सोशलिज्म? सोशलिज्म कैसे काम करता है इसको समझने के लिए हम ये समझें पहले कि इसी रशिया में कैपिटलिज्म कैसे काम कर रहा था। सपोज करिए कि कैप रशिया में एक फैक्ट्री है और एक खेत है। This is farm and this is factory. अगर तो कैपिटलिज्म है, पूंजीवाद है, तो ये फैक्ट्री और ये फार्म, इन दोनों का जो ऑनर है वो कोई ना कोई इंडिविजुअल होगा, कोई व्यक्ति होगा, प्राइवेट ऑनरशिप। ऑनर क्या होगा? Private individual. That is simple language में प्राइवेट ऑनरशिप होगी। डन। जैसे आज, आज आप लोग अपने आसपास देखते हैं, खेत किसी एक आदमी के हैं, एक परिवार के, फैक्ट्री किसी आदमी की है, कोई दुकान किसी आदमी की है। ये फैक्ट्री और ये फार्म किसी ऑनर के होंगे और वो प्राइवेट ऑनरशिप होगी। अगर से रशिया में सारे रह रहे होते तो किसी अग्रवाल की होती, किसी संधू का फार्म होता, संधू फार्म, है ना। आप कौन हो बेटा?
कुलार।
हैं?
कुलार।
कुलार फार्म, ऐसा कुछ होता। अगर कैपिटलिज्म होता तो ये व्यक्ति, इन this individual, this private, तो कैसे फंक्शन कर रहा है कैपिटलिज्म? ये प्राइवेट व्यक्ति क्या करता, ये फैक्ट्री में और खेतों में काम करने के लिए इसकी जिम्मेदारी है कि ये वर्कर्स एंड लेबर अरेंज करता, वर्कर एंड लेबर ये अरेंज करता, ऑर्गेनाइज करता। क्लियर? आप देखते हैं ऐसा ही होता है ना। वर्कर और लेबर आते तो इंडस्ट्री में चले जाते, वर्कर एग्रीकल्चर में आ जाते, लेबर काम करते, वो अपनी लेबर ऑफर करते, तो लेबर के बदले में वो अपना लेबर देते, वो अपना लेबर देते, ये दे दी उन्होंने अपनी लेबर।
किसको? या तो फैक्ट्री को या फार्म को। और यहाँ से बदले में उन्हें क्या मिलते? उस लेबर के लिए वेजेस। तो उन्होंने अपनी लेबर दी, बदले में उनको मिले वेजेस। डन। तो ये वेजेस कौन देता? प्राइवेट इंडिविजुअल, इंडस्ट्रियल वर्कर को, एग्रीकल्चरल लेबरर को वो लेबर देता। अब सवाल आता है कि लेबर कहाँ से देता, लेबर कहाँ से और अरेंज करता? तो ये फैक्ट्री रन करने के लिए और इन फार्म्स को रन करने के लिए वो कहीं से थोड़ी बहुत पूंजी भी लाता, कैपिटल, पूंजी पैसा लगाता। तो यहाँ पर कैपिटल भी उसका क्या होता? अपना प्राइवेट कैपिटल होता, उसकी निजी पूंजी होती। तो आप लोग कोई काम शुरू करना चाहते हो तो अपनी प्राइवेट पूंजी लगाते हो, पैसा लगाते हो, तो वो उस पूंजी से ये काम शुरू करता, बीज लेकर के आता और मशीन्स लेकर के आता, पेस्टिसाइड्स लाता, फर्टिलाइज़र्स लाता, लेबर लेके आता और खेती कराता। इसी तरह से मशीन्स लाता, बिजली लाता और रॉ मटेरियल लाता, फैक्ट्री बनाता और लेबर लाता और फैक्ट्री चलाता। ये सारे एक्सपेंडिचर्स जिसको हम कहते हैं, यानी कि तमाम तरह की ये सारी इनपुट कॉस्ट कौन बियर करता? एक प्राइवेट पर्सन, प्राइवेट इंडिविजुअल इसे बियर करता। इतनी बात समझ में आई? और इसके बेसिस पर वो सारी चीज़ों का खर्चा पे करता और फैक्ट्री से बन करके निकलती गुड्स, गुड्स और फार्म्स से बन करके, फार्म से निकलती क्रॉप्स, ठीक है। इन गुड्स एंड क्रॉप्स को फिर वो, इन गुड्स एंड क्रॉप्स को फिर वो मार्केट में बेचता, मार्केट में बेचता। यहाँ पे मार्केट कौन सी मार्केट होती है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मार्केट होती फ्री मार्केट। फ्री मार्केट कौन सी मार्केट होती है? जिस मार्केट में demand and supply, demand and supply ये तय करते हैं कि उन गुड्स की या जो भी उसने जो मशीन, जो भी फैक्ट्री में बनाया, उन गुड्स और क्रॉप्स की कितनी डिमांड है, कितनी डिमांड है, मांग कितनी है, उस मांग के मुकाबले उनकी कितनी सप्लाई है बाजार में, उस हिसाब से उसकी कीमत तय होती, उसका प्राइस तय होता, कॉस्ट कि मार्केट में किसी चीज़ को कितनी कीमत मिलेगी ये तय होगा कि उस चीज़ की मांग कितनी है और उसकी सप्लाई कितनी है। सपोज करो किसी गुड्स की या किन्हीं क्रॉप्स की डिमांड बहुत हाई होती और उसकी सप्लाई बहुत कम होती, तो मैं अब आपसे इस सिनेरियो में पूछता हूं कि प्राइस ज़्यादा होता कि कम होता? प्राइस बहुत ज़्यादा होता। ओके, तो मार्केट ने तय किया कि प्राइस मुक्त बाजार, फ्री मार्केट्स हैं ये। मैंने क्यों बोला फ्री है? क्योंकि फ्री मार्केट मैकेनिज्म फॉलो हो रहा है। फ्री मार्केट मैकेनिज्म से आपका क्या मतलब है? फ्री मार्केट मैकेनिज्म से आपका मतलब यह है कि सिंपली इनविजिबल, इनविजिबल हैंड्स या invisible factors of demand and supply ही उस मार्केट को पूरी तरह से रेगुलेट कर रहे हैं कि कौन सी चीज़ प्रोड्यूस होगी, कितनी प्रोड्यूस होगी, किस कीमत पे प्रोड्यूस होगी, किस कीमत पे बिकेगी, ये सब कुछ बाजार तय कर रहा है। जैसे आप पूछेंगे कैसे, तो जैसे डिमांड बहुत ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो प्राइस बहुत हाई हो गया। अब सबको दिखा, उन फार्मर्स को दिखा कि इस क्रॉप का प्राइस बहुत हाई है, या उस फैक्ट्री ओनर्स को दिखा कि इन इन गुड्स का प्राइस बहुत हाई है, तो ऐसे में वो उन गुड्स की, उन गुड्स से प्रॉफिट मुनाफा कमाना चाहेंगे, तो ऐसे में वो उसकी प्रोडक्शन, उसकी प्रोडक्शन बढ़ा देंगे। कई लोग वो वाली फसल लगाने लग जाएंगे, कई लोग वो वाली गुड्स पैदा करने लग जाएंगे। होगा कि नहीं ऐसा? जिस तरफ मुनाफा दिखने लग जाता है, आप देखेंगे कि इस चीज़ की मांग बहुत है आजकल। जैसे एक समय में मशरूम्स की मांग बहुत होने लगी, अब ड्रैगन फ्रूट की मांग बहुत है। आप ऐसी बातें अक्सर घरों में करते हैं खेती में कि इन चीज़ों की मांग बहुत है, हमें ये उगाना चाहिए, मंडी में इसका अच्छा दाम मिलता है। तो किसी चीज़ की कितनी डिमांड थी, उसके कंपैरिजन में उसकी कितनी सप्लाई थी, उस पर तय हुआ उसकी कीमत। तो कीमत बहुत ज़्यादा तय हो रही है, उसी के बेस पर फैक्ट्री ओनर ने और फार्म ओनर ने यह तय किया कि उसको उस चीज़ की प्रोडक्शन बढ़ानी है कि नहीं। तो उसने तय किया बढ़ानी चाहिए क्योंकि इसकी तो कीमत बहुत मिल रही है। तो कोई चीज़ कितनी पैदा होगी कौन तय कर रहा है? बाजार, मार्केट। आई बात समझ में? अब ऐसे में प्रोडक्शन सब करने लगे मुनाफे के चक्कर में, उस चीज़ की सप्लाई क्या हो गई? इनफ, बहुत सप्लाई हो गई उसकी। एक तरफ से सप्लाई बढ़ रही है, लेकिन दूसरी तरफ उस चीज़ की कीमत थोड़े समय से हाई चली आ रही थी। ऐसे में लोग उसका कोई ना कोई अल्टरनेटिव ढूंढने निकलेंगे।
थोड़ी सी डिमांड, थोड़ी सी कंजम्पशन कम करेंगे, लोग उस चीज़ की खपत कम करेंगे या उसका कोई ना कोई अल्टरनेटिव ढूंढेंगे या थोड़े समय के लिए होल्ड कर देंगे कि अभी मत लो। तो दूसरी तरफ से डिमांड भी फॉल कर रही है, लेकिन इस तरफ से सप्लाई भी बढ़नी शुरू हो गई। धीरे धीरे डिमांड और सप्लाई में इक्विलिब्रियम आ जाएगा। ऐसे में उस चीज़ के प्राइजेस क्या हो जाएंगे? स्टेबल, सही हो जाएंगे, कीमतें घट जाएंगी, इनफ सप्लाई आ गई। और ऐसे में एक पॉइंट के बाद सप्लाई बढ़ गई है, सप्लाई बढ़ गई है, अब डिमांड उतनी नहीं है, प्राइस क्या हो जाएगा? प्राइस क्या हो जाएगा? कम। तो प्राइसेस क्या हो जाएंगे? रिड्यूस हो जाएंगे, हाई नहीं हो जाएंगे, प्राइस हो जाएगा लो। गुड्स एंड क्रॉप्स उगाने वालों, क्रॉप्स उगाने वाले, गुड्स बनाने वाले को अब उतने प्रॉफिट्स नजर नहीं आएंगे, तो अकॉर्डिंगली वो उस चीज की प्रोडक्शन क्या कर देंगे? कम। क्या कर देंगे? कम। ऐसे में किस चीज की पैदावार घटानी है ये किसने तय किया? बाजार ने। बाजार ने, किसी ने नहीं, बाजार ने। जैसे ही उस चीज़ की प्रोडक्शन कम होने लगेगी, सप्लाई धीरे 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 श्रिंक होने लगेगी, प्लस वो चीज़ सस्ती मिल रही है, लोग बहुत बल्क में भी कंज्यूम कर सकते हैं या अदर अल्टरनेटिव्स की तरफ गए तो उन्हें पता लगेगा अब ये भी सस्ती होगी, वो फिर इधर को आएंगे। धीरे धीरे डिमांड पिकअप हो रही है, सप्लाई घट रही है, फिर से इक्विलिब्रियम आ जाएगा, प्राइसेस फिर स्टेबल हो जाएंगे। इस तरह से demand and supply all the time equilibrium की पोजीशन को रीच करना चाहते हैं और इस चक्कर में ऑसिलेशन होता रहता है, जैसे तराजू ऊपर ऊपर नीचे होता है। तो डिमांड एंड सप्लाई का ये कॉन्सेप्ट बाजार का मुख्य नियम है। बाजार तय करता है किस क्वालिटी की चीज़ प्रोड्यूस होनी है, किस कीमत पे बिकनी है, कितनी प्रोड्यूस होनी है, कब प्रोड्यूस होनी है, सब कुछ बाजार तय कर रहा है, क्योंकि ये बाजार किसी भी बाहरी दखल से एकदम मुक्त है, इसमें कोई आउटसाइड इंटरवेंशन नहीं है। It is a clear cut free market economy या फ्री मार्केट मैकेनिज्म। इसको कहते हैं free market economy system. Capitalism इसी पर खड़ा रहता है। कैपिटलिज्म, पूंजीवाद, इसी फ्री मार्केट इकोनॉमी के सिस्टम को सब फॉलो करता है, सपोर्ट करता है और इसी के द्वारा वो जन्म भी दिया जाता है। तो ऐसे में इस फ्री मार्केट इकोनॉमी में सरवाइव करने के लिए एवरी कैपिटलिस्ट, हर capitalist, factory owner, farm owner बाजार में चाहेगा मेरा सामान बिके, और दूसरी चीज़ वो ये क्या चाहेगा कि मेरा सामान क्यों बिके, क्योंकि मेरे खर्चे पूरे हों और मुझे अच्छे मुनाफे मिले, यानी कि मेरी कमाई बने। इस चक्कर में वो ऑल द टाइम इन बातों का ध्यान रखेगा कि मैंने किस क्वालिटी के सीड्स लेके आने हैं, किस क्वालिटी की क्रॉप उगानी है, किस क्वालिटी की गुड्स प्रोड्यूस करनी है, ताकि मुझे अच्छी कीमतें बाज़ार में मिल जाएं और चार पैसे मुझे बचे। तो चार पैसे बचाना उसका उद्देश्य होता है, यानी कि अपनी पर्सनल वेल्थ, अपनी प्राइवेट मनी को क्रिएट करना उसकी एक रिक्वायरमेंट होती है, उसकी विश होती है कि ऐसा वो कर पाए। तो फिर इसी बेसिस पर वो ये देखता है कि उसको किस लागत के, किस खर्चे की चीज़ें इस्तेमाल में करनी है। अगर उसका खर्चा निकलता है तो वो बहुत अच्छी नस्ल के बीज लगाएगा। अगर उसको लगता है कि इतनी अच्छी नस्ल के बीज लगा देंगे बाज़ार में भरपाई नहीं होनी, किसी ने भरना नहीं, तो वो ठीक-ठाक नस्ल के लगाएगा। अगर उसको दिखता है कि कितनी का कीमत उसकी बनाई गाड़ियों की कस्टमर भरेगा, वो उस उस लेवल की चीज़ें लगाएगा गाड़ी में। अगर उसको लगता है बहुत ज़्यादा कीमत भरने को कस्टमर तैयार है तो वो बहुत हाई लेवल की चीज़ें लगा देगा। तो इनपुट कॉस्ट डिसाइड करने में भी फार्म ऑनर को और फैक्ट्री ऑनर को बाज़ार ने ही गाइड किया, क्योंकि बाज़ार ही बता रहा है कि किस क्वालिटी की चीज़ की इस समय कितनी मांग है और उसके लिए ग्राहक कितना का पैसा भरने को तैयार हैं, ये आप देख लीजिए, उस हिसाब से अपना प्रोडक्ट डेवलप करिए और उसकी कीमत रखिए। तो किस क्वालिटी पे चीज़ बननी है, उसकी, उसके लिए क्या कीमतें रखवानी है, सब बाज़ार से तय हो रहा है। उस हिसाब से फिर आप अपने मुनाफे और बाकी चीज़ें देख करके ये तय कर रहे हैं कि वर्कर को और एग्रीकल्चर लेबरर को कितने का वेजेस दे करके आपके मुनाफे बने रहते हैं। मतलब ऑल द टाइम माइंड में एक कॉन्सेप्ट रहता है मनी मेकिंग, जैसे कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, कि मुनाफा अपना बनना चाहिए, जैसे भी करके बने मुनाफा बनना चाहिए। आई बात समझ में? इतनी बात क्लियर? तो इस तरह से होना, होता ये रहता है कि इस नेशन रशिया में जब कैपिटलिज्म है तो होगा ये कि किसी ना किसी मैनर में फ्री मार्केट इकोनॉमी या free market competition, free market mechanism competition को प्रमोट करेगा।
कई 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 factory owners same type of goods को लेके मार्केट में उतरेंगे। जैसे कितनी कार मेकिंग कंपनीज है, कई किसान सेम क्रॉप को लेके बाजार में उतरेंगे। सब चाहेंगे कि उनका खर्चा निकले और उनके मुनाफे बने, तो all will compete in the open market. सब खुले बाजार में एक दूसरे से कंपटीशन करेंगे और उसी कंपटीशन के बेसिस पर कीमतें तय होनी है। इसको कहते हैं प्राइस डिस्कवरी, जो कीमत बाजार तय कर देगा। सब अपने मसाले लेके पहुंचेंगे, सब अपनी चीज़ें लेके वहाँ पहुँच रहे हैं, अपने चावल लेके पहुँच रहे हैं, सब अपनी अपनी गुड्स लेकर के वहाँ पहुँच रहे हैं और बाज़ार खुला है। कस्टमर ने जैसा रुझान दिखाया उस हिसाब से कीमतें बनी हैं, आपको वो मिलेगी। That's all. ऐसे में it is this system of nation, this system of nation is based on the system of competition. यहाँ पर जो कंपटीशन है वो प्राइमरी है, यानी कि एक फार्मर दूसरे फार्मर से, एक इंडस्ट्रियलिस्ट दूसरे इंडस्ट्रियलिस्ट से, एक इंडस्ट्रियलिस्ट एक फार्मर से, everyone is competing and competing for what? To capture the market. हर कोई बाजार नियंत्रण करना चाहता है, बाजार का ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अपने लिए ले जाना चाहता है। हर कोई चाहता है कि मैं बाजार लूट लूं। इंडस्ट्रियलिस्ट फार्मर के साथ डील कर रहा है तो वो ये चाहेगा कि मैं कम से कम कीमतें भरूं फार्मर को ताकि मैं चोखा मुनाफा कमा लूं। फार्मर इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ डील कर रहा है तो फार्मर की इच्छा रहेगी जितना ज़्यादा हो ले पाऊँ, अगर इससे मैं डील ब्रेक करते समय तो मैं ले लूँ ताकि मुझे इस साल अच्छा मुनाफा बच जाए। तो हर किसी के विचार में अपना निजी मुनाफा है, क्योंकि जो यहाँ पे पूंजी लगी थी कैपिटल, वो निजी थी, प्राइवेट थी, और पूंजी को बढ़ाना उनका उद्देश्य है, क्योंकि एसेट्स प्राइवेट होंगे सारे, प्रॉपर्टी प्राइवेट है सारी, कैपिटल सारा प्राइवेट है, तो उसको बढ़ाएँगे तो आपकी निजी ताकत बढ़ेगी। और ये तब हो रहा है जब कंपटीशन होगा। You have to face the competition and open market will give you that platform to face the competition. If you are competitive enough, if your goods are competent enough, if your prices are competitive enough, your goods will survive, you will earn good profits, otherwise you will not.
इसलिए आप अलग अलग मोबाइल कंपनियों के सॉरी अलग अलग नेटवर्क प्रोवाइडर के सब्सक्रिप्शन लेते हो टेलीफोन के कॉन्टेक्स्ट में, मोबाइल सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में, तो आप ये देखते हैं लगभग लगभग सभी का 84 डेज़ का प्लान लगभग लगभग सेम प्राइस पे ही चल रहा होता है। चाहे वोडाफोन आइडिया ले लीजिए, चाहे एयरटेल ले लीजिए, चाहे जियो ले लीजिए, सब वही सात सौ दस रुपये, पाँच रुपये, उन्नीस रुपये पे ही घूम रहे हैं। क्योंकि एक दूसरे के साथ कॉम्पीट करते हुए, सारे खर्चे निकालते हुए, प्रॉफिट्स को देखते हुए इतना कई स्पेस मिल रहा है कि इतनी की कीमत रखी जा पानी है। इनमें से जैसे ही कोई एक कीमत गिराएगा, छः सौ, साढ़े छः सौ पे आएगा, दूसरों को मजबूरी नीचे आना ही पड़ेगा, दूसरों को भी मजबूरी में नीचे आना पड़ेगा। और इनमें से कोई एक भी प्राइस बढ़ा दे, दूसरों के नहीं बढ़ रहे हैं, तो ये जो बढ़ाएगा ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और अगर इसने घटा दिए, दूसरों ने अभी घटाए नहीं, तो सारे लोग इसकी तरफ ट्रांसफ़र हो जाएंगे, दूसरे फिर भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। इस तरह से बाज़ार में कंपटीशन काम करता है। आप तकरीबन गाड़ियाँ ले लीजिए, जैसे कि क्रेटा और सेल्टॉस एक दूसरे की कॉम्पिटिटर हैं। आप ऑब्जर्व कर लीजिए उनके मॉडल और उनके प्राइसेस एक दूसरे से कम्पीट कर रहे हैं। आप X U V seven hundred और सफारी ले लीजिए, आप मॉडल्स और प्राइसेस कंपेयर करिए, कम्पीट कर रहे हैं, सेगमेंट्स हैं, ठीक है। आप इसी तरह से टाटा की गाड़ियाँ ले लीजिए, नेक्सॉन, उधर से वेन्यू ले लीजिए, both are competing with each other. Brezza ले लीजिए, Brezza, Nexon, Venue, they are competing with each other. Price competitive रखने पड़ेंगे उनको। किसी भी फील्ड में आप चले जाइए, but whatever the field is, एक लेवल के स्कूल होंगे तीन एक इलाके में या एक शहर में, एक लेवल के होने चाहिए वो, तो आप देखेंगे फीस समवट उनकी सेम सिमिलर चल रही है, कॉम्पिटिटिव है। इस तरह से ये जो सोसाइटी फंक्शन करती है, ये जो नेशन फंक्शन कर रहा है कैपिटलिज्म के बेस पे, इस पे जो फैक्ट्रियां हैं, फार्म्स हैं, और whatever be the means of production, whatever be the means of production, यानी कि means of production of goods and services, उस पर जो ऑनरशिप है, उसका जो कंट्रोल है, वो प्राइवेट होता है। प्राइवेट ऑनरशिप है कैपिटलिज्म के अंदर। तो सब इनपुट आपके निजी हैं, सारा पैसा आपका निजी लगा है, तो फिर आने मुनाफे भी आपके निजी होते हैं, वेल्थ भी आपकी निजी होती है। ओके, लेकिन ऐसे में ये माना जाता है कि कैपिटलिज्म के अंदर ये होता है कि बड़े पैमाने पर वर्कर्स एक्सप्लॉइट होते हैं, क्योंकि लागत मूल्य में सबसे ज़्यादा अगर कहीं आपको फ़ायदा उठाने का मौका मिलता है तो वो ये कि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा होती है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, जनसंख्या ज़्यादा है, लोगों को काम की ज़रूरत है सर्वाइवल के लिए, और देखा जाए तो रिसोर्सेज नेशन के थे, Resources belongs to the nation. Nation असल में क्या है? सोसाइटी ही है। तो देखा जाए तो वो उस देश के जो रिसोर्सेज हैं वो उस समाज के रिसोर्सेज थे, लेकिन उस सारे समाज के रिसोर्सेज कुछ प्राइवेट लोगों के कंट्रोल में है। Few private families, few private individuals, they are controlling all the resources, they have ownership of all the resources. तो rest of the person, they are lacking the resources, they are lacking the resources. And if you have no resource, I will tell you, resource base होने से और ना होने से क्या फर्क पड़ता है, I will tell you. Suppose कीजिए कि एक समाज है, suppose there is a society, उस सोसाइटी में, उस सोसाइटी को यहाँ आप नेशन की तरह इमेजिन करिए, तो सोसाइटी में, उस नेशन में सिर्फ एक ही ज़मीन है, एक एकड़, और कुछ नहीं है, एक एकड़ ज़मीन है, ऐसा सपोज करिए। ओके, ये रहा वो एक एकड़, और इस समाज में, इस देश में सिर्फ दो लोग रहते हैं। ओके, अब मैं आपको तीन सिनेरियो देता हूं। सिनेरियो नंबर वन, केस वन, दोनों, both, both are the owner of that land, दोनों इस जमीन के मालिक हैं, और कैसे मालिक हैं? इक्वल, बराबर के मालिक हैं। Case number one. Case number two, case number two, एक मालिक है, एक उस खेत में वर्कर है, labourer. So one is owner and another is labourer. Okay, case number three, case number three, both are labourer, both are labourer. अभी के लिए ये भूल जाओ कि who is the owner, owner is someone else, वो विदेश में हो सकता है। चलो अभी बोथ आर द लेबरर। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि इन तीनों केसेस में से, केस वन, केस टू, केस थ्री में से दोनों मैक्सिमम स्ट्रेंथन्ड किस केस में होंगे? दोनों पूरी तरह ताकतवर किस केस में होंगे? केस वन, केस टू या केस थ्री? केस वन, जब both are the owner of that land and equal owner, दोनों उस जमीन के बराबर मालिक थे, तब आपने माना कि वो सबसे ताकतवर है। ठीक है।
ये आपने चूज किया है Socialism एंड Communism को, बाय डिफॉल्ट ही आपने, अननोइंगली आपने इसको चूज कर लिया, मैंने नहीं कहा था, आपने चूज किया Socialism एंड Communism। आप कॉन्सेप्ट से जी रहे हो इस चीज़ को, बस किताबों में एकेडमिकली ऐसा पढ़ाया जाता है जैसे लगता है ये कोई एलियन बात है, हमारे से, हमारी फील्ड की नहीं है। इंजीनियरिंग वाला बच्चा कह रहा है कि जो सामने बच्चा बैठा है इंजीनियरिंग का है और वो बोल रहा है मैं केस वन को चुनूँगा, उसे नहीं पता है कि अननोइंगली वो Socialism को चुन रहा है, Communism को चुन रहा है। मैं यहाँ Socialism Communism को कैपिटलिज्म से अच्छा नहीं बता रहा हूँ, मैं एकेडमिकली फर्क बता रहा हूँ। अच्छाइयाँ बुराइयाँ दोनों सिस्टम में है, कैपिटलिज्म में अच्छाइयाँ बुराइयाँ भी हैं और Socialism Communism में भी अच्छाइयाँ बुराइयाँ हैं। ओके, बट मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये सब जो टर्म्स बनी हैं ये टर्म्स बाद में बनी हैं। पहले आपने इन चीज़ों को जीना शुरू किया, आपने इन वैल्यूज़ को प्रेफर किया, आपने इन चीज़ों को वैल्यू किया, तभी कार्ल मार्क्स ने, फ्रेडरिक एंजल ने इन्हें आइडेंटिफाई किया। आपने प्रेफर करना शुरू किया, आपने इन्हें वैल्यू करा, तब उन्होंने आइडेंटिफाई किया। और उनका काम मात्र इतना था कि उन्होंने आइडेंटिफाई करके इसे पूरी तरह से सिद्धांतिक तौर पर मेरिटोरियस मैनर में इवेल्युएट अच्छे से करके कॉन्सेप्ट बना के आपके सामने रख दिया। ये उनका योगदान होता है। बट चूज आप इसी, चूज आप इसी को करोगे जब मैं आपको कहूँगा कि भरपूर ताकतवर कब महसूस होंगे दोनों। अच्छा, अब आप इसे कब चूज नहीं करोगे? अभी भी ईमानदारी से जवाब देना प्लीज, धोखा मत करना, झूठ मत बोलना यार, पूरे दिल पे हाथ रख के कहना, बिल्कुल भी कल्प्रिट नहीं कहूँगा मैं तुम्हें, पर नाटक मत करना। अब केस ये दे रहा हूँ कि सपोज दो ही लोग हैं, एक आप हो और एक स्ट्रेंजर है, आप नहीं जानते उसे, एयरपोर्ट पे जैसे कोई मिल जाता नहीं एकदम stranger, railway station, bus stand या सड़क पे चलते जाते एकदम सड़क पे मिल गया, और अब आपको तीन केसेस चूज करने को दिए गए हैं, case one, case two, case three. अब कौन सा केस चूज करोगे?
Second.
खुल के बोल बेटे, ईमानदार आदमी है। सेकंड केस कह रहा है मैं चूज करूँगा। सेकंड केस में खुद को कहाँ इमेजिन कर रहे हो?
और
ऑनर ऑफ द लैंड। हाँ भाई,
फर्स्ट।
अभी फर्स्ट करेगा कोई नहीं, फिर गाड़ी तेरी लेते हैं जल्दी, जो थार खरीदी ना, नहीं। हाँ भाई,
Second case.
पता नहीं।
केस नंबर सेकंड।
सर आपने कहा था कि मतलब कहाँ पे स्ट्रॉन्ग फील कर अगर स्ट्रेंजर भी ओनर होगा तो मैं भी होऊँगा फिर इक्वली दोनों फिर होंगे ना स्ट्रॉन्गर।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। यही तो समझाना चाह रहा हूँ मेरे बच्चे, खेत है ना आपके, खेत है कि नहीं? अब जल्दी जल्दी जवाब दो, ऑन रिकॉर्ड जा रहे हैं।
जी जी हाँ जी हाँ जी।
खेत है ना? वेरी गुड, गुड बॉय। खेतों में वर्कर काम करते हैं ना, लेबरर, प्रवासी भारतीय होते हैं ना, वो दूसरे राज्यों से आए होते हैं ना।
हाँ जी।
मैं दूरदर्शकों के लिए बता दूं, पंजाबी च झोना, झोना, हिंदी में धान और इंग्लिश में पैडी। झोने की खेती करवाते हो ना,
जी।
कैसे रेट तय करते हो उनके साथ झोने की खेती करवाते समय?
ਕਿੱਲੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਰ।
किले के हिसाब से कितना रेट देते हो?
ਇਤਨੀ
जितनी वो बोलते हैं, है ना, उतना देते हो। मोल भाव करते हैं हम, रेट जो बोलते हैं। कितने बंदे लगते हैं खेतों में काम करने के लिए?
ਦਸ ਪੰਦਰਾਂ ਜਣੇ ਹੁੰਦੇ।
और हमने कभी तो दिहाड़ी बनाई होगी उनकी कि दिहाड़ी कितनी बनती है,
हाँ जी।
बनती है ना। उनमें से किसी भी लेबर के पास आपने देखा उनकी स्किन का कलर धूप में झोना लगाते समय में, उनमें से किसी के भी पास आपके मुताबिक थार है?
नहीं सर जी।
आप इंस्टीट्यूट कभी मोटरसाइकिल पे आते हो?
एक बार ही आया सर।
मैं रोज किस पे आता हूँ,
बाइक पे।
आप किस पे आते हो?
हाँ।
कार पे आते हो। तो आपको खेतों में उनसे काम लेते समय कभी ऐसा नहीं महसूस हुआ कि ऐसे तो ये जिंदगी भर ये इनके बच्चे वो एजुकेशन, वो फैसिलिटी, वो लग्जरी तो ले ही नहीं पाएँगे जो मुझे मिल रही है? आपके मन में नहीं आई ये बात? तो आपने क्यों नहीं घर वालों से बात करके उनके साथ कुछ धन साझा किया अपना? आप शुरुआत क्यों नहीं कर पाए, ये क्यों नहीं कर पाए आप? अगर आपकी विचारधारा ये है कि सर सबसे ताकतवर मैं तभी महसूस करूँगा जब मेरा साथ वाला भी ताकतवर महसूस करे, तो आप तो कई सालों से खेतों में खेती करा रहे हो और हर साल लेबरर आती है, और मैं दावा कर सकता हूँ कि उनकी औरतें भी खेतों में काम करती हैं, वो भी साथ में ही झोना लगवाती हैं। तो आपको अपने परिवार की औरतें और उन औरतों के रुतबे में कभी फ़र्क नहीं महसूस हुआ? आपका मन नहीं हुआ कि उनका भी रुतबा हमारे परिवार की औरतों जितना होना चाहिए? तो ये फालतू बातें हैं, आइडियोलॉजिकल बोगस जिन्हें कहते हैं। आइडियोलॉजिकल बातें तो अच्छी होती हैं, they are not practical things. व्यक्ति के सामने जब परिस्थिति आती है तो परिस्थिति वो यही चूज करता है, तब वो बिल्कुल आँख मूंद जाता है और उसमें यह होता है कि मेरी परिस्थिति बेहतर होनी चाहिए।
ये अच्छा है बुरा है मैं नहीं कह रहा हूं, अमूमन ये होता है। हम चाहते हैं रिसोर्स बेस हमारे कंट्रोल में हो, उसके बाद हम जितनी कृपा किसी पे करना चाहें हम करेंगे। फिलेंथ्रोपिक होना एक बात है, कंपैशनेट होना एक बात है, लेकिन इक्वल राइट्स होना ये बहुत अलग बात है। जैसे आप लोगों को क्या देखेंगे, बहुत बड़ी बड़ी जमीनें फैक्ट्रियों के मालिक हैं, उसमें से कुछ बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे वर्कर के बारे में, कुछ सर्दियों में कंबल देंगे, थोड़ा कैंटीन में चाय की व्यवस्था करेंगे। ये ये है कि वो थोड़ा ज्यादा फिलेंथ्रोपिक हैं या थोड़ा कंपैशनेट हैं, that's all. लेकिन अगर आप उन्हें ऑफिस में बैठा करके कहें कि हम आज से एक सिस्टम करने जा रहे हैं कि आप और वर्कर बराबर के ऑनर हैं इस फैक्ट्री के, आउटराइटली आपको ऑफिस से बाहर धक्का मार देंगे कि चल निकल यहां से। अगर ये आप कहें कि हम ट्रेड यूनियन बनाने जा रहे हैं, आप और यूनियन अब से बराबर के मालिक होने वाले हैं, they will never accept it. क्योंकि रिसोर्स बेस पर किसका कंट्रोल है कितना नहीं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है सोसाइटी के सामने। और इंडिविजुअल पोजीशन को सुपीरियर पोजीशन तक ले जाना इतनी डीपली रूटेड है व्यक्ति के किरदार के अंदर कि वो रिसोर्स बेस को कैप्चर करना चाहता है। तो केस नंबर टू में कैपिटलिस्ट समाज की रचना होती है। एक नेशन यानी कि एक सोसाइटी में एक ही एकड़ जमीन थी, उसका एक मालिक था, एक लेबर था। तो अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, यहां पे रिसोर्स बेस संसाधन का संसाधन का आधार जमीन का टुकड़ा है, जमीन का टुकड़ा ऑनर को गया है, लेबर को नहीं। तो ऑनर और लेबर की पोजीशन सोसाइटी में इकोनॉमी, सोसाइटी और पॉलिटी वाइज सेम होगी कि नहीं? नहीं हो सकती, किसी भी कीमत पे नहीं हो सकती, क्योंकि इस जमीन के टुकड़े से जो प्रॉफिट आएगा वो ऑनर को जाएगा और लेबर को क्या मिलेंगे? Wages. This the first thing. Second, ये जमीन का टुकड़ा आगे इनहेरिटेंस में, इनहेरिटेंस में, सक्सेशनशिप में ऑनर के बच्चों को जाएगा, लेबर को वेजेस उस दिन तक मिलेंगे जिस दिन तक वो दिहाड़ी लगा पा रहा है, that's all. इस जमीन के टुकड़े पर किराया ऑनर को मिलेगा, वेजेस नहीं मिलेंगे लेबर को, क्योंकि वो लेबर दे ही नहीं रहा, क्योंकि जमीन किराए पे चढ़ाई हुई है। इस जमीन के टुकड़े के बिकने पर आज पाँच लाख रुपए का है, कल कॉलोनी कटेगी, नेशनल हाईवे में आ गया, दो करोड़ का है। पाँच लाख का टुकड़ा दो करोड़ में बिका, एक करोड़ पंचानवे लाख का मुनाफा ऑनर की जेब में गया, क्योंकि रिसोर्स बेस यानी कि जमीन उसकी थी, लेकिन वेजेस की दिहाड़ी तब तीन सौ रुपये थी, आज साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये है। मात्र एक रिसोर्स बेस पर हक होने से ही हमारा उस व्यक्ति के मुकाबले समाज में आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक अंतर बेअंत पैदा हो गया। उसके बच्चे को इनहेरिटेंस में कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन इस बच्चे को जन्म लेते ही बिना कुछ किए जमीन का टुकड़ा इनहेरिटेंस में मिलेगा। जैसे इन्हें आज दिन तक बिना कोई पैसा कमाए सब कुछ इनहेरिटेंस में मिला है, क्योंकि एक प्रिविलेज्ड परिवार, धन संपन्न संपन्न परिवार में पैदा हुए हैं। लेकिन इनके खेतों में जो वर्कर का बच्चा काम कर रहा है, उस क्योंकि वो धन संपन्न परिवार में पैदा नहीं हुआ, इसलिए उसे इनहेरिटेंस में destitution, poverty, hunger, malnutrition, backwardness मिला है। और क्या मिली है? लेबर। तो सोचा जाए, एक सोसाइटी है यानी कि एक नेशन, दो ही लोगों का नेशन था, और सोसाइटी के पास रिसोर्स के नाम पे एक ही जमीन थी, एक एकड़ जमीन। जब वो वो रिसोर्स बेस एक के पास था, दूसरा इसके हाथों एक्सप्लॉइट हुआ, दूसरा इसका दास बन गया, पिछड़ गया, और वो पिछड़ापन, दासता पीढ़ी दर पीढ़ी उसके बच्चों को भी मिलती रही, क्योंकि इसको रिसोर्स बेस मिला है तो यहीं से अब किक स्टार्ट हो गया। इसके बच्चे शिक्षा भी अच्छी पाएँगे, शिक्षा शिक्षा अच्छी पाएँगे, अच्छे मैनर में एग्रीकल्चर लैंड को मैनेज करने की सारी टेक्निकल नो how और सारी टेक्नोलॉजी भी उन्हीं के पास होगी। वो खुद को बेटर सर्वाइव करेंगे, उनके पास बेटर अपॉर्चुनिटीज होंगी। मैं चैलेंज करता हूँ, क्योंकि उनके लाइफ चांसेस इस वक्त पर्सन वन के बच्चों के और पर्सन टू के बच्चों के लाइफ चांसेस में बहुत फ़र्क रहा है। इन इसके बच्चों के लाइफ चांसेस बहुत बेहतरीन, इसको बहुत बेहतरीन परिवार के लोग मिलते रहे हैं, इसकी उठनी बैठनी उनके साथ रही है, इसका एक्सपोजर, इसकी पर्सनैलिटी बहुत कॉम्प्रिहेंसिव बनी है। देर इनके बच्चे कई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर जाएँगे, लेकिन इसके बच्चे बिल्कुल भी एक्सपोजर नहीं मिला है और लाइफ चांसेस कुछ नहीं रहे हैं, तो ना ही कोई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो पाएँगी। मतलब एक पेरेनियल विशियस, एक perennial vicious cycle of poverty create होता है।
The case number 2, ये कर रहा था दुनिया भर में कैपिटलिज्म, ऐसे काम कर रहा था। आई बात समझ में? That is the concept. लेकिन सपोज करो कि इसने इसके खिलाफ जंग का ऐलान किया, मैं मोर्चा खोल दिया, इसने प्रोटेस्ट किया कि नहीं, this society belongs to both of us, this nation belongs to both of us, so the resources belongs to both of us equally. Who are you to control the resources exclusively? Who gave you this right to exploit me? Who are you to decide my destiny, my future, the destiny of my child, the future of my child? Who are you to compel me to live in a state of despair, in hunger, in poverty, in backwardness? If you have aspirations, I have as well. If you are here to fulfill your aspirations, to nurture your social, economic, political, cultural dimensions, I also want to develop my social, political, economic, cultural dimensions. If society is common to us, if nation is common to us, then the resource base should common to us. It belongs to both of us. So he, this person too protested to this person one, and somehow he overpowered this person one, and finally the person one agreed, agreed to share the resources equally. Case number, case study number 1 installed. Now both are sharing the resources equally because there is no third person. So who will perform the labor on the farms? In the in the in the scenario number case number 2, only one person was doing labor. But now in the case number 1, and if there is no third person, both will ultimately contribute equally to the farms. Both will do work on the farms. So both will contribute labor. So this, if, if this is the farm, if converted to the society, if this is the nation, so the concept of socialism and communism is, to, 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 so right now I'm going to write down something. The concept of communism is from each. So word is, word is, word is contribution, contribution from each according, according to his, his or her ability.
So contribution from each according to his ability to, to the society, nation, or you can call it resources. So everyone contribute according to his or her ability into the development, into the production of the goods and services. Here the goods are the crops. So person 1 is competent enough to, to work upon the machines. So he is working upon machine, and person 2 is competent enough to prepare the land, competent enough to select the seeds, competent enough to, uh, to provide fertilizers and insecticides. So both are contributing to the society, both are contributing to the nation in their best capacity as per their ability. So this is the input side. Now they are giving to the society, they are giving to that land. It, it, it might be factory, it might be the factory, it can be anything. It is your society, it is your nation. Here I am equating the society with the resource base, okay? So now both are contributing, both are doing labor. No one is exploiting the other. Both are having equal status. In communism, here this is the definition of communism. In communism, when the side of input in, in context of your contribution, contribution is from each according to his ability. All are contributing according to his ability, but in context of output. Delete कर दूं, इतना तो क्लियर है ना अब आपको। सो, इस, इस रिसोर्स बेस से, इस सोसाइटी से, इस नेशन से अब देने का समय है, क्योंकि जो उगाओगे उससे बेचोगे भी। So the next line is to each, to each according to his her needs. This is communism, this is communism and, and, and socialism अगर है तो to each according to his her contribution. This is the very big difference, needs and contribution. So in communism, साम्यवाद में, so communism and socialism में this is same.
This input is same, this definition is same for both. In socialism and communism, contribution किस कॉन्टेक्स्ट में? From each according to his ability. In socialism, all will contribute according to their ability. But जब डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है, वेल्थ क्रिएशन में all will contribute according to their ability. Now there is a time of the distribution of the fruits of the contribution, that is the wealth, or you can call it goods and services. So then the wealth, or you can call it the goods and services, or you can call it the entitlement, whatever the thing you can call it. It is to each in communism, to each according to his needs. In socialism, to each according to his contribution. This is very big difference. तो आपने पहले तो कैपिटलिज्म को नकारा है, केस नंबर टू को नकार दिया, क्योंकि आपको लगा वो एक्सप्लॉइटेशन बेस्ड सोसाइटी है, उसमें रिसोर्स बेस कुछ ही लोगों तक सीमित हैं, जबकि रिसोर्सेज तो पूरे समाज के होते हैं। आपको लगा कि कैपिटलिज्म बेस्ड सोसाइटी में जब जमीन किसी एक की है दूसरा लेबर है तो इनइक्वालिटी हो गई, एक के लिए वर्चुअस साइकिल बिगिन हो गया, उसका, उसके बच्चे, उसके बच्चे सब एकदम वर्चुअस, लेकिन एक के लिए विशियस साइकिल बिगिन हो गया, वो लेबर, उसके बच्चे लेबर, उसके आगे बच्चे लेबर, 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 कोई प्रगति नहीं, कोई विकास नहीं, कुछ नहीं। एक society based on the oppression, society based on the suppression, दबाने वाला समाज, शोषण करने वाला, व्यक्ति का व्यक्ति पर शोषण, असमानता पर आधारित समाज। वेल्थ कंसंट्रेट किसके पास, जिसके पास रिसोर्स बेस की ओनरशिप थी, वो पीढ़ी दर पीढ़ी वेल्थ कंसंट्रेट करते जाएगा। पहले जमीन से होने वाली फसल के मुनाफे उसके, जमीन पर आने वाले किराए उसके, जमीन के बिकने पर उस पर हुआ ढेर मुनाफा उसका। So concentration of the wealth. और दूसरा day by day poor poor poor, क्योंकि with the passage of time wages उतने नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन इन्फ्लेशन बढ़ रही है।
सर ये कैपिटलिज्म में होता है।
सब कैपिटलिज्म में हो रहा है। आपने खुद तो बताया अभी, मैंने क्या पढ़ाया कुछ? मैं पढ़ा रहा हूं आपको कुछ, आप पहले मुझे बताओ, मैं कहां कुछ पढ़ा रहा हूं, आप खुद बता रहे हैं, बताओ। केस नंबर टू में ये सब होता नहीं है। कोई एक चीज प्रैक्टिकली ना इमेजिन हो रही तो डिनाई कर दो, चलो सब तो इमेजिन हो रहा है आपको, समझ में आई बात। लेकिन फिर क्या हुआ, ये बोला गया कि जब सोसाइटी सबके लिए कॉमन है, नेशन सबका है, तो रिसोर्सेज सबके होंगे। Resources should belong to everyone, that is every member of the society, not any member of the society, every member. That is resources should belong to the public, not only to the individuals. या तो सारे दल के होंगे, संसाधन सारे दल के हैं, किसी एक के नहीं।
सारे ग्रुप के हैं, किसी एक के नहीं, सारी कम्युनिटी के हैं, किसी एक के नहीं। तो कम्युनिटी से शब्द आया कम्युनिज्म। कम्युनिटी से क्या शब्द आया? कम्युनिज्म। और यहां पर कॉन्सेप्ट अब पूंजी, पूंजी लगा के पूंजी का ही निर्माण नहीं है, मुनाफाखोरी नहीं है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं है, कम पूंजी लगा करके ज्यादा आमदनी कमाना जो कि पूंजीवाद का सिद्धांत है, कैपिटलिज्म नहीं है। यहां पर अब कॉन्सेप्ट सामाजिक न्याय का है, ये कॉन्सेप्ट है समाजवाद का। तो कॉन्सेप्ट समाजवाद कैसे? कि संसाधनों पर समाज का समान अधिकार होना चाहिए, परिवारवाद नहीं होगा, फैमिली से फैमिली में नहीं जाएंगे, जातिवाद नहीं होगा, क्लासेस नहीं होंगी, ऊंच नीच नहीं होगी, सबके साथ सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्तर पर न्याय जो हो वो यही कि समानता है, एगेलिटेरियन सोसाइटी, समाजवाद। ओके, इतनी बात समझ में आई? तो ऐसे में इन चीजों के साथ ये बुनियादी फर्क हमारे सामने आकर के खड़ा हो गया। इस लाइन के तो मीनिंग अभी बहुत जबरदस्त समझाने वाला हूं कि मैंने ये लिखा क्या है, ये कैसे अलग है एक दूसरे से, पहले वहां तक लेके जा रहा हूं, पहले तो समझो। तो वो सोसाइटी जिस सोसाइटी में दो में से ये वाला ऑनर था और ये वाला लेबर था, इस सोसाइटी में क्या हुआ? Class one, class two, owner class, labour class. इस सोसाइटी में होती हैं क्लासेस, और ये क्लासेस किस पर बेस्ड हैं? इनइक्वालिटी पर, असमानता पर, क्योंकि इनइक्वल एक्सेस है on the resources, not the equal access. Labour का एक्सेस टू द रिसोर्सेज कितना है? सिर्फ वेजेस तक सीमित है, लेकिन ऑनर का रिसोर्सेज पे कितना एक्सेस है? प्रोपराइटर का अधिकार है, वो मालिक है जमीन का, किराया वो भोगेगा, मुनाफा वो भोगेगा, और जब बेचेगा तो मुनाफे की रकम भोगेगा। और सबसे बड़ी बात, सक्सेशन के अधिकार भी भोगेगा, अगली पीढ़ियों को भी देगा। तो इसलिए दोनों का इस रिसोर्स बेस पे जो एक्सेस है, कंट्रोल है, वो इनइक्वल है। इसलिए क्लासेस बन गई, एक एम्प्लॉयर क्लास, एक एम्प्लॉय क्लास। ये बुरा नहीं है, लेकिन this is the owner, this is simply the labourer, और ये इनइक्वालिटी पर बेस्ड है। सो इसलिए क्लास बेस्ड सोसाइटी, कैपिटलिज्म किसको जन्म देता है? Class based society. और यही क्लासेस ऊंच नीच को, अगड़े पिछड़े को, इनइक्वालिटीज को, असमानताओं को जन्म देती है। आई बात समझ में? और कई सोसाइटीज में तो ये हो जाता है, कि ये क्लासेस ऑनर की class associated with the privileges, privileges, labour की class associated with the deprivations, वंचित समाज और सभी तरह की सुख सुविधा संपन्न समाज, संपन्न समाज, वंचित समाज। ये है पिछड़ा, ये है आगड़ा समाज, और खाई और बिखर गए। तो इस तरह से privilege based society, deprivation based society, this is the discrimination based society. इसमें डिस्क्रिमिनेशंस हैं, भेदभाव है, रिसोर्सेज पे इसको कैसे कंट्रोल दे दिया, इसका क्यों नहीं अधिकार था? जब दोनों समान नागरिक थे उस राष्ट्र के, तो उस राष्ट्र के संसाधन पर इसका अधिक अधिकार, इसका नहीं अधिकार, यह कैसे हो गया? ये सवाल पूछा गया। आई बात समझ में? That is the system. इतनी बात क्लियर? तो ऐसे में कॉन्सेप्ट आया कम्युनिज्म का, जिस कॉन्सेप्ट में कहा गया society should be classless, society classless होनी चाहिए। एक बिंदु, society should be privilege free, deprivation free, society should be egalitarian. Egalitarian, समान संसाधन हो सबको, समान अधिकार मिले सबको, समान रूप में विकास कर सकें सभी, और समान रूप में अपने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आयामों को उकेरें, बढ़ाएँ, प्राप्त करें। Society should be classless, society should be egalitarian, and ownership should be vested with public, not with private individual. And there should be no, there should be no private property, no private property, no private ownership, no private control on the resources. There should be only one property, that is public property. दो बंदे हैं, दोनों को रिसोर्स होगा, तो टोटल पब्लिक is to, तो total public will control the resources. There should be no private property, public property. Public should control all the resources. Then there will be equal access to the resources. Both will have equal access to the resources. Then there will be no inequality based caste classes. No inequality based classes. So classless society. So then there will be nobody which can accumulate, which can concentrate wealth, because there is no right. You cannot concentrate, you cannot accumulate wealth. Because in this case, one, uh, uh, in this case, both are the owner, both will concentrate wealth equally. So both are equal in that sense.
Both are equal in that sense. अगर इक्युमुलेट भी कर रहे हैं तो बराबर इक्युमुलेट कर रहे हैं, तो दो भी दोनों बराबर ही हैं, ऊंच नीच का कोई कॉन्सेप्ट नहीं। हालाँकि जब अभी थोड़ा और रिफाइन करके आगे जाना तब समझ में आएगा एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ का सिद्धांत ही खत्म हो जाता है। सोशलिज्म का ट्रू सिद्धांत जो था, पीक पे अचीव करना था, वो ये था कम्युनिज्म सोशलिज्म का, elimination of money, money eliminate करना है, मनी एलिमिनेट कर देना है। कैसे एलिमिनेट होगा? मनी की नीड ही नहीं होगी। इसका एक छोटा उदाहरण देता हूं। बहुत से मुल्क ऐसे हैं, स्वीडन, नॉर्वे, डेनमार्क और कुछ और मुल्क भी, बुढ़ापे पे बहुत ज़बरदस्त पेंशन देते हैं, शिक्षा, इलाज, बसों का ट्रैवल बहुत बड़े पैमाने पर सपोर्ट है, एकदम फ्री है, सब कुछ बेहतरीन है। क्या लोग वहाँ के लोग एफडियाँ करते हैं, पैसा जोड़ते हैं? बताओ मुझे। ये क्यों सुना है आपने फॉरेन का कल्चर है कि वीकेंड पे सारा पैसा खर्च देते हैं? No insecurities, no insecurity, because someone is there, that is society, that is state. State will take care about your needs, state will take care about your medical expenses, and it will take care about everyone's medical expenses, not about few families, everyone's. सबको मेडिकेयर का कार्ड मिलेगा अमेरिका में। वो तो इतना फेमस हो गया कि वो ग्रीन कलर का है तो उसी को कहते हैं ग्रीन कार्ड मिल गया, मैंने पक्का हो गया। It is nothing but a Medicare card, it's a green card. Green card is not a visa card, पर वो मिलता उसको है जो पक्का हो जाता है। तो वो निशानी बन गई। गांव गांव माझे में मैं रहता हूँ पंजाब में, गांव गांव बातें, ग्रीन कार्ड मिल गया, ग्रीन कार्ड मिल गया, ग्रीन कार्ड मिल गया, चलो मिल गया। क्या मिला? कुछ नहीं, एक मेडिकेयर कार्ड मिला। ऑस्ट्रेलिया वालों ने कंगारू पासपोर्ट मिल गया, कंगारू पासपोर्ट मिल गया, चलो हो गया। So the thing is, state will take care about your medical expenses, state state will take care about your senior citizen pensions, state will take care about the expenses of your, of the education of your child, state will take care about many things. Then आप ऐसे बैठे हैं कि मतलब क्या जोड़ना पैसा, क्या करना, मतलब चिल खर्चा, चिल मार रहे हैं। और दूसरी बात, काम पे नहीं जा रहे हो, काम, काम नहीं मिल रहा है, state will give you the compensation of many type, aid, support, support देगा, एड देगा, फूड कूपन्स, सब कुछ। तो ऐसे में आप एफडियां कर करके बचा बचा के बचा बचा के मरे जा रहे हैं। वहां पे आप उनसे पूछ रहे हो, आप उन्हें कह रहे हैं हफ्ता कमाते हो, फ्राइडे नाइट से खर्चना शुरू करते हो, मंडे सुबह तक खाली हो जाते हो, कोई चिंता नहीं होती आपको? कहते चिंता फॉर the hell, किसके लिए चिंता? अभी कहते बीमार पड़ेंगे, फोन मारेंगे, गाड़ी उठा के लेके जाएगी। आप लोग सेव करते हो क्योंकि पांच पांच लाख आपका हॉस्पिटल में घुसते ही लग जाएगा। हमारा ऐसा नहीं होता।
अच्छा तो आप कहेंगे अच्छा मतलब आपको इसके पहले आप बुढ़ापे के लिए सेव करते हो, हमें तो पेंशन खुली मिलनी है। अपने तो कोई पंजाबी पेंशन लगाने जाते हैं बूढ़े वहां पे, सिर्फ इसलिए जाके राउंड मारते रहते, कहते पेंशन लगनी, पेंशन पेंशन लगा के आ जाएंगे। तो वहां के तो नागरिकों को तो मिल ही रही है पेंशन, बुढ़ापे में मिलनी है, चिल्लम चिल्ली चल रही है पूरी, बसों वसों पे किराया हो रहा है एकदम फ्री, ट्रेनों पे इलाज सारा मिल रहा है, खर्चा पानी चलाने को पेंशन आ ही रही है, तो फिर पैसा जोड़ना काय को? कैसे मनी की इंपॉर्टेंस एलिमिनेट हो गई। मनी एलिमिनेट करना बोले तो इसका महत्व आपके जीवन में वैनिश कर देना। समझ में आई? ये तो अभी नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, अमेरिका की बात कर रहा हूं। कई मुल्क तो इतने जबरदस्त, वो कह रहे हैं वी आर ट्रू कम्युनिस्ट। तो वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं we will give you as per your needs. लोग पूछ रहे हैं जैसे कहते हैं we will give you housing, इतने नंबर घर एलोकेट हुआ है आपको, जाओ बसो। कहते ठीक है घर मिल गया, वाओ, अब घर बनाने के लिए ही पैसा जोड़ना था, घर तो मिल गया। कहते we will give you food, you need food, we will give you food. इस राशन शॉप से हर हफ्ते आपके फैमिली मेंबर को देख लिया हमने, इतना इतना न्यूट्रिशन जांचा है हमारे देश की सरकार ने, उस न्यूट्रिशन के हिसाब से आपकी जरूरत को देखते हुए इतना फूड वाउचर आपके नाम का है, जाओ जाके फूड उठा लो। फूड मिल रहा है, फूड के लिए ही कमाना था, फूड मिल रहा है फूड शॉप से। हाउसिंग हो गया, फूड हो गया। कहते हैं आप बहुत बीमार पड़ते हो, रोज बीमार पड़ते हो, फूड बीमारी के लिए पैसा जोड़ते हो, you have free medical treatment, go. छोटे डॉक्टर से लेके बड़े हॉस्पिटल तक हमने डिफरेंट टायर में मेडिकल सिस्टम खड़ा किया है। छोटे डॉक्टर के पास जाओगे अपना कार्ड दिखाना, बड़े हॉस्पिटल जाओगे अपना कार्ड दिखाना, गो एंड एंजॉय। कहते मेडिकल भी हो गया, कोई कैसे पैसा नहीं लग रहा, वाओ वेरी नाइस। कहते और खर्चा किधर करना है? कहते रोटी पानी हो गया, रहन सहन हो गया, है ना, दवाई इलाज बीमारी हो गया, अब क्या बचा? कहते सर पढ़ाई। कहते best of the best study we will give you. छोटे लेवल से लेके स्कूल से लेके एकदम टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी तक रिसर्च करना है, आगे बोलना है, क्या करना है बताओ। कहते वो भी एकदम हो गया। कहते हाँ वो भी फ्री। कहते आप बताओ। कहते अब तो फिर कुछ नहीं है। कहते और बच्चों का कुछ, बच्चे एंजॉय करना चाहते हैं, there will be many recreational parks we will create. Park बनाएंगे, झूला लगाएंगे, मौज कराएंगे, इतने हफ्ते में इतनी बार वहां जा सकोगे, इतनी बार एंटरटेनमेंट ले सकोगे। हमने हॉल बनाए हैं, सिनेमा हॉल, और हर लेटेस्ट फिल्म हम लाके वहां रिलीज करते हैं, जाओ देखो, एंजॉय the life.
क्यों? हमारे देश की बड़ी बड़ी कंपनियों में ऐसा प्रबंध नहीं किया जाता? क्यों? आज बैंकों में लोग जॉब करते हैं तो बैंक वाले उन्हें एंटरटेनमेंट का एक्सपेंसेस नहीं देते हैं? फ़िल्म देखने का, अखबार पढ़ने का पैसा देते हैं, ट्रैवल का पैसा देते हैं, पेट्रोल डीजल देते हैं। जाओ पता करो बैंक वाले की पे स्लिप निकालो, उसमें लिखा होता है अखबार का इतना, घूम, ट्रैवल का इतना, रेगुलर कम्यूटेशन के लिए पेट्रोल का इतना, अखबार का इतना, मैगजीन का इतना, फर्नीचर बदलने के लिए फर्नीचर का इतना, पर्दे बदलाने का इतना, सब देते हैं। लेकिन वो सोसाइटी तो पूरा कह रही, कहते पूरा सिनेमा हॉल बना रखा है तेरे लिए, लेटेस्ट मूवी रिलीज करने का, फन पार्क बनाने का, वाटर पार्क बनाने का, चिल्लम चिल्ली करने का, एंजॉय द लाइफ. अब बोल पैसा क्यों चाहिए? कहता अब तो पैसा गाड़ी लेनी है। कहते गाड़ी क्यों लेनी है, ऊपर बनना, ऊपर दिखना चाहता किसी से? तेरे गेट के बाहर बस स्टॉप बना है, बस आती है रोज, चकम चाक बस, एकदम चमकीली बस, उस पर चढ़ के काहे को नहीं जाता? पब्लिक ट्रांसपोर्ट क्यों नहीं यूज करता? ट्रेन चला रखी है, बस चला रखी, सब चाहता है, why you are not commuting on the bus on the, कहते हैं हाँ बस तो है। कहते फिर वो गंदी हालत आदत मत पाल, ऊपर मत जा किसी से, बराबर हैं सारे, बस पे ट्रेवल कर, चल जा। जरूरत की बात बोल, जरूरत बोल, तेरी लग्जरी नहीं सर्व करेंगे, जरूरत बता। कहते जरूरत तो भाई पढ़ाई भी हो गई है ना, घर का भी हो गया, और अपना रिक्रिएशन का भी हो गया, इलाज का भी हो गया, सब हो ही गया है। कहते मनी की कोई ज़रूरत महसूस हो रही? कहते नहीं, एकदम खाली जेब रहता हूँ सारा दिन, फिर भी कोई डर नहीं लग रहा है। बस कहते हैं we are successful in the elimination of the value of the money. तुम्हारे लिए मनी की जरूरत खत्म कर दी। True communist state, we will take care of all your needs. So communist state, communist resources, communist society, communist, communist nation, to each according to his needs. फिर उसने बदले में बोला सरकार मुझे क्या करना होगा? कहते इधर आ, from each according to his ability. Ability बता तेरी क्या है। सरकार मैं तो हाथ एकदम टुंडे, मैं तो कुछ करना नहीं चाहता, डक्का हिलाना नहीं चाहता मैं। तेरे को फिर उधर ही डालते हैं, इसे भट्टी में लगा दो, भट्टी में लोहा डालेगा क्योंकि इसे कोई स्किल नहीं आते, घबरा जाएगा, डर जाएगा कि भट्टी में क्यों ही लगना। सरकार नहीं मुझे आता है, खराद का काम करना चाहता हूँ, खरादियाँ हूँ मैं। कहते फिर पहले बताना था, खराद पे आ जा, फिर काम लेना है तेरे से, फैक्ट्री चलेगी, वो प्रोडक्ट डेवलप होंगे, लोगों को बेचेंगे, बेचेंगे तो माल आएगा, वो माल आएगा तो इससे दुनिया भर से ट्रेन गाड़ियाँ सब मंगाएँगे, उसी पे तो तेरे को घुमाएँगे। देश की प्रगति तो करनी है ना, काम तो तेरे को करना ही पड़ेगा। तो तू अपना और अपने परिवार का सर्वस्व समाज के, राष्ट्र के नाम लगा दे, समाज और राष्ट्र तेरी चिंता कर लेगा। चल, That's all. सब तेरा है, तू मालिक है, अपना आप ले आ, अपना परिवार ले आ, सब ले आ, सब लगा दो इसमें, और यहाँ से फिर सब तुझे मिलेगा तेरी जरूरत के मुताबिक। तू जितना चाहेगा उतना नहीं, जितनी तेरी जरूरत। तो उसने डरते हुए एक सवाल पूछ लिया, मालिक जरूरत कितनी है मेरी, ये कौन तय करेगा? कहते मुंह बंद कर, वो हम तय करेंगे। यहां से कम्युनिज्म डिस्टॉर्ट होता है, खराब होता है। लेकिन सोशलिज्म इससे अलग है। सोशलिज्म कहता है एक मामले में मैं कम्युनिज्म जैसा हूं, contribution from each according to his ability, लेकिन कहते हैं ऐसा नहीं, मैं मेरिट को, इनोवेशन को सपोर्ट करता हूं, मैं प्रगति में विश्वास रखता हूं, इसलिए मैं कह रहा हूं to each according to his contribution. जिसने इंजीनियर ने इंजीनियरिंग जितना कंट्रीब्यूशन दिया अपनी एबिलिटी, उसको उतना कंट्रीब्यूट करेंगे बदले में। खरादी ने खराद जितना काम किया उसको उतना देंगे, ताकि दोनों को यह महसूस हो कि मैं समाज में जितना योगदान देता हूं समाज मुझे फिर उतना बदले में देता है। इसलिए मैंने साइंस, स्किल्स, रिसर्च में आगे बढ़ते ही रहना है, मतलब इनोवेशन करते रहना है, मतलब बेहतर बनने की इच्छा जागती रहे। यहां पे कम्युनिज्म से सोशलिज्म अलग है। सोशलिज्म आपको आपके कंट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग देता है, कंट्रीब्यूशन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ आपकी एबिलिटी कितनी है, लेकिन कम्युनिज्म देता है जितना उसको लगता है आपकी जरूरत है। आई बात समझ में? लेकिन ये दोनों ही कैपिटलिज्म से तो अलग हैं, वो तो हमने अभी देखा। ओके, हमारे इस प्रथम अध्याय में Socialism Vs Communism में आज हम चीजों को यही रोक देते हैं, इससे ज्यादा आप मैस हो जाएंगे। हम इससे आगे अब अगले, अगले अध्याय में बढ़ेंगे, यहां तक के सारे कॉन्सेप्ट को बेस बना के, फिर उसमें हम एक एक लाइन जो लिखेंगे आपको पानी की तरह रिकॉल होगी कि पढ़ा है आपने। Okay, thank you so much.